उस Act का समझ लिया है in that case, तो चलिए Specific Relief Act की बात अपन अब करते हैं और देखिए Specific Relief Act के बारे में कुछ basic बाते हैं, कुछ ऐसे ही सवाल जो मैंने अभी आपसे किये सबसे पहले हम उनकी बात करेंगे, तो ये जो Act है Specific Relief Act सबसे पहले हमें जानना है कि ये जो Specific Relief Act है, ये है क्या, what it is कुछ सवाल होते हैं हर Act के जो आपको समझना है what, सबसे पहले, क्या है ये, क्यों है, what was the need of this legislation क्यों बनाया गया, क्यों statute को लाया गया, already इतने laws थे, उनसे काम नहीं चल रहा था, जो एक और statute बना दिया और अगर हमने एक और बनाया है, तो कुछ problems को solve करने के लिए बनाया गया है and how this Act is going to solve those problems, किस तरीके से, वो जो, क्योंकि already existing laws में, कुछ तो ऐसी चीज होगी न, जो fulfill नहीं हो पा रही थी, जिसके लिए legislation आया, तो कैसे ये उन चीज़ों को fulfill करता है तो सबसे पहले देखिए, इस सवाल का जवाब, what, क्या है specific relief Act, तो जैसा कि आप इसके नाम से समझ पा रहे हैं, यहां लिखा है specific relief Act, आप जानते हैं, हमारे जितने भी substantive laws हैं, laws का दो classification है, substantive, procedural, procedural laws, procedure बताते हैं, substantive laws, rights and remedies की बात करते हैं, एक right recognize करते हैं, उस right का अगर violation होता है, तो आपको बदले में remedy देते हैं, जैसे transfer of property act, आपके multiple rights को बताता है, उन rights के violation की remedy देता है, IPC criminal segment में वही काम करता है, Indian contract act, एक substantive law है, जो आपके right को recognize करता है, और उसके violation में remedy बताता है, तो ये substantive laws already कर रहे थे, specific relief में, अब ये जो word आप यहाँ पे देख रहे हैं, relief, अलग-अलग तरीके के relief ये भी provide कर रहा है, हमारे पास already substantive laws हैं, जैसे माल लिजे Indian contract act, आपने एक वेक्ती के साथ contract किया, अगर उस वेक अगरती ने contract का breach किया, तो आपको एक remedy मिलती है वहाँ, yes or no Indian contract act में damages की remedy आपके पास है, उदर आप damage ले सकते हैं, तो वो भी एक तरीके का relief है, जो Indian contract act देता है, in case of breach of contract, ऐसे ही कुछ और reliefs, specific relief act भी देता है, तो multiple kinds of relief, अलग-अलग तरीके के, देख ये right का violation हुआ है, तो law बतले में remedy provide करेगा, एक maxim है, उभी just, इभी remedy में आपने सुना होगा, where there is a right, there is a remedy, तो remedies already existing laws में भी available थी, लेकिन कहीं न कहीं ये कारण था कि वो remedies हर बार complete justice नहीं कर पा रही थी case में, जो already laws में existing remedies हैं, वो complete justice नहीं करती है case में, जरूरी नहीं है कि हर breach of contract के बतले में आप compensation पकड़ा दें, तो उससे justice हो जाए, ऐसा बिलकुल जरूरी नहीं है, इसलिए need थी एक ऐसे legislation की, जो कुछ और remedies भी provide करे, एक example से इस need के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ, तो देखिए, एक चीज यहाँ पर समझीएगा, जैसे माल लेजिए, A ने contract किया with a builder B, B एक builder है, इसके साथ A ने contract किया है, कि वो एक नई society बना रहा है, flats की, एक multi construct कर रहा है वो, और A ने इधर पे एक flat book कर दिया, यह जो flat है, A ने book कर दिया, agreement हो गया A और B के बीच, कि जो उपर से top floor के बाद वाला, जो floor होगा, वो A का होगा, इतने पैसे यह देगा, यह दोनों के लोकेशन पे यह बन रहा है, क्योंकि भाई A ने अगर वहाँ घर book किया है, तो उसके कुछ specific reasons होंगे, कि उसने उस society में, उस location में बनने वाली society में ही घर क्यों book किया, जैसे मान लीजिए A किसी distant location पे अभी रहता है, जहां यह society बन रही है, इससे किसी और distant location पे A फिलहाल र रहे हैं, जो इस society के पास है, A के बच्चे हैं, उनका school मान लीजिए, society के पास है, A की wife का office अभी तो वहाँ है, जहां A रहता है, और A का office भी वहाँ है, लेकिन क्योंकि यह building में वो घर book कर रहे थे, बच्चों का school यहाँ है, parents का hospital यहाँ है, इसलिए A ने इदर घर book किया, स सहूलियत हो जाएगी, अगर इस society में, मैं घर खरीद लूँगा, और मैं यहाँ रहने लगूँगा, तो मेरी यह problem solve होंगी, husband, wife, दोनों इस locality में job ढूंडने लगे, they switch their job in lieu of that agreement, क्योंकि हमारा तो agreement हो गया है न, builder के साथ, यह घर तो बनने वाला है, यह हमको मिलने वाला ह उस हिसाब से इन्होंने, माल लीजे, बच्चे किसी और स्कूल में पढ़ रहे थे, उन्होंने वहां से हटवा के उन्हें ऐसे स्कूल में admission दिला दिया, जो इसके पास है, यह सारी चीजे in lieu of that agreement वो कर चुके हैं, अब माल लीजे, जब date of performance आई contract की, builder को जब यह घर देना था A को, तो होता यह है कि B अपने contract को breach कर देता है, builder अपने contract को breach कर देता है, कहता भाई मैं नहीं दे पामबा, sorry, और मैं breach कर रहा हूं contract का, अब Indian contract act in this regard, या remedy प्रोवाइड करता है, A को यह आप already जानते हैं, तो Indian contract act बोलेगा भाई यह damage ले लो, यह जो तुमारा contract हुआ थ और जिसका obligation fulfill नहीं किया है B ने, उसके बदले में आप क्या ले लो, आप damages ले लो, हम court कहेगा हम आपको damages दिलवा सकते, damages मतला compensation, अब आप बताईए, इस case में, घर नहीं मिला उसको एक compensation मिल जाएगा, जितने समय उसने contract किया, या मान लीजे कुछ advance amount दिया, वो advance amount उसको वा सारी चीजे संभव है, पैसे में compensate करना, जो in lieu of this agreement उस बंदे ने करी है, जो उसकी requirements है, so the answer is no, हर case में, पैसा damages in compensation, complete justice करें, ये जरूरी नहीं है, ऐसे में court को क्या करना चाहिए, B को compel करना चाहिए, कि भाई साब आपने booking करी है, पैसा लिया, आपको ये घर देना पड़े आप deny नहीं कर सकते अब उसको, और अगर हम B को compel करते हैं, उसके contract में लिए हुए obligation को ही fulfill करने के लिए, तो इसको हम कहते हैं specific performance, इसको हम क्या कहते हैं, specific performance हम कहते हैं, specific performance मतलब आप वही चीज़ perform करिए, जो obligation आपने लिया, damage नहीं देना है, आपको वो obligation fulfill करना है, क्या ये specific performance की remedy आपको Indian contract act दे रहा था, the answer is no, नहीं दे रहा था Indian contract act, तो ये एक अलग तरीके का relief हो गया, जो party को इस case में मिलना चाहिए, for complete justice, an Indian contract act was incompetent to provide such reliefs, ये एक example है, ऐसे और भी है, मैं डिसकस करूँगा, इस सारे के बाकी reliefs का, तो यहाँ पर इसी लिए क्योंकि हर case में वो damage या compensation या कोई भी existing substantive law जो remedies provide करता है, वो complete justice करें, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है, और इसी लिए there was need of such a legislation, कि वो कुछ दूसरी remedies भी provide करे, तो क्यों बनाया गया, क्या है ये, अलग-अलग relief provide करता है, need क्या है, why क्योंकि already existing laws थे, वो complete justice in cases में नहीं कर रहे थे, ये दो बाते मेरे ख्याल से आपके समझ में आ गए, specific relief act नाम से ही समझ में आ रहा है, कि अलग-अलग तरीके के specific, जो identified reliefs है, वो ये provide कर रहा है इदर पे, और क्यों कर रहा है, क्योंकि existing laws हर case में complete justice नहीं कर पा रहे थे, जो gap बच रहा था, उसको fill करने के लिए आपका specific relief act है, how कैसे करता है, तो भाई specific relief act ना multiple reliefs की बात करता है अलग-अलग तरीके के relief ये आपको देता है, जैसे एक relief तो अभी मैंने आपको बताया, specific performance, क्या यही एक लोता relief है, the answer is no, जरा एक बार बेरिट में content वाला portion खोल लीजे, बेरिट में contents जो है न सबसे पहले page पे वो निकाल लीजे, आपको मैं reliefs बता देता हूँ, ये कितने और किस-किस तरीके के relief provide करेगा, जो already existing laws शायद provide नहीं कर रहे थे, इसलिए ही need है इसकी, वो need arise ही इसलिए होती है, क्योंकि existing laws वो remedy provide नहीं कर रहे थे, तो देखिए, recovering possession of property, सबसे पहले आप part 1 देखिए content में, that is preliminary, part 2 में आप देखेंगे specific relief heading लिखी हुई है, ये अलग-अल तरीके के reliefs हैं, chapter 1 में जो relief मिल रहा है, वो है recovering possession of property, तो एक relief क्या है भाई साब, possession of property, property की possession दिलाता है ये, जैसे अभी हमने बात करी न, immovable property की possession आप ले सकते हैं, movable property की possession आप ले सकते हैं, क्योंकि damage हार केस में justice कर दे, या complete justify कर दे, उस breach को ऐसा जरूरी नहीं है, इसलिए possession of property की एक remedy, अगले chapter का नाम देखिए, specific performance of contract, तो इसके बाद second remedy आपकी हो गई, specific performance की जो obligation आपने लिया है, आपको वही fulfill करना पड़ेगा, वो कुछ भी हो सकता है, उस case में वो delivery of possession था, और भी कुछ हो सकता है, आपने कहा है, मैं आपको mobile phone दूँँगा, कुछ भी x, y, z contract आ remedy ये provide करता है, specific relief, specific performance किसे कहते हैं, जब व्यक्ति को compile किया जाता है, वही obligation फुल्फिल करने के लिए, जो उसने undertake किया है, under a contract, इसके बाद next chapter देखिए, chapter 3, rectification of instrument, तो अगली remedy है, rectification of instrument, इसको समझ लीजिये, थोड़ा सा brief में, so ये जो rectification of instrument, अब देखिए, क्या instrument मतलब कोई भी document, कोई भी चीज़ आपने documented करी है, registered करी है, if it if it पे लिखी है, anything, इस तरीके का, instrument मतलब कोई भी document, जो legally valid होते हैं, इस तरीके के instrument में अगर आपको कोई rectification कराना है, जैसे माल लीजे, आपके और मेरे बीच में, एक written contract हुआ, writing में हमने, if it if it पे एक agreement किया है, कि मैं आपको judiciary के लिए पढ़ाऊंगा, और आप मुझे एक specific amount fees में देंगे, अब हमने जो वो foundation course लिखा, उसकी हमने details भी लिखी हैं, उसमें कि इस foundation course में क्या क्य होगा, मैंने का भाई मैं पढ़ाऊंगा, ये होगा, वो होगा, सारी चीज़े हमने उसमें लिखी हैं, अब आपका कहना, माल लीजे, वर्बली हम लोगों ने इस चीज़ के लिए भी agree किया था, कि इस foundation course में आपको mentorship भी मिलेगी, चिक, आजकल mentorship का बड़ा culture है, जुड़ी था, कि हाँ इसमें mentorship भी होगी, लेकिन हमने लिखा नहीं उस बात को, वर्बली हम दोनों ने किया है, लेकिन लिखा नहीं पाया, लिखा नहीं हमने, ऐसी और भी कई सारी चीज़े हैं, जो कि हम चाहा कुछ और रहे थे, और लिखा कुछ और गया, instrument में दोनों ने execute कर दिय है, अब later on आपको ये बात realize होती है, कि यार इस instrument में हमने agree तो किया था, लेकिन हमने लिखा नहीं है, तो आप court के पास, अब यहाँ पे आपको अभी damage नहीं चाहिए, मैंने breach नहीं किया है, अभी कोई breach नहीं हूँ, अभी कोई चीज़ें वैसी नहीं हूई, लेकिन आप च सो ऐसे जो भी return documents माली जे will है, किसी की कुछ भी x, y, z document, legally valid documents है, उनको आप सही कराने के लिए court के पास move कर सकते हैं, और इस remedy को हम कहते हैं, rectification of instrument, ठीक है, करके अपन पूरा provision पढ़ेंगे, सारी बातें, एक-एक intricacies मैं आपके साथ discuss करूँगा, इस lecture में, लेकिन पहले ये सम के content में लिखी है, एक बार अगर आपने थोड़ा सा इनको समझ लिया कि ये किस purpose के लिए है, फिर वीटा provision पढ़ना won't be a big task, ठीक, so rectification of instrument मेरे ख्याल से आप समझ गए, कोई भी return document जिसमें parties का intention वो, जो है, वो उस document के language में reflect नहीं हो रहा, हम उसमें सुधार कराना चाहते, simple सी बात, इसको अपन कहते हैं, rectification of instrument, इसके बाद देखिए अगला, chapter 4 में लिखी है अगली remedy, recession of contract, देखिए, recession का मतलब क्या होता है, बिटा, cancellation, recession of contract का मतलब, cancellation, तो, recession of contract, किसी contract को cancel करवाना, एक तो यह है, कि आप किसी व्यक्ति को compel कर रहे हैं, कि उसने contract में जो obligation undertake किया है, वो, वो obligation fulfill करे, उसको अपन कहते हैं specific performance, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम contract को cancel करवाना चाहते हैं, अब आपने Indian contract act में पढ़ा है, कब एक contract cancel हो सकता है, अगर मान लीजिए, आपके और मेरे बीच में contract हुआ है, और उसमें मैं court के सामने ये प्रूफ कर दूँ कि साहब, मेरा जो consent इस contract पे लिया गया था, वो coercion से caused था, वो free consent नहीं था, या under undue influence मैंने आपका consent उस contract पे obtain किया है, कोई भी contract, जिसमें consent undue influence या फिर coercion से obtain किया है, वो contracts क्या होते हैं, जरा बताईए मुझे comment box में, ऐसे contracts जो undue influence से caused हो, जिनमें consent या coercion से caused हो, ऐसे contracts क्या होते हैं, legal validity क्या होती है उन contracts की, so वो contract होते हैं voidable, voidable का मतलब, जिस party का consent इस तरीके से obtain किया गया है, वो party चाहे तो उसे cancel करा सकती है, या फिर उसे enforce करा सकती है, दोनों option होते हैं, voidable contract का मतलब होता है, contracts which are enforceable at the option of one party, किसी एक party के option पे वो enforceable होते हैं, दूसरे के नहीं, तो मैंने अगर आपका consent undue influence से obtain किया है, so that contract is voidable at the option of you, आप चाहें, तो उसे set aside करा सकते हैं, cancel करा सकते हैं, आप चाहें तो उसे enforce करा सकते हैं, मैंने, तो अगर मान लीचे कोई contract जो की voidable है आपके part पे, अब उसके लिए आपको damage नहीं ले रहे हैं अभी आप, Indian contract that damage की remedy दे रहा था, Indian contract that आपको ये बता रहा थ कि ऐसे contract voidable हैं, लेकिन court से जाके वो relief मिल रहा था, क्या दा answer is no, इसलिए specific relief में वो, specific relief act में वो relief आपको दिया है, जो कि एक chapter में अलग से codify किया है chapter 4 में और उसको हम कहते हैं, recession of contract और cancellation of contract, कि आप court के पास किसी contract को cancel कराने भी जा सकते हैं, आपको वहाँ पे जाके evidences के थू यह बात प्रूफ करनी पड़ेगी, कि यह contract आपके part पे voidable है और आप चाहने तो से cancel करा लें, ठीक, that's another relief, अगला relief देखिए chapter 5, cancellation of instrument, so अगला relief is cancellation, cancellation of instrument, अब ज़रा इस बात को समझ लेका, देखो भाई, अभी हमने देखा, कि मान लीजिए कोई instrument बना है, कोई चीज़ documented हुई है, और उसमें real intention parties का, क्योंकि reflect नहीं हो रहा है, जो वो चाह रहे थे, वो बातें वहाँ नहीं लिखी हैं, कुछ और है, तो party उसमें changes कराने जा सकता है, rectify करा सकता है, सुधार करा सकता है, that is rectification of instrument, लेकिन मान लीजिए क कोई ऐसा agreement है, जो कि void है, अब void है तो ठीक है, दूसरी party आपके against enforce नहीं करा सकती ना, आप enforce करा सकते हैं, void agreement का कोई impact नहीं होता, लेकिन वो written instrument तो है, उसका misuse हो सकता है, उस document का, उस written instrument का, ऐसे cases में आप court के पास जाएंगे, और court से एक relief मांगेंगे, cancellation किसाब इस document को आप cancelled declare कर दीजिए, या मान लेजिए कोई ऐसा contract है, जो आपके option पे voidable है, तो आपने उसको void तो declare करा लिया, कि भाई, हम इसमें लिखा हुआ obligation फुल्फिल नहीं करेंगे, क्योंकि ये voidable है हमारे part पे, लेकिन दूसरी party के पास उस instrument की copy तो अभी भी है, इस उसको prevent करने के लिए एक relief इदर पे और provide किया है, जिसको हम कहते है, cancellation of instrument कि उस instrument को आप cancelled declare करवा लेंगे, ताकि फिर उसका कोई use ना हो, that's another remedy, that is cancellation, इसके बाद एक बहुत ही अतरंगी सी remedy इदर पे है, that is declaratory decree, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, डीटेल में, chapter 6 में दी है, देखिए भाई, declaratory decree होती क्या है, declaratory decree जो की section 34 बात करता है, specific relief act का, declaratory decree का मतलब होता है, आप court के पास जा रहे हैं, कोई चीज सिर्फ declare कराने, देखिए, एक होता है, कि आप owner है एक घर के, आप court के पास गए, possession मागने, क्यों possession मागने हैं, क्योंकि हम owner हैं, लेकिन, declaratory decree में, आप ऐसा कोई relief ना मांगके, सिर्फ declaration मांगते हैं, अपने legal right का, कि आप इस चीज के लिए entitled हैं, या फिर आप इस relation के लिए, वो legal right का, देखिए, declaratory decree, legal right का भी declaration करती है, और legal character का भी, जैसे for example, एक बच्चा है, जिसका ये कहना है, कि एक्स उसका father है, एक बच्चा ये चाहता है, कि ये declare हो जाए, कि एक्स उसका father है, क्योंकि वो है biological father उसका, लेकिन, वो इस बात को मनने को तयार नहीं है, अब आपने Indian evidence act का section 112 पड़ा होगा, जो कि legitimacy of child को establish करता है, तो वो relief किदर है, बच्चे के पास, किस हक से वो court के पास जाएगा, क्या मांगेगा court से जाके, तो वो जाके मांगेगा declaration, एक legal character का, ये एक legal character है, कि वो legitimate child, या फिर biological child है, इस person का, कोई lady जाके ये declaration चाहती है, कि साब declare करिए, कि ये वेक्ति हमारा husband इसने हम से शादी करिए, लेकिन अभी उस बात को deny कर रहा है, ऐसे declarations के लिए एक relief इधर पे दिया गया है, जिसको हम कहते है declaratory decree, इसको अपन detail में पढ़ेंगे, इसका purpose क्या है, इसके कौन सा purpose fulfill होता है, declare कराने से, थोड़ा बहुत idea आपको इन example से ही लग गया होगा, बट इसकी अपन बहुत detail में भी बात करेंगे, अभी जब provision पे हालू होता है, part 3, preventive relief, इस preventive relief में basically injunction की remedy आपको दी जाती है, तो अगली remedy क्या है, injunction, अगला जो relief है वो injunction का relief है, मेरे ख्याल अगर आपने CPC पढ़ रखा है, अभी संडे को ही उसका 12 hours का पूरा प्रीमियर चला था CPC का, तो injunction हमने वहाँ पे भी discuss किया है, भाई, injunction को पढ़ा है, कि injunction होता क्या है, prevent करने के लिए एक order pass होता है, किसी व्यक्ति को कुछ करने से, या कई बार कुछ खरवाने के लिए, that is injunction, इसके बारे में भी पढ़ेंगे, तीन तरीके के injunction की बात specific relief act करता है, उसको हम detail में देखेंगे, तो ये एक और relief है, कई बार क्य ये ने घर book किया है, अगर उसको पता चलता है कि builder किसी और को बेच रहा है, उसका book किया हुआ flat की registry वो किसी और के नाम पे कर रहा है, तो ऐसे में वो व्यक्ति पहले कौन सा relief मांगेगा, court के पास जाके injunction, कि साब आप builder को prevent करिए, कि वो मेरे साथ agreement किया है, वो घर किसी और कि registry ना हो, क्योंकि फिर वो भी entitled हो जाएगा, जिसकी registry हो जाएगी, लफड़ा होगा आगे चलके, इसलिए पहले ही जाकि आपन क्या माँग लेंगे, एक injunction, preventive relief, आगे के consequences को prevent करने के लिए relief होता है, इसलिए इसको कहते हैं बिटा, preventive relief, और जो मिलता है injunction के form में, तो ये अलग-अलग specific reliefs हैं, जो ये act आपको provide करता है, specific reliefs act, तो मेरे ख्याल से अब आपको इस act का purpose समझ में आया, क्या ये act है, किस बारे में है, और कैसे ये existing laws के gap को fill करेगा, मेरे ख्याल से ये बात आपके समझ में आ गई है, इस act का देखे, problem का है न, बेरेट में अपन सीधे क करते हैं, रटना चालू कर देते हैं, section उठा के, अब अन preamble का भी पढ़ते ही नहीं, जबकि preamble सबसे important होता है, किसी भी act का, वो legislative intent बताता है, कि क्यों इस act को हम लाएं हैं, और वो बहुत important है, provisions के सही interpretation के लिए, आप मतलब सही draw करें, किसी भी provision का, उसके लिए ये object या pre gamble बहुत important होता है, तो ये अगर आपके समझ में आ गया है, अब provision समझने में आपको जादा समस्या नहीं होगी, क्योंकि हर case में हमको complete justice करना है, equity पे based English law में, जो courts of equity होते थे, वो इस तरीके के relief देते थे, क्योंकि उनका simple logic ये है, कि अगर किसी वेक्ति का right violate हुआ है, तो उ कुछ required है, उस case में वो हम देंगे, aggrieved person को, ये idea, अब codified law में क्या हुआ, Indian contract act में कुछ-कुछ relief मिले है, कुछ नहीं मिले है, ऐसे बहुत सारे laws हैं हमारे पास substantive, जहां कुछ relief है, कुछ नहीं है, उस gap को basically fill करने के लिए आपका specific relief act आता है, इसके बाद जरा अपने एक बात करते हैं, specific relief act के regarding, कुछ specific questions, जो किसी भी state के prelims examination में आपको मिल जाएंगे, apart from provision, provision पे तो अभी मैं आ रहा हूँ, एक एक करके, लेकिन उसके पहले कुछ general question इस act के regarding है, जो आपको समझने भी चाहिए थोड़े से, और याद तो करना ही है, मतलब, purpose ही यह है in crash course का, कि आपकी ह आदत छुडवा दी जाए, जो आपने एक कर रखा है कि इस question का answer तो भी होता है, क्यूं होता है भी, यह समझना बहुत जरूरी है, तो कुछ questions हैं, इस act से related, पहला यह कि क्या specific relief act, substantive law है, या फिर यह procedural law है, और इस तरीके के सवाल प्री में भी आ जाते हैं, तो यह substantive law है, या फिर procedural law है, क्या आप में से कोई इस बात का जवाब दे सकता है मुझे, comment box में, कि यह act substantive, इतना समझने के बाद आप क्या समझे, अभी तक जो मैंने background और overview उस act का बताया, उससे आप कुछ समझे कि यह substantive है या procedural law है, देखिए substantive law क्या होता है, जो आपको, आपके right establish करता है, और बदले में remedy प्रोवाइड करता है, उसको अपन substantive कहते हैं, procedural law जो उस remedy को obtain करने का procedure बताता है, कोई remedy as such नहीं देता, लेकिन procedure बताता है, जैसे CPC, CPC procedure बताता है, कि contract में right wallet हुआ, civil court चले जाओ, प्लेंट फाइल कर दो, इस तरीके से प्लेंट होनी चाहिए, hearing ऐसे होगी, यह सब, चीक, तो विशाल का कहना है, कि यह procedural law है, और कोई, और कोई, यह procedural है, यह substantive, तो देखिए, पॉलक एन मुला, जो authors हैं, और काफी renowned authors हैं, law की field के, पॉलक एन मुला के हिसाब से, specific relief act is a procedural law, उनके हिसाब से, यह एक procedural law है, क्यों, क्योंकि यह as such कोई cause of action प्रोवाइड नहीं करता, cause of action का मतलब होता है, एक legal right और उसका violation, तो यह कोई अलग से legal right recognize नहीं करता है, या देता नहीं है in general, आपका contract act में right था, कि contract आपने किया है, उसमें से right arise हुआ है, breach होगा तो remedy मिलेगी, यह सिर्फ remedy प्रोवाइड कर रहा है, as such ना तो कोई cause of action दे रहा न, right establish कर रहा, इसलिए उनके हिसाब से it is a procedural law, तो essentially, largely it is a procedural law, but there are certain aspects of substantive law as well, SRA में कुछ aspects substantive laws के भी हैं, जैसे section 6 अपन पढ़ेंगे, वो एक specific right recognize कर रहा है, अभी पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा क्यों मैं यह कह रहा हूँ, तो there are a few provisions जो substantive nature के भी हैं, but largely it is a procedural law, largely it is a procedural law, ठीक, इसके बाल, अगला जो सवाल है, specific relief act के regarding, वो यह है कि क्या यह act retrospective है in nature, क्या specific relief act retrospective है, retrospective का मतलब समझते हैं, कि जब यह implement हुआ, उससे पहले जो incidences या cases हो चुके हैं, क्या उन पे भी यह applicable होगा, क्या retrospective effect है, क्या यह retrospective है, कि पुराने मामलों पे भी apply होगा, जिस दिन implement हुआ, फोर्स में आया, उसके पहले जो मामले हुए हैं, क्या उन पे भी यह applicable होगा, so the answer is yes, देखिए, फोर्स में कब आया, यह भी ध्यान रखना, 1st March 1964, यह फोर्स में कब आया, 1st March 1964, इस डेट इस वेरी इंपॉर्टन, SRA केम इंटू, एन्फोर्समेंट, केम इंटू फोर्स, लेकिन जिस दिन यह फोर्स में आया था, क्योंकि एसेंशली इट इस अ प्रोसीजरल लौर, प्रोसीजरल लौर, रेट्रोस्पेक्टिव इंपक्त रखते हैं, पीनल लौज नहीं रखते, जहाँ पेनल्टी वगेरा है, तो जिस दिन यह फोर्स में आया था, उस समय पे कोर्स में जितने भी पेंडिंग मामले थे, जो पेंडिंग चल रहे थे, उन सब पे एप्लेकेबल था, यह प्रोसीजरल लौ, स्पेसिफिक रेलीफ आक्ट, इसी लिए, दा अंसर टू दिस क्वेस्टिन एज, येस, स्पेसिफिक रेलीफ आक्ट, इस रेट्रोस्पेक्टिव इन नेचर, क्योंकि जिस दिन यह फोर्स में आया था, उस समय जितने पेंडिंग मैटर्स कोट के सामने थे, उन पे सब पे ही अपलाए किया गया था, भले ही कॉज ओफ आक्शन उसमें पहले अराइज हो गया, अगला जो सवाल इस से रेलेटेड है, स्पेसिफिक रेलीफ आक्ट से वो ये है, कि क्या ये एक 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 एक्शॉस्टिव आक्ट है, क्या ये एक्शॉस्टिव है इन नेच्चा, एक्शॉस्टिव का मतलब complete in itself, comprehensive कि बस इसके बाहर कुछ नहीं बचा, जो कुछ होना था स्पेसिफिक रेलीफ से रेलेटेड साविदरी हो गया है, और कुछ नहीं है, सो एक बात ये समझीएगा, कि देखें, यहाँ पर specific relief नाम है, कुछ specified कर दिये कहें हैं, कुछ relief, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, कि ये exhaustive है in case of relief, क्योंकि equity के हिसाब से तो whatever is required, to do complete justice in a case, कि इसकी व्यक्ति के right का violation हुआ है, उसमें जो कुछ required है for justice, वो सब उसको दिया जाना चाहिए, चाहिए वो लिखाओ चाहिए ना लिखाओ, that is the case, इसलिए specific relief act is not exhaustive in nature, इसके अलावा भी कोछ अपने से कोछ चीजें कर सकते हैं, अगर उन्हें लगता है complete justice, ये act पूरा सारी बातने कबर नहीं करता, so this specific relief act is not exhaustive in nature, that's the answer to the question, विशाल का doubt है कि अगर MCQ में substantive या procedure पूछा जाएगा, yes, essentially it is procedural, तो अगर सिर्फ procedural single है, option में substantive अलग है, then you can go for procedural, so these are few questions regarding the act, जो अपनने बिना provision के discuss किया, और मेरे ख्याल आपको समझ आएँ है, कि क्यों वो answers हैं, जो answers in questions के होते हैं, अब जरा हम start करेंगे इसके बाद, provision पढ़ना, अब बेरिख निकाल लेजे, और एक एक करके अपन specific relief act के provisions को read out करेंगे, जो important बाते हैं प्रिलिम्स के लिए, वो मैं आपको underline या highlight आप करते जाईएगा, बताते जाऊँगा, कुछ अलग जो बाते मैं आपसे करूँगा, acts related वो आप अपनी copy में note down करते जाईएगा, and believe me, इन दो sessions आज और कल, इस पूरे specific relief act के session के बाद, आप किसी भी street का exam देने चले जाईए, प्रिलिम्स examination में कोई भी question ऐसा नहीं होगा, शायद ही कोई ऐसा question होगा जो आपसे नहीं बनेगा, आपसे almost सारे questions इसके बाद बन जाएंगे, तो चलिए अब part 1 पढ़ना आपन start करते हैं, that is preliminary section 1, अब देखिए section 1 तो normal extent वगेरा की बात करता है, किसी भी act का ये आप और मैं दोनों इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं, तो देखिए short title extent and commencement, this act may be called the specific relief act, it extends to the whole of India, it shall come into force on such date as the central government may buy notification, in the official gazette appoint, तो date क्या है, date commencement की है भाई, फिर से बता रहा हूँ, 1964 and that is very important, date of commencement बहुत important है, इसके बाद section 2 है definition, definitions है generally questions नहीं आते, ना तो इसमें कोई ऐसी बहुत important definition है, जिसका use हो act को पढ़ने में अपने लिए, और ना exam में generally यहां से questions पूछे जाते हैं, obligation बताया गया है, जैसे आप देखें, example के लिए includes every duty enforceable by law, obligation का क्या मतलब होगा, कोई भी ऐसी duty जो law से enforceable है, बाकि trust trust की definition है, बहुत जादा ना तो इदर से सवाल आते हैं ना, बहुत important है, इसके बाद section 1 के बाद, सीधे आजाईए आप section 3 पे, section 3 में, कुछ चीज़ है बहुत important है, ये basically हमें बता रहा है कि specific relief act में saving, saving मतलब जो दूसरे laws है, वो as it is impactful होंगे, जो specific relief act है, वो override नहीं करेगा, उन already existing laws पे, क्योंकि specific relief act, additional law add on करने के लिए आया है, उनको substitute नहीं कर रहा है, ठीक है, उसमें और चीज़ें जोड रहा है, उनको कम नहीं या खतम नहीं कर रहा है, उनके impact को हटा नहीं रहा है, ये मतलब है section 3 savings का, इसमें लिखा है, except as otherwise provided here, nothing in this act shall be deemed, nothing in this act shall be deemed, ये लिखा है, to deprive any person of any right to relief, other than specific performance, which he may have under any contract, तो देखिए, आपने अगर एक विक्ति के साथ contract किया है, तो जो कुछ relief आप मांग सकते हैं, वो सब आप अभी भी मांग सकते हैं, क्योंकि यहां आपको contract से related, additional remedy, specific performance की मिल गई है, कि आप उस लक्ती से वही obligation फुल्फिल करा सकते हैं, जो उसने contract मिलिया है, इसका ये मतलब बिलकुल नहीं होगा, कि जो बाकी reliefs आपके पास available हैं, किसी दूसरे law में, वो आप नहीं मांग सकते हैं, आप वो भी मांग सकते हैं, और specific relief act भी, specific performance भी आप मांग सकते हैं, under specific relief act, भी देखिए, to affect the operation of the Indian registration act on document, ये बहुत important question है, परी का कई बार थोड़े से न, technical question इदर से, DJS जीसे exams में तो बन जाते हैं भाई, specific relief act से, तो ये जो ये जो, इसका B clause है न, section 3 का, ये कह रहा है कि, specific relief act, registration act के जो provisions हैं, उनको affect नहीं करेगा, इसका मतलब ये है, कि अगर registration act में लिखा है, कि ये particular document registered ही होना चाहिए, तो वो जब तक registered नहीं होगा, तब तक आपको specific relief act में दिये हुए relief, court provide नहीं करेगा, क्योंकि उस document की, as per registration act, उस document की validity ही तब है, जब वो register कराया जाए, जैसे Indian contract act में आपने पढ़ा है, agreement out of natural love and affection, वो बिना consideration के भी valid होते हैं, लेकिन उसमें essential condition है, कि ऐसा जो promise है, जो out of love and affection किया गया है, Indian contract act का section 25 correlate कर रहा हूँ, इधर जहन में उसको revise कर लीजिये, तो Indian contract act का section 25 यह कहता है, कि out of natural love and affection, अगर कोई agreement किया गया है, तो वो भी enforceable हो जाएगा, भले ही वो बिना consideration के है, लेकिन वो written और registered होना चाहिए, और registration act कहता है, कि अगर registered होना mandatory है, अगर वो registered नहीं है document, तो वो as such valid नहीं होता फिर, और क्यूंकि registered नहीं है, valid नहीं है, तो आप specific relief के तहत, ऐसे document के अंदर relief claim नहीं कर पाएंगे, just because कि specific relief act में, हमने अलग-अलग तरीके के relief provide कर दिया है, और court को direct कर दिया है, कि वो ये relief देगा, इसका मतलब ये नहीं होगा, कि registration की requirement खतम हो जाए, चीक, that is the meaning of section 3 clause B, इसके बाद आईए section 4 पे, specific relief to be granted, only for enforcing individual civil rights, and not for enforcing penal laws, that is also very important, ये सब भया pre के लिए बहुत important है, इनके concept भी, और section number, section 3 बहुत important है, saving clause, किस section में है, ये भी पूचते हैं, कैसे implement होता है, उससे related कुछ conceptual questions भी आपको, मिल जाएंगे अलग-अलग, प्रिलम्स examination में, फोर केता है, कि specific relief, जो grant किया जाएगा, वो civil rights के respect में किया जाएगा, पीनल लॉस पर ये applicable नहीं होगा, specific relief can be granted only, for the purpose of enforcing individual civil rights, जिनको हम कहते हैं, right in personim, individual civil rights को enforce करने के लिए, specific relief है, right in rem, जो public at large के against हैं, उनको enforce करने के लिए, ये नहीं है, only for the purpose of enforcing individual civil rights, and not for the mere purpose of enforcing a penal law, सिर्फ penal law को enforce करने के लिए नहीं है, civil law को enforce करने के लिए है, और अगर किसी right, किसी civil right में, as an add-on civil के साथ-साथ criminal right भी impact हो रहा है, वहाँ भी specific relief मिल जाएगा, लेकिन civil right involved होना चाहिए, individual civil right involved, ये जो mere word लिखा है ना last line में, for the mere purpose of enforcing, सिर्फ penal law को enforce करने के लिए आप specific relief नहीं देंगे, लेकिन कहीं अगर ऐसी requirement है, जहां individual civil right enforce होना है, उसी के साथ-साथ connected है, penal right भी या penal law भी connect हो रहा है, तो इस वज़े से आप specific relief grant नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होगा, अगर individual civil right involved है किसी matter में, तो उस matter में आपको relief दिया जाएगा specific relief के अंडर, जो reliefs हैं वो आपको grant करेंगे, जैसे defamation for an example, by defamation दोनों है, civil भी है, criminal भी है, तो वहाँ जो right violate हो रहा है उसके बदले में, specific relief जो यहां लिखे हैं, वो grant किये जाएंगे, just because कि वहाँ से criminal matter भी arise होता है, उन पर यह specific relief act अपलाए नहीं होता, that's the meaning of section 4, तो यह तो general बाते हों गई, जो preliminary part में थी section 1-4, I hope all of you have understood the meaning of the provision, और याद भी करते जाना है भीया, क्योंकि pre-make section के question भी आने है, फिर आते हैं अपन part 2 पर specific relief, जिनका overview अभी मैंने आपको एक दिया, अब अपन specific provision पढ़ेंगे, so part 2 जो की अलग-अलग तरीके के specific relief की बात कर रहा है, इसका chapter 1 बात करता है, recovering possession of property, अब यहाँ जो section 4, sorry section 5 और 6 हैं, यह recovery of immovable property की बात करते हैं specifically, immovable property की possession की recovery की बात यह करते हैं, section 5, और आपका section 6, दोनों, देखिए मैंने आपको अभी बताया, कि क्योंकि जो already existing laws थे, वो complete justice नहीं कर रहे थे, इसलिए हम इस आक्ट कुला हैं और अलग-अलग तरीके के reliefs यहाँ provide करे गए हैं, one of the relief is possession of property, section 5 देखिए जरा, recovery of specific movable property, कोई भी specified, specified मतलब identified property की यह वाला घर, यह जो घर है, जिसका मकान नंबर यह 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 है, इस पे मुझे possession चाहिए, because I am entitled for the possession, यह अगर आप court के सामने प्रूफ करेंगे, कि you are entitled for the possession of this house, तो वो आप मांग सकते हैं, वो रिलीफ, वो possession का रिलीफ आप यहाँ मांग सकते हैं, section 5 देखिए, क्या लिखा है, तो कोई भी ऐसा विक्ति जो entitled हो, section 5 किसकी बात करता है, entitlement, entitled, विक्ति entitled होना चाहिए, किस चीज के लिए entitled होना चाहिए, possession के लिए, possession के लिए entitled होने के लिए बिटा, यह जरूरी नहीं कि आप owner होंगे, तो ही possession के लिए entitled हैं, आप as a tenant भी possession के लिए entitled हो सकते हैं, आप as a licensee entitled हो सकते हैं, आप as a lessee entitled हो सकते हैं, for the possession of property, आपको अपना entitlement ownership का, आपको अपना title ownership का prove करने की ज़रुवत नहीं हमेशा, आपका possessory title भी हो सकता है, जैसे tenant का title, अगर मैंने एक वेक्ति के साथ agreement किया है, कि भाई साब एक साल के लिए property मैं lease पे ले रहा हूँ आपसे, तो फिर मेरा possession का entitlement हो गया, तो section 5 कहता है, कोई भी ऐसा वेक्ति जो entitled है possession के लिए, वो CPC के हिसाब से possession recover कर सकता है, जो procedure CPC में दिया है, उस हिसाब से, अब एक बात यहां समझेगा कि section 5 अपने आप में कोई right recognize तो नहीं कर रहा, entitled तो आप already है, entitled मतलब आपका अधिकार है possession का, वो अधिकार section 5 तो नहीं दे रहा, section 5 मेर लिए declare कर रहा है, section 5 is merely a declaratory provision, वो सिर्फ यह declare कर रहा है, कि आप अगर कहीं और already, किसी और law के हिसाब से, अगर आप एक possession के लिए entitled है, immovable property की, तो उसको आप CPC में दिये procedure से recover कर सकते हैं, इसलिए section 5 of the specific relief act हमेशा पढ़ा हो जाता है with CPC, तो section 5 कभी भी अकेला नहीं पढ़ा जाएगा, it will be read with CPC plus limitation, क्योंकि CPC अपने आप में अकेले नहीं पढ़ सकते, limitation act बहुत important है, क्योंकि यह जो entitlement के अपन बात कर रहे हैं, इसका जिक्र इधर कहीं है ही नहीं, यह जो मैं आपको थोड़ी सी detail में लेके जा रहा हूँ, इसका purpose यह है, कि आप इस act के section 5 और 6 के बीच का अंतर समझ पाएं, वो difference समझना बहुत जादा जरूरी है, इसलिए मैं आपको थोड़ी सी detail में लेके जा रहा हूँ, देखिए, section 5 ने कहा, you must be entitled for possession, entitlement इधर तो कोई अधिकार generate नहीं हुआ, CPC भी procedural law है, वो भी कोई as such right तो नहीं देता हूँ, procedure बताता है कि plant file करो, ऐसे ऐसे proceeding होगी, और आपका judgment decree आएगा, ठीक, तो ये जो आ रहा है, ये आ रहा है आपका limitation act से, कहां से आ रहा है, limitation से, अब limitation act में, जो article 65 और 64, इसमें दो articles है, जो schedule है न, limitation के, जो limitation period बगएरा बताते हैं, कि इस suit के लिए इतना sum है, वहां से ये entitlement actually arise हो रहा है, यहाँ पे दो article important है, एक है 64 और एक है 65, पहले मैं बात करूँगा 65 की, तो limitation act के जो schedule दिये हुए है, वहां पे, एक specific schedule है 65, वो मैं आपको यहाँ शोकर देता हूँ on screen, क्योंकि आप limitation का बेरेट लेके नई बैठें, बट मैं ये ये assume कर रहा हूँ, कि SRA का बेरेट आपके हाथ में है, तभी इस class को attend करिए, और ज़्यादा आप comprehend कर पाएंगे, अब देखिए, ये है आपका schedule की entry, article 64, limitation act का, ये क्या कहता है, देखिए, यहाँ पे क्या है, कि आपका वो right बताया है, उसका period of limitation, और कब वो period of limitation चालू होगा, यहाँ कौन सा right है, for possession of immovable property, based on previous possession, 64 की बात मैं अभी, बाद में करूँगा, जैसे मैंने आपको कहा, पहले में deal कर रहा हूँ, 65, 65 में क्या लिखा है, for possession of immovable property, और इनी interest दे रहे हैं, based on title, अगर आप, किसी भी title के आधार पे, अगर title के आधार पे, आप entitled हैं एक property के लिए, तो उसके लिए, period of limitation होगा, 12 साल, जिस भी दिन cause of action arise हुआ है, उस दिन से 12 साल के अंदर, आप वो property, recover कर सकते हैं, यह article 65, limitation act का कहता है, तो जो section 5 में, specific relief act के लिखा हुआ है, section 5, वो तो भाई देखिए, section 5, of SRA, अब इस, यह जो section 5 है, SRA का, इसके साथ, clearly लिखा है कि, CPC के हिसाब से आप recover करेंगे, और CPC के साथ चल रहा है, हमारा, limitation act, इसकी पहले हम बात कर रहे हैं, article 65 की, जो की title के आधार पे, एक विक्ति को entitle बता रहा है, कि अगर आपके पास title है, तो आपको 12 साल का, period of limitation है, उसमें आप suit file करके, property recover कर सकते हैं, तो section 5, specific relief act का, आप individually नहीं देख सकते, यहां का जो right arise हो रहा है, वो इस 65 से connected है, limitation act के, अब वापस, अपनी चीज़ पे अपन आते हैं, देखिए, 65 की जब मैं बात कर रहा हूँ, तो entitle होने चाहिए आप property के लिए, और period of limitation 12 साथ, यहां आपका cause of action क्या है, कि आपके पास अधिकार था, आपको एक अंतर समझना, एक तो यह होता है, कि आप किसी घर में रह रहे थे, दूसरे वक्ती ने आपको उस घर से निकाल दिया, आप entitled थे possession के लिए, लेकिन किसी वक्ती ने आपको आके उस घर से निकाला है, इसको हम कहते हैं dispossession, तो article 65 जो है यह dispossession की बात नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ आपके title की बात करता है, कि आप जिसे माल लेजे, आप मुंबई में रह रहे हैं, लेकिन आपका एक घर भुपाल में भी है, जो आपको पुष्टैनी मिला हुआ है, या आपको विल के थुरू एक फ्लाट भुपाल में मिला हुआ है, आप वहां रह नहीं रहे हैं, आप रह रहे हैं बॉम्बे में, लेकिन आपको पता चलता है, कि भाई साब, 1st of November को, किसी XYZ परसन ने, आपके उस भुपाल वाले फ्लाट की पॉजेशन हसिल कर लिया, वो वहां जाके रहने लेकबजा कर लिया, उसने आपके फ्लाट, अब आप एक चीज़ बताइए, क्या यहां आपका डिस पॉजेशन हुआ, क्या किसी वक्ती ने आपको उस फ्लाट से निकाला, और खुद पॉजेशन आसल की, दांसर इस नो, आप उस फ्लाट के लिए एंटाइटल्ड है, यह आपको स्टैबलिश करना है, कि हम एंटाइटल्ड हैं, कैसे करेंगे, विल की कॉपी दिखाएंगे, नहीं मांगते हैं, जिनरली, पॉजेशन, वहाँ आप पॉजेशन जो मांगते हैं, देखिए, 65 में आप किस ग्राउंड पे मांग रहे हैं, टाइटल, कि हमारे पास अधिकार है, मैं उस घर में कभी रह नहीं रहा था, लेकिन मकान मालिक के साथ मैंने एक अग्रिमेंट कर लिया, कि अगले एक साल के लिए यह घर मुझे किरायपे में लेगा, अभी मैंने अपना सामान शिफ्ट नहीं किया, रहना चालू नहीं किया, लेकिन अग्रिमेंट है मेरे पास, तो मिरे पस title है possessory उस मकान मालिक ने मुझे घर से भगाया नहीं है लेकिन मैं उसके against suit file करके अपनी possession मांग रहा हूं कि आप मिरे को possession मिलनी चाहिए because I am entitled, मिरे पस title है title के ground के जब मांगते हैं तो limitation act का 65 attract होता है और जब आप ये कहते हैं जब आप 64 की बात करेंगे यहाँ पे title का कोई roll नहीं है यहाँ पे title का roll नहीं है यहाँ पे roll आता है settled possession का मैं समझाओंगा आपको ये क्या होता है settled possession मतलब एक लंबे समय से में इस घर में रह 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 था पिछले कुछ समय से मैं इस घर में रह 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 था इस आदमी ने आके मुझे unlawful तरीके से भगा दिया यहां भी मेरे एक right का violation हुआ है because I was already staying in that house किस हक से मैं रह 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 था उसमें नहीं जाएंगे लेकिन मैं इस घर में रह देखिए यह क्या होता है basically कि भाईया आपको अगर यह लगता है कि कोई वेक्ती जबरजस्ती आपके घर में रह रहा है इंटाइटल नहीं है तो आप suit file करिए court का चेरी में जाएए वहां से उससे घर खाली कराइए लेकिन आप क्या कर रहे हैं आप तो लड़के ले आएं मार पीट के उसका सामान फिट दिया उसको आपने हाली करती है या आपको नहीं करना है ऐसे case में उसका भी right arise होता है कि वो जाके settled possession के अधिकार पे वापस possession मांग सकता है और इसके लिए आप फिर देखिए ज़रा 64 Article 64 limitation का कहता है for possession of immovable property based on किस चीज़ पे based है ये possession previous possession title के आधर पे नहीं मांग रहे हैं आप title के आधर पे जब मांगते हैं तो Article 65 attract होता है limitation का इधार आप मांग रहे है previous possession की पहले से मैं रहा था उस घर में इसने आके मुझे वाहां से भगाया है so for possession of immovable property based on previous possession and not on title when the plaintiff file in possession of the property has been dispossessed जिस व्यक्ति ने suit file किया है जो plaintiff है उसको उस घर से भगाया गया वो पहले से रह रहा था भगा दिया ऐसे किस में भी आप suit file कर सकते है limitation period यहां भी क्या है 12 साल कब से चालो होगा date of dispossession मैं एक घर में रह रहा था पिछले कुछ समय से एक व्यक्ति आया उसने मुझे मार पीट के उस घर से भगा दिया जिस दिन से उसने घर से भगाया है 12 साल तक मैं कभी भी suit file कर सकता हूं recovery of possession का यह सब कुछ किदर दिया है limitation act में specific relief act का section 5 तो merely declaration है इन चीजों का यह जो section 5 है यह कहता है अगर आप entitled हैं तो आप CPC के हिसाब से possession मांग सकते हैं लेकिन वो पूरी कहानी कहां से आ रही है वो correlation मेरे ख्याल आपके समझ में आया जब हमने यहाँ limitation act लाए article 64, 65 दो तरीके से अगर आपको dispossess करा गया है और अब आप possession मांग रहे हैं on the ground of previous possession तो आपका suit किस से govern होगा article 64 से उसका भी limitation period 12 साल है अगर आप किसी immovable property की possession मांग रहे है on the ground of title कि भईया हम entitled हैं इसके लिए मेरे पास ownership का title है मेरे पास tenant का title है ऐसे किसी legal capacity में मैं possession मांग रहा हूँ entry number, article number 65 जो schedule है limitation act के उसमें जो article 65 है उससे आपका suit govern होता है और इसका भी limitation period जो है वो 12 साल है section 5 के साथ ही इन चीजों को पढ़ा और समझा जाता है अब ही अगर by chance आपने DJS का pre-crack कर लिया ना तो जब means देने जाओगे वहाँ ऐसे factual questions आते है case दिया रहता पूरा एक फाक and you have to write की क्या होगा इस case में वहाँ ये सब ज्यान की जरौत पड़ेगी वहाँ वो काम नहीं आएगा कि इसका answer तो भी होता है समझ रहे हैं और अपने जज़वनने आए हैं pre-nikाल के फोकट की इज़द नहीं चाहिए अपने को महले में कि ये वहाँ ये नपरी निकाला है अपने को जज़वनना है ठीक इसलिए थोड़ा सा सबर रख के चीज़ों को समझते चलिए मैं बहुत डीटेल में तो नहीं जा रहा हूं लेकिन जितना required है उतना अपन ज़रूर बात करेंगे चलिए ये हो गया आपका entitlement के ground पे section 5 बहुत clearly कहता है अगर आप entitled हैं तो आप possession हसल कर सकते हैं as per CPC entitle किदर से हो रहे हैं limitation act के schedule के article 64 से या फिर 65 से अगर dispossess किया गया है तो 64 से dispossess नहीं किया गया आप किसी title के आधार पे possession मांग रहे हैं तो आप article 65 से govern हो रहे हैं in that case इसके बाद अपन आते हैं अब 6 पे section 6 section 6 जो है न बेटा वो काफी कुछ similar है आपके section 5 और article 64 जो मैंने बताया उसके जैसा ही but there is difference between the two तो चलिए पहले अपन section 6 को पढ़ लेते हैं तिर आगे की बाद करेंगे बेरेट में देखिए section 6 suit by person dispossessed of immovable property if any person is dispossessed without his consent of immovable property otherwise than in due course of law अगर किसी व्यक्ति को dispossessed किया गया है immovable property से otherwise than in due course of law बिना due course of law के कहने का मतलब market के भगा दिया law के violation में आपने किसी व्यक्ति को law के violation में अगर आपने किसी व्यक्ति से property की possession हासिल करी है उसको भगाया है और खुद possession ले ली है ऐसे case में he or any person through whom he has been in possession or any person claiming through him may by suit recover possession thereof notwithstanding any other title that may be set up in such suit section 6 भी आपसे कह रहा है कि अगर आपको dispossess किया गया है किसी property की possession में आप थे वहां से आपको भगाया गया है तो ऐसे case में section 6 कहता है कि आप एक suit file कर सकते हैं और उस possession को वापिस hustle कर सकते हैं और ये काम section 6 में जो आप possession hustle कर रहे हैं क्या वो आप title के आधार पे कर रहे हैं the answer is no title का कोई लेना देना नहीं है ये clear language में लिखा है ये जो लेका है recover possession thereof not withstanding not withstanding any other title that may be set up in such suit title से मतलब नहीं है जिस विक्ती ने आपको dispossess किया भले ही वो owner हो लेकिन अगर उसने unlawful तरीके से आपको dispossess किया है तो आप possession का suit file कर सकते हैं title से मतलब नहीं है आप यहाँ पे क्या ground establish कर रहे हैं तो again आप क्या कर रहे हैं settled possession settled possession या फिर इसको हम कहते हैं previous possession कि भाईया हम already रह रहे थे उटर ठीक है that's settled possession और previous possession आप रह रहे थे किसी और ने आके अगर वो खहरा है कि मैं owner हूँ और इसने जबरजस्तिक अबजा किया है तो उसकी responsibility क्या है वो code जाए suit file करे और recover करे section 5 ने कहा तो है अगर आप entitled हैं किसी property के लिए तो चाहिए suit file करिए code आपको remedy देगा code खाली करवा के देगा घर आपको लेकिन आप क्या कर रहे हैं आप लड़के ले जाके जबरजस्तिक खाली करवा रहे हैं तो law को आप अपने हाथ में नहीं ले सकते इस बात को reflect करता है section 6 आप law को अपने हाथ में नहीं ले सकते आपकी responsibility क्या है अगर आप करें कि साब हम entitled है घर के लिए तो जाएए suit file करिए section 5 और हसिल करिए घर लेकिन अगर आपने किसी वक्ति को dispossess किया है उसने settled position या previous position establish करी है तो court उसे वापस position दिला देगा फिर आप से कहेगा जाओ suit file करो entitlement का और law legal process के through लेकिन अब यह जो section 6 है यह आपको काफी हद तक similar लग रहा होगा section 5 जो हमने पड़ा limitation के article 64 64 में भी तो यही था यह आपको बिल्कुल 64 की तरह लग रहा है वहाँ भी यही हो रहा था dispossess किया और फिर position के लिए आप suit file कर रहे हैं राउंड क्या है कि हम रह रहे थे हमको इसने भगा दिया और खुद इसने possession हसल कर ली तो आप section 5 में suit file करते है section 5 rate with article 64 तो यह similar लग रहा आपको but there is difference difference क्या है वो remedy आपके पास available थी limitation आपके थूँ यह वाली जो remedy थी वो तो आपके पास already available थी फिर section 6 create करने का purpose क्या है इसका मतलब क्या है क्यों इसको create किया गया इसका जवाब आगे के provision में है आगे देखिए provision subsection 2 देखिए 6 का no suit under this section shall be brought a after the expiry of 6 months from the data of dispossession यहाँ चो limitation period section 6 में वो 6 months का है जिस दिन आपको अभी मैंने आपको entry पड़वाई थी 64 की यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर आपको आप previous possession में थे title के ground पे नहीं previous possession के अधिकार पे और आपको अगर dispossess किया गया है तो आप suit file कितने दिन के अंदर करना है आपको 12 years का time है जिस दिन dispossess किया गया वहाँ से 12 साल के अंदर आप suit file कर सकते है recovery of possession का लेकिन section 6 क्या कह रहा है यह 12 आरा साल की बात नहीं कर रहा बहुत clearly subsection 2 में सिर्फ और सिर्फ 6 मेने का limitation period दिया है 6 मेने के अंदर suit file करना है basic purpose section 6 का है इस remedy को speedier बनाना fast करना quick और economical क्योंकि जब आप section 5 का suit file करेंगे red with article 64 इसकी जो court fees है न वो ज़्यादा है पैसा ज़्यादा लगता है suit को file करने में section 6 जो SRA का है इसमें पैसा कम लगता है पहले चीज़ economical means है cheaper means है, सस्ता means है section 6 दूसरा speedier mode है क्योंकि यहाँ पर title की बात नहीं होगी वहाँ आप title भी मतब दूसरी party title setup कर सकती है जैसे आपने तो जाके suit file किया as per section 5 article 64 of limitation act कि साब इस वक्ती ने मेरे को यहाँ से भगाया है और आप मेरे को वापस position दिलवाईए अब जिस वक्ती ने भगाया और वहाँ पर जाके अपना title establish करेगा वो कहेगा साब मैं तो owner उस पर भी hearing होगी तो एक तो वो hearing लंबी चलेगी plus हो सकता है वो अपना title उस suit में establish कर दे तो आपको position ना मिले लेकिन section 6 बहुत clearly कहता है specific relief act का कि यहाँ कोई भी वक्ती अपना title setup नहीं करेगा title से कोई मतलब नहीं कौन entitled है हमको तो सरफ यह देखना है कि आपको अगर पहले से रह रहे थे आपको dispossess कर दिया गया है अगर तो हम आपको position वापिस दिलवा देंगे बस और जो वक्ती कह रहा है कि वो entitled है वो जाए suit file करे और ले अपनी possession तो यह जादा speedier mode section 6 यही purpose है section 6 का और थोड़ा सस्ता mode है आगे देखिए no suit under this section shall be brought after the expiry of six months from the date of dispossession और against the government सरकार के against section 6 का suit file आप नहीं कर सकते अगर सरकार ने आपको government ने आपको dispossess किया एक किसी property से तो section 6 का suit file नहीं करेंगे आप वो यह article 64 वाला करते रहिए यह नहीं कर सकते क्योंकि यह speedier mode individual rights के लिए लोगों ने आपस में जो यह dispossession करवाते हैं लोग जो अपने हाथ में कानूम ले ले लेते हैं उसको प्रविंट करने के लिए है section 6 government के against applicable नहीं है यह सब प्री के question है इदर section 6 का purpose क्या है वो भी समझिए economical और cheaper mode है और speedier mode है इसलिए section 6 है limitation period कितना होता है section 6 में तो ध्यान रखिएगा 6 मेंने कब applicable है section 6 जहाँ एक व्यक्ति को dispossess किया गया हो वो पहले से रह रहा हो उसको भगाया गया हो that's what the essential of section 6 आर इसके बाद subsection 3 भी बहुत important है इसका no appeal shall lie from any order or decree passed in any suit instituted under this section nor shall any review of any such order or decree be allowed जो suit होगा section 6 का इसमें जो decree pass होगी उसके against appeal भी नहीं है क्योंकि अगर आपने appeal पे अलाओ करती है न तो बात वहीं आगे घुम फिर कि फिर वो एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा और हम उस प्रोसेस को short speedy or mode ही तो कह रहे है section 6 को इसलिए appeal allowed नहीं है ध्यान रखना साथ ही review भी allowed नहीं है revision हो सकता है इसमें अगर कोई order pass हो और revision आप जानते हैं higher quote करता है हमेशा तो revision allowed है लेकिन appeal और review allowed नहीं है that is very important question for prelim section 6 में जो decree pass होगी उसके against ना तो appeal होगी ना review होगा बट revision हो सकता है इसलिए मैंने काता section 6 जो है वो थोड़ा substantive nature का है क्योंकि अलग से एक अधिकार दे रहा है आपको इसके बाद last section देखिए nothing in the section shall bar any person from suing to establish his title to such property and to recover position thereof अब देखिए हमने यहां यह कहा कि यह suit file कौन कर रहा है section 6 का ऐसा विक्ति जिसको एक property की possession से dispossess कर दिया गया भगा दिया गया जिसको वो जाके suit file कर रहा है तो वो suit file कर रहा है और हमने यहां कहा कि इस suit में कोई भी title की बात नहीं होगी जिसने suit file किया है ना वो अपने title की बात करेगा ना जो defendant है जिसने भगाया है वो अपने title को establish करेगा यहां title की बात होगी ही नहीं सिर्फ यह बात होगी कि possession में पहले कौन था और unlawful तरीके से उसको भगाया गया है बस title की बात होनी नहीं है लेकिन subsection 4 कह रहा है कि इसका मतलब यह नहीं है कि आप separate suit भी file नहीं कर सकते आप separate suit file कर यह जैसे किसी वक्ती ने एक वक्ती को possession से हटा दिया क्योंकि उसका कहना है साब घर हमारा है अब section 6 के हिसाब से तो जिस वक्ती को घर से भगाया गया है वो file करके possession वापिस हासिल कर लेगा लेकिन जिसने इसको भगाया था उसका contention तो यह है ना कि मैं owner हूँ मैं legally entitled हूँ तो भाई उसके पास यह option है कि तू जा और separate suit कर ले उसको हम नहीं रोक रहे हैं लेकिन जो तुमने इसको घर खाली illegal तरीके से कराया है यह सही नहीं है इसलिए हमने उसको possession वापिस दिलाईए आप जाके अपना title establish करिए उसके modes आपके पास है section 5 यह सारे का ही आपको अधिकार देता है कि title के ground पे आप possession हासिल कर सकते हैं तो separate suit को बार नहीं करता है इस बात का declaration है subsection 4 यहां यह होगया आपका section 6 I hope section 5 और 6 के बीच का अंतर आपके समझ में आया 5 जो है वो generally title के आधार पे बात कर रहा है या फिर dispossession के आधार पे भी बात कर रहा है लेकिन उसमें time limit जादा है slower mode है और महंगा है section 6 एक speedier mode है सस्ता है चीक और यहां title का contention नहीं होता वहाँ title defendant established कर सकता यहाँ title की बात ही नहीं होगी इस suit में कहीं भी title की बात ही नहीं होगी सिरफ यह establish करना है कि पहले से हम रह रहे थे दर सक्षाटर तो that section 5 और 6 जो immovable property की possession की recovery की बात करते हैं इसके बाद आ जाते हैं अपन section 7 और 8 पर अब देखिए आप section 7 और section 8 को समझिए section 7 और 8 बात करते हैं conversion और detanue की conversion और detanue होता क्या है detanue का मतलग कोई एक व्यक्ति movable property के लिए entitled है और आपने उसको उस movable property से deprive कर दिया मेरा mobile phone है मैंने खरीदा I am entitled for that mobile phone आपने मुझे उस phone से deprive कर दिया है उस phone को destroy नहीं किया वो phone ना तो अभी waste हुआ है ना lost हुआ है लेकिन कहीं रखा है आपके पास या किसी और के पास लेकिन आपने मुझे deprive किया है मेरी movable property से और it is still in existence if it is still in existence तो क्या मैं court में suit file करके वो phone recover कर सकता हूँ वापिस मांग सकता हूँ yes the answer is yes बिल्कुल मांग सकता हूँ लेकिन अगर मान लेजिए मेरा phone आपने लिया है और आपने उसको destroy कर दिया आपने तोड़ दिया या आपने convert कर लिया अपने use के लिए इसको बोलते है conversion detainee का मतलब होता है सिर्फ deprive कर देना और conversion का मतलब उसको खराब कर देना या फिर खुद के लिए इस्तेमाल करने के लिए उसको convert कर लेना उसमें कोई ऐसे changes कर दिये हैं जो अब मेरे काम का वो नहीं रहा that's what conversion is तो ऐसे case में मैं phone वापिस मांगूँगा क्या quote के पास जाके the answer is no अब मैं का जो phone खो गया है या तूड गया है अब recover करके क्या करूँगा भईया ऐसे case में मैं क्या मांगूँगा पैसा money compensation तो seven eight in दोनों की बात करते हैं eight specifically deal करता है conversion में यह कई बार ना प्री में सवाल आते हैं जैसे TGS अगर आप देने जा रहे हैं हर्याना अगर आप देने जा रहे हैं इस तरीके के सवाल आप से पूछे जाएंगे कि section eight detenio में डील करता है या conversion में तो ध्यान रखना section eight सिरफ conversion में बात करता है और वो समझना है क्यों क्यों कि conversion का मतलब होता है कि अब वो property उसके इस्तेमाल की नहीं रही जिसकी वो थी तो अब वो वापिस लेके करेगा क्या वो वापिस लेके कुछ सॉरी मैं आपको section उपर नीचे हो गए मुझसे section seven बात करता है conversion detenio दोनों की whereas section eight बात करता है detenio only कि property है property अभी waste नहीं हुई है खराब नहीं हुई है जहाँ property exist कर रही है खराब नहीं हुई है वहाँ आप recover कर सकते हैं and that's what section eight says कि आप recover कर सकते हैं property लेकिन section seven कहता है कि आप property recover करने का release भी मांग सकते हैं या पैसा भी मांग सकते हैं in lieu of that क्योंकि हो सकता है वो property destroy हो गई है तो फिर आप उसको वापिस लेके करेंगे क्या तो उसके बदले में पैसा मांग लेंगे तो section seven जो है यह दोनों में deal करता है section eight जो है वो सिर्फ और सिर्फ deal करता है detainee के cases detainee मतलब property exist कर रही है लेकिन आपको उस property से deprive कर दिया गया तो आप वापिस मंग सकते हैं यहाँ पे आप property recover कर सकते हैं और section seven के तहत आप property या फिर क्लेम या damage निखिले तेस को compensation तोनों मांग सकते हैं कि सब property देदी जी प्रोपरटी नहां तो compensation देज़े पढते है section seven language तो आप और अच्छे से comprehend कर पाएंगे इस चीज़ को section seven केता है recovery of specific movable property जैसे section five के रहा था recovery of specific immovable property यह के रहा है recovery of specific movable property a person entitled to the possession of specific movable property may recover it in the manner provided by the code of civil procedure CPC के हिसाब से आप उसको recover कर सकते हैं CPC के हिसाब से आप recover कर सकते हैं कोई भी movable property जिसके लिए आप entitled हैं अब जो यह additional ग्यान में आपको दिया है कि जब आप section seven का suit file करते हैं SRA में with the help of CPC वहाँ पे आप दोनों चीज़ें क्लेम करते हैं वहाँ पैसा भी क्लेम करते हैं और property प्रॉपर्टी तो क्लेम करी रहें कि भाई मिरको प्रॉपर्टी को अपिस से यह लेकिन आप साथ में एक money compensation भी लिखते हैं कि अगर property नहीं मिली तो में को at least इतना पैसा दिलबा दिया जाए यह आपको पता चलेगा जब आप आप CPC के appendix में जाएंगे ना वहाँ जो forms दिये हुए अलगल है suit file करने के वहाँ से यह ज्यान आता है लेकिन क्योंकि आप DJS की तायरी कर रहे हैं या हर्याना जिसे exams आप देने जा रहे हैं यू must know such things as well प्री में भी कई बार यह सवाल पूछे जाते हैं कि section 7 किस में deal करता है 8 में ठीक तो 7 का जो format आप देखेंगे वहाँ वहाँ दोनों चीज़ें भरनी होती है property की recovery साथ में उसके बदले में जो compensation आप मांग रहे हैं तो नों लेकिन जब आप section 8 का suit file करते हैं वहा सिर्फ और सिर्फ आप property मांगते हैं आगे देखिए section 8 उसकी अपनी कुछ conditions है section 7 समझ में आया कि आप अगर किसी movable property के लिए entitled है तो CPC के हिसाब से उसको claim कर सकते हैं अब CPC के हिसाब से claim करना है तो वहाँ specific format है उसका लेकिन उसमें आपको दोनों चीज़ें भरनी होती है property भी चाहिए property नहीं है तो फिर compensation मिल जाए दोनों में से कुछ भी मिल जाए चलेगा इसलिए मैंने कहा section 7 दोनों में deal करता है conversion और detain you को deal करता है क्योंकि यहां सिर्फ possession मिलती है अब यह चीज़ याद नहीं करनी पड़ेगी समझ में आ गया है क्यों दोनों कौन सा किसमें deal क कर रहा है इसके explanations भी देख लिए एक बार section 7 के explanation 1 है a trustee miss you under this section for the possession of movable property to the beneficial interest in which the person for whom he is trustee is he is trustee is entitled देखिये जो trust trust क्या होता है trust का अगर basic idea आपको बस पता है कि कोई भी property एक व्यक्ति किसी के behalf पे hold कर रहा होता है वो सिर्फ care taker होता है उस property का ultimate beneficiary नहीं है जैसे एक father ने अपनी property के लिए किसी एक्स वेक्ति को trustee बना दिया क्या आभी मेरा लणका छोटा है जब वो बड़ा हो जाएगा 18 साल का हो जाएगा तू ये property उसको देदे ना तक तक तू trustee है तू समाल इस property को care कर इसके लेकिन ultimate beneficiary कोई और है उस property का तो ऐसे मैं section 7 क्या रहा है कि वो trustee भी suit file कर सकता है recovery का अपने beneficiary के interest को protect करने के लिए explanation 2 है a special or temporary right to the present possession of movable property sufficient to support a suit under this section तो आपको अगर section 7 का suit file करना है तो आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि आप owner है उस property के just movable property को आप recover करना चाह रहे है उना रहना होना जरूरी नहीं है आपको temporary possession का अधिकार established करना प्रेजेंट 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 के अभी मैं entitled हूँ उस property के लिए उस property की possession के लिए बस इतना आपने establish कर दिया तो आप section 7 का suit file कर सकते हैं जैसे मान लीजे for example मैंने अपना mobile phone गिरवी रखा किसी व्यक्ति से loan लेने के लिए एक व्यक्ति को मैंने गिरवी रख दिया है उससे मैं बीस हजार रुपे उधार ले लिए हैं अपना mobile phone गिरवी रख के अब जाके अगर उसकी possession से मैं phone ले आता हूँ या मेरे बेहाफ पे कोई जाता है और उसकी possession से phone ले आता है तो वो व्यक्ति section 7 का suit file कर सकता है क्योंकि अभी possession के लिए entitled कौन है वो जब तक मैं उसका loan नहीं repay कर देता तब तक possession phone की उसके पास होनी चाहिए he is entitled for that वो भी section 7 का suit file कर सकता है इसके लिए ओना र रहा कि आप सिर्फ property recover कर सकते हैं section 8 में तो section 8 देखिए liability of person in possession not as owner to deliver to persons entitled to immediate possession head note में ही सारी कहानी लिखी है यह जो head note कह रहा है liability of person in possession कोई एक व्यक्ति एक property की possession लेके बैठा है लेकिन वो owner नहीं है possession लेके बैठा है लेकिन owner नहीं है उस property का ऐसे case में कोई भी दूसरा व्यक्ति उसे compel कर सकता है जो भी वहाँ पे immediate possession के लिए entitled है वो से compel कर सकता है कि लाओ भाई मेरी property दो ठीक कोई भी ऐसा व्यक्ति यहां suit file कर सकता है जो immediate possession के लिए entitled है किसे मांग रहे हो आप possession किसी ऐसे व्यक्ति से जिसके पास property है लेकिन वो owner नहीं है उस property का जैसे मैंने अभी आपको section 7 के लिए बताया न कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो immediate possession के लिए entitled हो वो मांग सकता है लेकिन section 8 की एक requirement है owner के against यह suit file कभी नहीं होगा section 7 में आप किसी के against भी मांग सकते है immediate possession के लिए आप हगदार होने चाहिए 8 clearly कहता है और इसलिए मैंने कहा था कि 8 में आप सिर्फ property ही मांग सकते हैं compensation नहीं मांगते था देखिए आगे देखिए 8 any person having the possession or control of a particular article of movable property of which यह बहुत important है इसको underline कर लीजिए of which he is not the owner section 8 का suit ऐसे वक्ति के against किया जा सकता है जो उस property का owner नहीं हो अगर owner है कोई वक्ति movable property का तो उसके against आप section 8 का suit कभी file नहीं कर सकते हैं so of which he is not the owner may be compelled specifically to deliver it to the person entitled to its immediate possession in any of the following cases specific cases भी बता है section 8 में कि कौन किस से मांग रहा है जो property hold कर रहा है वो as an owner नहीं है जिसके पास जिसकी possession में वो movable property वो owner नहीं होना चाहिए that is the first requisite owner मांग सकता है property दूसरे से लेकिन owner से आप property नहीं मांग सकते है भले उसकी possession में किसी भी तरीके से हो section 8 में आगे वो conditions दी है उन लोगों के बारे में बताया है कि किसकी possession में property है तो दूसरा व्यक्ति मांग सकता है ए देखिए when the thing claimed is held by the defendant as the agent or trustee of the plaintiff जो बंदा suit file कर रहा है जो plaintiff है जो possession मांग रहा है वो जिस व्यक्ति से मांग रहा है वो व्यक्ति इसका agent है जैसे मान लीजिए मैंने एक नया विपार चलू किया जिसमें मैं laptop बेचने का मैं विपार करता हूं और उसके लिए मैंने अलग-अलग agent बना रखे हैं पूरे मध्यपरदेश में इंदौर में एक agent है ग्वालियर में एक agent है जवलपूर में एक agent है जिसको मैं यहां से laptop manufacture करके भेजता हूं और उसका काम है बेच के पैसे देना माल लीजिए मेरे भेजे हुए आयम दी प्रिंसिपल ही इस माई एजन्ट उसके पास मेरे कुछ laptop पढ़े हैं जो मुझे दे नहीं रहा है उसका contract खतम हो गया है या फिर उसको जो time limit दी थी वह expired हो गई या मैंने का भईयला laptop वापिस कर वो उसके बापिस मांग सकता हूं because he is holding in the capacity of agent तो मैं उससे suit file करके अपने laptop बापिस मांग सकता हूं भी देखिये when compensation and money would not afford the plaintiff adequate relief for the loss of thing claimed तो या तो वो गट्ती as an agent और trustee hold कर रहा हो या फिर ऐसी जगे पे भी मैं movable property specific property ही claim कर सकता हूं जहां money would not afford the plaintiff adequate relief पैसा अगर में लूँगा तो वो मेरे लिए adequate relief नहीं होगा जैसे मान लीजिए कोई ऐसा movable property का article है जो मेरे लिए emotional value रखता है मेरे great grandfather की कोई घड़ी है मेरे grandfather की कोई घड़ी है जो मेरे लिए emotional attachment की तरह है अब उसको आप पैसे में जिसने भी उस property से मुझे डिप्राइव किया है जिसके भी पास वो property है वो यह भी हो सकता है कोट से का भी यह compensation देतो रहे है या मैं compensation मांग सकता हूं लेकिन मैं अगर कोट में मिरको यह यह चीज़ अगर मैं कोट में बता हूं कि आप उस case में वो जो जो घड़ी है वो adequate relief नहीं होगा मेरे लिए कि आप मेरे को पैसे दिलवा दे मुझे तो आप property ही दिलवाईए specifically क्यों क्योंकि वो मेरे लिए एक emotional value रखती है पैसे से adequate relief नहीं मिलेगा यहां ऐसे cases में भी section 8 का suit file करके property recover करी जा सकती है c देखिए when it would be extremely difficult to ascertain the actual damage caused by its loss ऐसी situation जहां actual damage determine ही नहीं कर सकते basically quantify नहीं कर सकते कितना अंदाजा नहीं लगा सकते कि कितने का नुकसान होगा इसका पैसे का जैसे माल लेजे कोई antique चीज है मेरे पास सौ साल पुरानी एक car थी मेरे पास जो किसी ने ले ली सौ साल पुराना कोई instrument था जो किसी ने ले लिया musical instrument अब आज की date में उसकी क्या कीमत है इसको quantify करना संभव नहीं है और मिरको से कितना loss पहुँचे का कितने पैसे का loss मेरा होगा यह quantify करना संभव नहीं है ऐसे case में भी मैं specifically वो property claim कर सकता हूँ सीदे की भाई में को तो court से मैं कहूँगा मिरको साब आप सीदे property दिलाइए और पैसा नहीं क्यों क्योंकि यहाँ पे possible नहीं है उस चीज़ को calculate करना इसके बाद देखिए D when the possession of the thing claimed has been wrongfully transferred from the plaintiff मुझसे गलती से किसी वेक्ति को property चली गई है तो अब मैं उससे वो property ही मागूँगा अगर यह होई कि भाई compensation ले लो तो नहीं क्योंकि मुझसे भाई mistake वो deliver हो गई थी मैं किसी और को भेजना था property गलती से किसी और के पास चली ग specific property कि वह लाओ तुम तो मेरी property क्योंकि वो property मैं किसी और को भेज रहा था गलती से किसी और को मिल गई है ऐसे case में भी मैं property specifically claim कर सकता हूं तो यह चार conditions हैं जिसमें किसी भी ऐसे वेक्ति से जो उस property को hold कर रहा है लेकिन ना तो वो owner है ना possession के लिए entitled है उससे एक ऐसा वेक्त possession के लिए entitled जरूरी नहीं कि जो मांग रहा है वो owner ही उप्लेंटिफ owner जरूरी नहीं है he must be entitled for its immediate possession बस वो मांग सकता है और यहां पे क्या मांगा जाता है specifically property ही मांगी जाती है वो property ही चाहिए मुझे क्योंकि पैसे में compensation तो adequate नहीं है या the calculative नहीं है quantum उसका fix नहीं कर सकते अच्छा explanation भी इस बात को कहता है कि यह जो दोनों B और C clauses हैं इसमें the court shall presume हर movable property के case में the court shall presume कि इसको पैसे में compensate नहीं कर सकते इसका मतलब क्या है the court shall presume कि पैसे में quantify नहीं कर सकते इसका मतलब burden of proof opposite party के पास होगा जैसे मान लीजे मेरी कोई घड़ी किसी दूसरे वक्ति की possession में है और मुझे उससे specifically घड़ी मांगनी है मैं कब मांग सकता हूँ जब या तो वो as an agent hold कर रहा हूँ मानलीजे वो agent नहीं है section B और C के हिसाब सारी clause B और C के हिसाब से मांग सकता हूँ मैं court के अब जब मैं B और C के हिसाब से उसके under अगर suit file कर रहा हूँ under clause B और C मैं उस घड़ी को recover करना चाता हूँ तो मुझे court के सामने ये proof नहीं करना पड़ेगा कि साब मेरे लिए वो अलग value रखती है पैसे में calculate नहीं कर सकते हैं the court shall presume our movable property case में the court shall presume कि वो ऐसी property है जो पैसे में quantify नहीं हो सकती और अगर shall मतलब rebutable presumption दूसरी party अगर contrary fact proof कर दे तो बात बन जाएगी फिर मुझे compensation ही मिलेगा लेकिन burden of proof किस पर होगा दूसरी party मुझे नहीं होगा मैं अगर property मांग रहा हूँ movable property कि साब मुझे ये property ही चाहिए specifically तो मुझे ये proof करने की जरूरत नहीं है कि वो B और C clause में fall करती है कि वो पैसे में quantify नहीं हो सकती था court will presume कि वो ऐसी property है हाँ बट opposite party अगर proof कर दे तो बात ठीक है that is a rebutable presumption of law इस तरीके के भी pre में आपको questions देखने को मिलेंगे कई बार मद्ध प्रदेश वाले भी ऐसा twist मार देते हैं जैसे 2019 phase 2 का exam था सारे conceptual question आये थे बच्चों के साथ साथ मस्चरों का भी दिमाग घूंग गया था कि क्या सवाल पूछ रहे हैं problem उनी students को होती है उस case में भी जिनने answer याद कर लिए इसने समझा है वो वहाँ भी क्राक करके आये हैं exam छीक इसी लिए थोड़ा सा अपन conceptually भी देख रहे हैं तो यह explanation कहता है इस presumption के बारे में and that's all about section 8 तो section 8 के एक बार दुबार आपको revise करा दूं प्री के question section 8 किसके against file होगा तो owner के against नहीं हो सकता पहली चीज section 8 में आप मांगते क्या है possession of specific movable property कब मांग सकते हैं जब जिस वक्ती ने जिस वक्ती की possession में वो property है वो possession के लिए entitled नहीं है as an agent अगर वो hold कर रहा है या फिर ऐसी property है जिसे पैसे में quantify नहीं कर सकते या पैसा जहाँ adequate relief नहीं होगा दोनों बाते हैं ऐसे में भी आप section 8 का suit file कर सकते हैं या फिर गलती से property transfer हो गई है plaintive से तो वो मांग सकता है section 8 का suit file करके यह कुछ important problems के question है section 8 के और इसका explanation भी important है जो मैंने अभी आपको समझा दिया so that is about recovering possession of property तो यह देखिए भाई जो हमने यहां सबसे पहले बात की थी कि अलग-अलग remedies अलग-अलग relief provide कर रहा है specific relief act इसमें से एक relief तो हमने भाई cover कर लिया कौन सा possession of property इस से related चार प्रावधान हमने पड़े है section 5 हमने पड़ा है section 6 पड़ा है जो immovable property की बात करता है 7 और 8 पड़ा है जो movable property की बात करता है तो that's how recovery of possession is given as a relief under specific relief act तो यह एक remedy आपकी complete हो गई and I hope this is clear to everyone इसके बाद आते हैं अपन अब दूसरी remedy की तरफ जो है आपका specific performance specific performance किसका contract का specific performance उस से related provisions देखते हैं तो देखिए यह जो chapter है chapter 2 specific performance of contract section 9 कहता है सबसे पहले defenses respecting suits for relief based on contract section 9 को brief में समझ लीजे आप read out बाद में कर लीजेगा section 9 कहता है कि भाईया chapter 2 जो है specific relief act का यह आपको specific performance मांगने का अधिकार दे रहा है तो जब भी आप specific relief का suit file specific performance का suit file करेंगे तो defendant के पास जो defenses तो मेरे part पर voidable है इसलिए इसको enforce करा ही नहीं सकता तो ऐसे जो defenses Indian contract act में defendant के पास वहाँ available थे वो सारे defenses in specific relief act में भी available हुँगे अगर suit specific performance का है वहाँ पे भी जो defendant है वो यह सारे defense claim कर सकता है वो वहाँ ही court में यह proof कर सकता है कि साब agreement avoid है कहां की specific performance जब agreement avoid है तो कोई legal enforcement उसका होगा ही नहीं तो वो सारे defenses जो contract में available है defendant के पास वो सब यहाँ भी available होंगे, इस बात का declaration है section 9, pre के लिए important question है section number, सिर्फ यहाँ पे पूछ ले जाता है, एक बार read out कर देता हूँ, except as otherwise provided herein, where any relief is claimed under this chapter in respect of a contract, the person against whom the right is claimed may plead by way of defense, any ground, underline कर सकते हैं आप इसे, any ground which is available to him under any law relating to contract, contract से related law में जो defenses available हैं, वो defenses यहाँ भी मिलेंगे, इस बात का mayor declaration, फिर आई यह section 10, this is very important, section 10 तो बहुत important है क्योंकि specifically specific performance की ही यह बात करता है, so this is very important, section 10 क्यता है specific performance in respect of contracts, the specific performance of a contract shall be enforced by the court, subject to the provision contained in subsection 2 of section 11, section 14 and 16, देखिए बाई, section 10 जो है na 2018 का जो amendment था, specific relief act का वो बहुत significant amendment था, काफी सारे significant changes यहाँ specific relief act में करे गए थे, with the help of 2018 amendment, और section 10 पर ले बहुत बड़ा था, पिछले वाले में अगर आपके बेरिक में footnote में दिया है, तो previous section 10 आप देख सकते हैं, उस समय पे specific performance grant करना was a discretion of the court, अब जिसको discretion से हटा के, अब वो mandatory हो गया है, mandatory मतलब देना ही है, अगर कोई वेक्ती specific performance मांगने आया है contract का, तो court को देना ही है, it is just subject to three provisions, 11 का clause 2, section 14 और 16, अगर वो comply हो रहे हैं, तो आपको देना ही देना है, pound है code, इसलिए shall word use है, तो देखिए कह लेका है, the specific performance of a contract shall be enforced, इसको underline कर लेजिए, mandatory हो गया है, पहले आप देखेंगे discretionary था, में लिखा था पहले, इसके पहले जो था, वहाँ discretion of the court clearly लिखा था, अब नहीं है, अब mandatory होगे है, 2018 के अब देना ही देना है, specific performance आप, so the specific performance of contract shall be enforced by the court, subject to the provisions contained in subsection 2 of section 11, section 14 and 16, तो यह कहता है, specific performance मिलेगी, देना ही है, mandatory है, but it is subject to section 11 plus to section 14 and 16, subject to this, बाकी मिलेगी, चिक, इनको अभी अपन पढ़ते हैं, एक एक करके कि इनमें क्या लिखा है, पहले मैं इनहीं की बात करूँगा, because they are correlated, थोड़ा से एक brief बता दे रहा हूं बस, जैसे section 11 का head note आप देखिए, यह है trustees के case में, तो कहां specific performance नहीं मिलेगी, इस बात का mention है, ऐसे section 14 का head note देख लिजे, बस bear it में, contracts not specifically enforceable, clearly बताया, कौन से वो contract है, जो specifically enforceable नहीं होंगे, कहने का मतलब जिनमें specific performance नहीं मिलेगा, section 16 बात करता है, इसे लोगों की, section 16 का head note है, personal bars to relief, कौन लोग है, जो specific performance claim नहीं कर पाएंगे, तो subject to these three provisions, specific performance is a mandatory relief, जो देना ही है, कोट्स को, अब आईए section 11 पे, section 10 बहुत important है, प्री के लिए, इसलिए इसको बिलकुए भी miss मत करना, section 11, cases in which specific performance of contracts connected with trust enforceable, देखो भाई, specific performance का, आपको concept, मैंने इस class के starting में समझा दिया है, कि specific performance का मतलब क्या होता है, जहां contract में जो party है, उससे उसका obligation ही fulfill कराया जाए, जो उसने contract में लिया है, उसको अपन कहते हैं, specific performance, ठीक, उसी को claim करने की बाद इस पूरे chapter में चल रही है, 11 देखिए, cases in which specific performance of contracts connected with trust enforceable, except as otherwise provided in this act, specific performance of a contract shall be enforced when the act agreed to be done, is in the performance wholly or partly of a trust, अगर मान लेजिए, trust के अंडर भी कोई contract हुआ है, तो वो भी specifically enforced कराया जा सकता है, कहने का मतलब, trustee ने अगर कोई contract किया है on behalf of the beneficiaries, कहानी मैं आपको भी बता चुका हूँ, दो मिनट पहले, तो किसी trustee ने अगर कोई contract किया है, तो वो भी specifically enforceable होगा, under trust भी अगर कोई contract किया गया है, वो भी specifically enforceable होगा, ये बात कहता है, section 11 का subsection 1, लेकिन subsection 2, जिसका जिक्र हमने यहां किया है, वो different बात करेगा, तो देखिए क्या कहता है, लेकिन जितना अधिकार उस trustee को दिया गया था, रिगार्डिंग डाट प्रॉपर्टी के आप उसके रिगार्डिंग क्या क्या कर सकते हैं, अगर वो अपनी authority के बाहर जाके कोई contract करता है, अपनी authority से हट के उससे जादा, जो उसके पास power नहीं था जो करने का, ऐसा contract अगर वो करके आ जाता है, तो वो contract specifically enforced नहीं होगा, बहुत simple logic है, beneficiary का interest impact होगा, हो सकता है trustee, भाई उसको जितना power दिया था हमने कि जिस तरीके से तुमको property deal करनी है, तो मुझसे ज़्यादा deal कर आएसे में तो beneficiary का interest impact होगा न, इसलिए 11 का subsection 2 कहता है बहुत clearly, कि अगर trustee ने अपने power से excess में कोई contract किया है, उसको court specifically enforced नहीं कराएगा, हाँ, उसने अपनी power के अंदर जितने specific performances किये हैं, वो सब के सब, उसने जितने contracts किये हैं, वो सब के सब, उन सब में specific performance मिल सकती है, लेकिन power के बाहर जाके अगर trustee ने कोई contract कर लिया है, वहाँ specific performance नहीं मिलेगी, and that is very important, 11 clause 2 is very important. अब आते हैं एक और अतरंगी provision पे SRA के section 12, काफी complicated provision ये लगता है, बट आभी अपन इसको discuss करेंगे, उसके बाद I hope आपको उत्ता complicated ये नहीं लगेगा, बट फिलहाल तो complicated है, अगर आपने कभी भी SRA पढ़ा है, और इस provision को readout किया है, तो I am pretty sure, ति दिमाग का दही हुआ होगा आपके, ये कहना क्या चाह रहे हैं, पहले जब overview समझ लेते हैं, इस provision का फिर language पे जाएंगे, देखिए section 12 बात करता है, कि सवाल का जवाब देता है, basically section 12, कि क्या एक contract का specific performance, part में दिया जा सकता है, जैसे मान लीजिए, एक वेक्ती ने contract किया, एक सड़क बना नेटा, पूरी नहीं बना पा रहा हूँ, थोड़ी सी बना पा रहा हूँ, क्या उस case में specific performance मांग सकते हैं, कोई भी obligation आपने लिया है, आप इस हलत में नहीं है, कि उसे पूरा कर पाएं, आधा, तो क्या आधा specific performance मांगा जा सकता है, claim किया जा सकता है, अगर कोई वेक्ती अपने contract का जो obligation है, उसको पूरा नहीं कर पा रहा है, तो एक तो होता है, कि आप पूरा specific performance मांगे, कि नहीं साब आप तो यह ही दो, लेकिन कई बार ऐसी situation हो सकती है, कि वो इस capacity में ही नहीं है, जैसे for an example, मान लेजिए, A ने B के साथ एक contract किया है, कि ये जो एक piece of land है, जो B का कहना है मेरा है, ये जो piece of land है, B का कहना है मैं entitled हो, मेरा ये land है, और इसको खरीदने का contract A ने कर लिया है, लेकिन बाद में ये पता चलता है, कि इस land का एक portion छोटा सा, ये वाला जो portion है, इतना, ये किसी और का है, इधर पे एक खेत था, जो C का है, और इतना portion उसमें आता है, अब भी कह रहा है, कि साब ठीक है, वो हो गए गलती, इतना सा भी हमने बता दिया, हमारे खेत का part नहीं है, लेकिन आब इस ground पे, ये बंदा मला कर रहा है, कि नहीं हमको खरीदना ही नहीं है, तो क्या specific performance, इस agreement का हो सकता है, कि नहीं हाँ आप ये, कि obligation का एक part, specifically enforce कराया जा सकता है, that's a question, जिसका जवाब देता है section 12, कि specific performance, कब part में मांगी जा सकती, और कौन मांग सकता है, भाई B is unable to perform his obligation, वो पूरा land नहीं दे पारा, मान लिजिये, पचासार रुपे में इस land का सौदा हुआ था, A को देने थे 50,000, और B को देना था, ये land, A तो तयर बटा है 50,000 लेके, B अपना obligation पूरा fulfill नहीं कर पा रहा है, अब दोनों में से कोई भी मांग सकता है, specific performance हो सकता है, A का है, किसाब दिलवाओ, लेकिन वहाँ तो B अपनी inability देदेगा, किसाब है ही नहीं हमारा अपसी का है, तो किसे देदोगे तुम उसमें, अगर B जाता है कोट के पास, specific performance मांगने, किसाब A आप खरीदने से मना कर रहा है, क्योंकि थोड़ा सा portion उसमें नहीं है, लेकिन बाकी तो हम देने को ताहीं आ रहे है, इसलिए अब आप compensation मत दिलाएए, वो मत करिये, आप तो specific performance कराएए, कि हमने तो land का सौधा खर दी, आप हम कहां जाएंगे दूसरा गराग डूनने, हमें तो specific performance दिलाओ कि यह यह land खरीदे, ठीक है उत्ता पैसा obviously काट लिया जाएगा, consideration का proportionately, तो क्या B specific performance मांग सकता है, क्या ASE specific performance मांग सकता है, क्या होगा इन cases में, जहां party अपना obligation पूरा fulfill नहीं कर पा रही है, क्या part में obligation का specific performance मांगा जा सकता है, इस सवाल का जवाब basically section 12 देता है, अब पढ़ते हैं इसका provision और इसकी intricacy को अपन समझते हैं, कि यह कहता क्या है, इस से related questions भी prelims में आते हैं, बहुत ज़्यादा conceptual question आने की संभावना directly तो नहीं होती है, बट कई बार exams में pre में आता है, और means के लिए भी बहुत important है, तो at least you must have an understanding of this provision, तो देखिए इधर लिखा है सबसे पहले, except as otherwise here and after provided in this section, the court shall not direct the specific performance of a part of contract, तो पहला जो section 12 का, subsection 1 है, वो तो merely इस बात का declaration है, कि भाईया general rule यह होगा, कि part में specific performance नहीं मिलेगी, general rule will be this, कि part में specific performance नहीं मिलेगी, हाँ, लेकिन section 12 में आगे, जो conditions दी हुई है, उस हिसाब से ही, सिर्फ उस हिसाब से, part performance हो जाएगा, specific performance part में, सिर्फ उनी circumstances में होगा, और उनी conditions में होगा, जो section 12 में आगे, specify करी गई है, इसके अलावा, किसी और तरीके से, या किसी और circumstance में, part performance नहीं होगा, contract का, सिर्फ जो यहाँ लिखा है, उस हिसाब से होगा, that's the meaning of subsection 1, subsection 2 देखिये, where a party to a contract, is unable to perform the whole of his part, of it, but the part which must be left unperformed, by only a small portion, to the whole in value, and admits of compensation in money, अब देखिये, जो बात चल रही है, कि एक part तो आप, अब देखिये, जब भी आपका obligation, unperformed रहेगा, जो आप उसको perform नहीं कर पा रहे हैं, उसमें एक portion आप perform कर पा रहे हैं, एक portion नहीं कर पा रहे हैं, तो subsection 2, ऐसी इस्थिती की बात कर रहा है, जहाँ पे जो ऐसा portion है, जो आप perform नहीं कर पा रहे हैं, unperformed, वो कम है, in comparison to that portion, जो आप perform कर रहे हैं, जैसे अभी जो मैंने आपको example दिया, A और B का, land खरीदने वाला, by this piece of land was to be conveyed, इसका जो major portion है, वो तो वो दे पा रहा है, लेकिन इतना सा portion है, बस इतना सा, एक छोटा portion है, जो वो conveyed नहीं कर पारा, जिसका वो specific performance नहीं दे सकता, आगे देखिए, अच्छा इसमें ये भी ध्यान रखना, कौन सी party की बात चल रही, तो इधर तो अभी specify नहीं किया है, ये पार्ट है अपका अनपर्फॉर्म्ट, and admits of compensation in money का मतलब, जितना पार्ट अनपर्फॉर्म्ट है, ये पार्ट है अपका अनपर्फॉर्म्ट, इस चैन बी कॉम्पनसेटेड इन मनी, पैसे के फॉर्म में इसको कॉम्पनसेट कर सकते हैं, क्याने का मतलब, अगर वो separate portion है, अगर पैसे के फॉर्म में इतना जो नहीं दे पा रहे हैं, उसको पैसे के फॉर्म में अगर कॉम्पनसेट कर सकते हैं, ऐसी सिचुएशन में इस सबसेक्शन तो एप्लिकेबल होगा, ठीक, तो क्या कर रहे हैं, जो portion हम perform कर पा रहे हैं, वो larger portion है obligation का, और एक छोटा portion नहीं कर पा रहे हैं, बट compensation can be given for that, and the person is ready to do that, अब आगे देखिए, and admits of compensation in money, the code में at the suit of either party, यहाँ पे suit file कौन कर सकता है, दोनों में से कोई भी specific performance मांग सकते हैं, पार्ट में ऐसी situation में, लिखा है, at the suit of either party, direct the specific performance of so much of the contract, as can be performed, and award compensation in money for the deficiency, तो भईया, आगर ऐसी situation है, जहाँ पार्टी larger portion तो perform कर पा रही है, लेकिन थोड़ा सब portion perform नहीं कर पा रही है, ऐसे case में दोनों में से कोई भी party, देखिए, यहाँ दो पार्टी होंगी, एक वो पार्टी है, जो अपना performance फुल्फिल कर रही है, एक वो पार्टी है, जो अपना obligation पूरी तरीके से फुल्फिल नहीं कर पा रही है, यह पूरा कर रही है, तो यह अगरीव्ड है इस case में, अगरीव्ड कौन है, ए, तो कि वो तो अपना सब कुछ कर रहा है, भाई माल लेजिये, पांच लाग रुपे की बात हुई थी consideration, वो तो तयार बैटा, पांच लाग लेके, लेकिन उसको पूरा लांड मिल नहीं पा रहा है, लेकिन सब सेक्शन टू कहता है, जहां अन परफॉर्मड पोर्षन कम है, बहुत लॉजिकल भी है, और यह अन परफॉर्मड पोर्षन कम है, और उसको पैसे में कॉम्पनसेट किया जा सकता है, तो ये भी कोट के पास जाके, ये भी कोट के पास जाके, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस मांग सकता है, कि ठीक है साब वो छोटा सा portion नहीं दे पा रहा इस ground पे आप उसको यदिकार मत दीजिए कि वो land convey ना करे और सिर्फ मेरे को compensation दे दे in case of breach of contract ऐसा नहीं है मेरे को तो आप land दिलवाओ भले वो छोटा सा portion नहीं मिल रहा उसका consideration obviously वो नहीं देगा लेकिन इसके चक्कर में मेरा य सकता है और बी भी जाके specific performance मांग सकता है भले वो इनकॉंपेटेंट है इनकेपेबल है थोड़ा सा land देने में लेकर major portion के लिए तैयार है और वो compensation भी कर रहा है किटी कि यह जो portion में नहीं दे पा रहा हूँ छोटा सा उसके लिए मैं compensation भी दूँगा उसको अब तो specific performance करा दो तो ऐसे case में दोनों में से कोई भी party compensation मांग सकती है जहां specific performance मांग सकती है जहां unperformed part कम है और वो पैसे में compensate करने को तैयार है party I hope this is clear इस situation में दोनों में से कोई भी specific performance part में मांग सकते हैं इत्ते portion का specific performance मांग सकते हैं अब बात करते हैं section sorry subsection 3 की जो थोड़ा confusing है यही subsection 3 जो थोड़ा आपको confuse करता है तो मैं ज़रा उस पे आ जाता हूँ subsection 3 पर देखिए read करते हैं इसको पहले फिर मैं आपको इसका meaning समझाता हूँ where a party to a contract is unable to perform the whole of his part of it and the part which must be left unperformed either अब देखिए उस party की बात चल रही है subsection 3 की main language में पहले party identify कर लो कि किसकी बात चल रही है तो इदर बात चल रही है where a party to a contract is unable to perform ऐसा विक्ति जो performance नहीं कर पा रहा है पी था ऐसा विक्ति अपने पिछल example में जो perform नहीं कर पा रहा अपना obligation आगे लिखा है the whole of this part of it and the part which must be left unperformed either a forms a considerable part of the whole though admitting of compensation in money यहाँ उल्टा हो गया अब यह जो अपनने illustration देखा इसी में हम section 3 apply करते हैं court के पास जा कौन रहा है इदर अब यह नहीं जा रहा है अभी हम किसकी बात कर रहे हैं अभी हम बात कर रहे हैं उस वक्ति की जो अपना obligation fulfill नहीं कर पारा इसका मतलब B की बात चल रही है और condition क्या है कि जो unperformed part है वो जादा है यहाँ पर situation है हो गई कि B सिरफ इतना सा portion दे सकता है कम portion दे पारा है यह वाला portion वो perform कर रहा है और यह जो portion है red वाला जो की जादा portion है that is unperformed ऐसी अगर situation है तो आगे क्या होगा देखिए forms are considerable part of the whole though admitting of compensation in money भले वो तैयार है इसको compensate करने के लिए पैसे में लेकिन वो larger portion of the obligation है second B does not admit of compensation in money या फिर कोई भी situation चाहे larger portion unperformed हो चाहे smaller portion unperformed हो लेकिन वो व्यक्ति compensation पैसे में इसका मतलब पिछली situation में भी अगर इस portion का वो compensation देने को तैयार नहीं है तो वो व्यक्ति तो specific performance नहीं मांग पाए गा तो conditions क्या है A और B में पहली condition में जो unperformed part है वो larger part है और छोटे वाले का भले आप compensation दे रहे हैं इसकी बात ही नहीं करता कि unperformed है या perform करने वाला कौन सा ज्यादा है बात यह है कि जो unperformed portion है भले वो ज्यादा कम है आप उसको compensate नहीं कर रहे हैं ऐसी situation में क्या होगा आगे द है ना बेटा he is not entitled to obtain इसमें कौन है A या B बताईए जो perform नहीं कर पा रहा है वो B है जो तैयार है performance के लिए वो A अब आप बताईए जरा इसको पढ़के ही किसको reflect कर रहा है he is not entitled to obtain a decree of specific performance कि वो व्यक्ति specific performance नहीं मांग सकता जरा कमेंड में बता दो जल्दी से किसकी बात चल रही है ही से किसको address किया जा रहा है दर तो मैं समझ जाऊंगा कि मैं जो दिर से कथा जुना रहा हूं आपके समझ में आ रही है कि कौन है इसलिए मैंने कहा था section 3 की जो starting line है वहाई identify कर ले ना किस party की बात चल रही है वेरा party to a contract is unable to perform the whole of his part और राइट उसके respect में लिखा है he is not entitled to obtain a decree for specific performance कहने का मतलब यह किसके context में बात चल रही है यह बात चल रही है इस वेक्ति के context में बी जो अपने obligation को perform नहीं कर पारा है उसके context में बात चल रही है कि यह वेक्ती तो ऐसी situation में नहीं माँग पाएगा इन दोनों situation में यह तो specific performance नहीं माँग पाएगा कौनसी situation में जहां unperformed part larger हो और चोटा सा portion वो perform कर पा रहा है जो नहीं कर पा रहा है वो larger portion है भले ही वो larger के लिए compensation के लिए भी तैयार हो इसको तो court specific performance नहीं देगा बहुत obvious सी चीज़ यार तुम्हारी गलती है तुम्ही major portion अपना नहीं कर पा रहा हो तुम्हें तो specific performance हम नहीं देंगे या फिर situation यह है कि portion भले ही वो चोटा है लेकिन तो compensation देने को तयार नहीं unperformed part का तो भी बहुत logical बात है कि इसके साथ तो equity नहीं होनी चाहिए फिर equity उसी के साथ होनी चाहिए जो खुद अपनी तरफ से सही हो तो ऐसे case के लिए सब section 3 कह रहा है कि B तो entitled बिलकुल न बिलीने के लिए बट आगे लिखा है आगे देखी इसके बाद दूसरी party के बात आईगी तो आगे लिखा है जो तयार बैठी अपना obligation करने के लिए दूसरा नहीं कर रहा इसके पास option यह specific performance ले सकती है तो आगे लिखा है, but the court may add the suit of other party, direct the party in default, party in default कौन है, बी, यह हो गया आपका, party in default, default उसने किया है, So, at the suit of other party, direct the party in default to perform specifically so much of his part of the contract as he can perform if the other party, तो A, ऐसे case में भी specific performance ले सकता है, अगर मान लेजिये, B, अपनी incapacity जाहर करता है कि भईया, major portion तो मैं नहीं कर पाऊंगा, मैं सिर्फ यह छोटा सा portion ही कर पाऊंगा, तो यह बंदा तो नहीं मांग सकता, because he is at fault, लेकिन जो दूसरी party ही है, उसके बाद में specific performance करा सकती है, चलो भईये ठीके तुम तो छोटा ही दो, अब्विसी बात है consideration, इसका तो हम पे नहीं करें, लेकिन आप छोटा portion तो हमें चाहिए, हमें तो specific performance चाहिए, भले ही छोटा portion है, हम उसको sacrifice नहीं करेंगे, इस party के पास option ह क्योंकि इसका कोई fault नहीं है, यह है दर other party और यह मांग सकती है specific performance, लेकिन उसके लिए भी क्या conditions है, इसको क्या conditions follow करनी है, इसके उपर क्या obligations होंगे, अगर यह specific performance मांग रही है other party, वो लिखे हैं 1 और 2 में, इसमें देखिए, इन a case falling under clause A, pays or has paid the agreed consideration for the whole of the contract, reduced by the consideration for the part which must be left unperformed, पहले case A की बात कर लेते हैं, अगर A को case A में specific performance मांग नहीं है, case A कौन सा था उपर, जहां एक larger portion perform नहीं हो पा रहा है, सिरफ एक छोटा सा portion perform हो पा रहा है, अगर इसका भी specific performance A मांग रहा है, तो A को consideration देना पड़ेगा, और consideration कौन सा देना पड़ेगा, बहुत अब्विस सी वागते हैं, यह जितना obligation फुल्फिल हो रहा है, इसका amount reduce करके consideration में से 5 लाख रुपे की बात हुई थी, मान लीजिये 1 फिफ्ट पार्ट है, तो अब इसको कितना देना 1 लाग सर्फ, तो A must be ready to pay 1 लाग, उत्ता consideration देने के लिए तैयार हो, तो specific performance आप मांग सकते हैं, उसमें आगे लेखा है फिर, and a case falling under clause B, pays or had paid the consideration for the whole of the contract without any abitement, case B क्या था, तो उपर देखिये case B था, does not admit of compensation in money, कि वो compensation पैसे में हो नहीं पा रहा है, दे नहीं पा रहा है, ऐसे case में आप, फिर भी, मान लीजिये unperformed part इदर पे छोटा ही है, लेकिन उसका वो compensate नहीं कर पा रहा है, आप फिर भी चाह रहे हैं कि नहीं हमें तो specific performance ही चाहिए, other party फिर भी चाह रहे हैं कि नहीं आप तो फिर भी ठीक है, हमको land दिलाइए, तो आपको पूरा consideration ऐसे case में pay करना पड़ेगा, और आपको एक बात ये भी, अभी आगे एक चीज़ और लिखी है, कि आपको जो second बाला है वो मैं आपको performance मांगने आए हैं, वो बंदा पूरा perform नहीं कर पा रहा है, तो आपके रहें जित्ता होरा हुतता ही दे दो हमें, तो फिर इसका मतलब यह है कि आपने बाकी सारे claims को relinquish कर दिया, छोड़ दिया, तब ही आपको हम अभी, क्योंकि बार-बार court के पास यही काम नहीं बचा है बचा है, कि अभी भी आप आगए, आपने बोला चलो ठीके जित्ता होरा दे दो और फिर बात में आप कोई दूसरा claim करने पहुँच गए, इसको prohibit करता है इसका clause 2, वो देखिए जरा, इन इधर case, relinquishes all claims to the performance of the remaining part of the contract and all rights of compensation either for deficiency or for the loss or damage sustained by him through the default of the defendant. आप इस बात को, बाकी कोई भी claim, अगर आप दोनों में से किसी भी case पे जा रहे हैं, चाहे आप A वाला जो पार्ट था उस पे जा रहे हैं, या भी किसी भी case में, other party अगर specific performance मांग रही है, तो उसको ये करना पड़ेगा कि बाकी सारी claim, जो unperformed part है, जो part भी perform नहीं कर पा रहा है, फिर भी हम remaining वाली की specific performance मांग रहे हैं, तो जो unperformed part है, उससे related आगे आप कोई claim नहीं मांगेंगे, इस बात को आपको declare करना पड़ेगा, तभी आप भी specific performance म ये है आपका subsection 3, I hope this is clear, दो conditions है, इसमें एक condition ये जहाँ unperformed part larger है, और छोटे वाले का चाहे compensation हो रहा है और लेकिन larger part unperformed है, और second condition थी जहाँ compensation and money नहीं हो पा रहा है, इन दोनों cases में ये वेक्ति तो मांग भी नहीं सकता specific performance, क्योंकि या तो ये larger portion perform नहीं कर पा रहा है, या पिर जो portion ये perform नहीं कर पा रहा है, उसके बदले में compensation admit नहीं कर रहा है, तो इसके पास तो कोई हकी नहीं है specific performance मांगने का, हाँ, लेकिन other party अगर फिर भी चाहती है, कि नहीं साब वो तो specific enforcement ही करा हुआ, तो आप करा सकते हैं, आपकी कुछ conditions है, जो आपको follow करनी पड़ेगी consideration देना पड़ेगा, और बाकी सारे claims relinquish करने पड़ेंगे, इस शर्त पे आप चाहे तो specific performance ले सकते हैं, इसके बाद subsection 4 देखिए, when a party of a contract which taken by itself, can and ought to be specifically performed, stand on a separate and independent footing from another part of the same contract which cannot or ought not to be specifically performed, the code में direct specific performance of the former part, अब देखिए, subsection 4 बिलकुल अलग है, उसका 2-3 से कोई लेना देना नहीं है, एक subsection था 1, जो मेरा declaration था, 2 ने बताया, दोनों में से कोई भी party ले सकती है specific performance, लेकिन condition यह है, कि जो unperformed part है, वो छोटा होना चाहिए, और compensation admit कर रही हो party, वहाँ दोनों में से कोई भी specific performance ले सकता है, तीसरा वा क्योंकि conditions ऐसी है कि या तो वो larger part perform नहीं कर पा रहा, या जो portion वो perform नहीं कर पा रहा है, उसके बदले में compensation नहीं हो सकता, ऐसी condition है, इसलिए इसको तो specific performance नहीं मिलेगा, but under certain conditions, other party को मिल जाएगा, अब subsection 4 बिलकुल अलग बात कह रहा है, कह रहा है कि जो unperformed part है और जो performed part है, if they can be separated together, उसे impact नहीं होगा rights पे, ऐसे case में separate specific performance मिल जाएगा, अगर मान लिजिए इस land का utilization इतने portion में ही हो सकता है, जो perform हो रहा है, unperformed part separate part है, perform करने वाला part separate है contract में, जैसे होता है ना, दो obligation आपने रखे, मान लिजिए कि भाई, ये जमीन भी मैं दे रहा हूँ, इतना portion आपक और इस जमीन पे मैं आपको कुआ खोद के भी दूँगा, मान लिजिए ये obligation एक विक्ती ने undertake किया है, कि ये जमीन भी दे रहा हूँ, या फिर इस पे एक जोपड़ी बना के दूँगा, और अगर उस peaceful enjoyment of land के लिए जोपड़ी essential नहीं है, तो अगर वो part वो नहीं perform कर रहा ह है, तो ठीक है, उसको हटा कि आप बाकी का तो specific performance दे सकते हैं, चीक, that's the declaration under subsection 4, तो ये है आपका section 12, जो part performance की बात करता है, specific performance, कि कब part में perform करा जा सकता है, I hope this is clear, इसके बाद आईए, part performance के बाद है section 13, and this is also important, pre के लिए बस ये जानना जरूरी है, कि section 13 में किसके right की बात चल रही है, और किन circumstances में, मैं आपको पूरा provision, brief कर देता हूँ, कि ये बात चल क्या रही है section 13 में, section 13 कहता है, rights of purchaser और lessee against person with no title और imperfect title, section 30 basically किसका right है, एक purchaser का ये lessee का, किसी वेक्ति ने property या तो खरी दी है, या किराय पे लिए है, ये उस वेक्ति का अधिकार है, जिसने किराय पे लिए या खरी दी, किसके अगेंस है, ऐसे वेक्ति के अगेंस, जिसने उसे बेची है या किराय पे दी है, क्योंकि जिस वेक्ति ने प्रॉपर्टी बेची है, उसका टाइटल पर्फेक्ट नहीं है, clear टाइटल नहीं है, disputed टाइटल है या टाइटल ही नहीं, जिस वेक्ति ने प्रॉपर्टी ब बात चल रही है, पर्चेसर के या लेसी के, तो देखिए, क्या राइट्स है, उसके, simple है, कोई complicated provision नहीं है, where a person contracts to sell or let certain immovable property having no title or only an imperfect title, the purchaser or lessee subject to other provisions of these chapter has the following rights, purchaser या लेसी के पास ये सारे अधिकार है, पहला A, if the vendor or lesser subsequently to the contract acquired any interest in the property, the purchaser or lessee may compel him to make good the contract out of such interest, अगर माल लीजिए, उस व्यक्ति ने बेची थी जब property, उस समय तो उसके पास title नहीं था, लेकिन subsequently, जब उसने agreement किया था, तब title नहीं था, लेकिन subsequently उसने title acquire कर लिया है, अब property के लिए होगती, entitle ने जिसने बेची थी, तो आप उसको compel कर सकते हैं कि भई अला अब तो तू property दे, क्योंकि जब तूने contract किया था, तब भले तू entitled नहीं था, बट आज की date में अगर तू entitled हो गया, तो उसको compel कर सकता है, property देने के लिए, बी देखिये, बी देखिये, where the concurrence of other persons is necessary for validating the title and they are bound to contract, concur at the present, at the request of the vendor or lesser, the purchaser or lessee may compel him to procure such concurrence and when a conveyance by other person is necessary to validate the title and they are bound to convey at the request of the vendor or lesser, the purchaser or lessee may compel him to procure such conveyance, अब देखिये, ये बात क्या कर रहा है, clause 20 का मैं आपको meaning समझा देता हूँ, अगर मान लेजिए, किसी एक वेक्ति पर title confer तो किया गया है, but it is subject to confirmation by some person, जैसे एक uncle है, उनको अपने पोते को एक घर देना था, entitlement, तो उन्होंने कहा दिया भाईया, जैसे conditional transfer होता है, ये देको भाई, ऐसारे अगर आपको समझना है, थोड़ा बहुत knowledge आपके पास substantive loss का होना चाहिए, जैसे TPA में आपने पढ़ा होने conditional transfer, कि भाईया, इनके कहने पर ही transfer होगी, अगर इनने सहमती ती, और मालनी जैब वो bound है सहमती, भी बात कर रहा है, कि जैसे एक अंकल ने अपने पोते को एक घर, उसको entitle कर दिया, लेकिन उन्होंने एक condition रखी है, कि आपको अपने पापा की permission required होगी, और पापा is bound to give permission, मतलब दादा के जो बेटे हैं, जो उस पोते के पापा हैं, उनकी permission required है, and he is bound to give permission, जब भी पोता आएगा permission मांगने, आपको देनी पड़ेगी, and he'll be absolutely entitled for that, ऐसे पोते ने किसी वेक्ती को वो property बेच दी है, बिना father के concurrence के, बिना उनकी permission लिए, उनसे वो ascent लिए बिना, though father is bound to give that ascent, लेकिन एक precondition थी, कि आपको ascent लेना है, ऐसे में अगर उस पोते ने property बेच दी है, तो जो purchaser है, वो पोते को compel कर सकता है, कि भाई इस title में तेरा defective title है, तोंकि एक condition prerequisite थी, कि तेरे बाबा की permission होनी चाहिए, जब permission लेकिया, ऐसे में purchaser का ये right है, कि वो इस seller को, इस पोते को compel कर सकता है, कि जिस person का concurrence चाहिए था, तेरे title को perfect करने के लिए वो तू कर किया, otherwise मेरा right impact होगा घल को, तो ऐसे में वो purchaser compel कर सकता है, सी देखिये, where the vendor professes to sell unencumbered property, but the property is mortgage for an amount not exceeding the purchase money, and the vendor has in fact only a right to redeem it, the purchaser may compel him to redeem the mortgage, जैसे माल लीजे, एक घर के ओनर ने घर बेचा किसी दूसरे बायर को, और उसने ये बोल के बेचा कि ये घर free from incumbrances है, incumbrances मतलब liability, कि इस घर पे कोई liability नहीं है, कोई loan उन नहीं चल रहा इसका, ये बोल के बेचा है, लेकिन बाद में पता चलता है, कि वो घर तो mortgage है, bank के पास loan लिया हुआ है, और जिसने बेचा है, वो ही उस mortgage को redeem कर सकता है, कहने का मतलब loan पटा के, घर free करा सकता है, तो जो buyer है, वो ऐसे seller को compel कर सकता है, vendor को compel कर सकता है, कि भया तो वो mortgage से free करवा के दे, ये अधिकार उसके पास रहेगा, purchaser के पास, D देखिए, where the vendor or lesser sues for specific performance of the contract, and the suit is dismissed on the ground of his want of title or imperfect title, the defendant has a right to a return of his deposit, if any, with interest thereon to his cost of the suit, and to a lien for such deposit interest and cost on the interest of any of the vendor or lesser in the property, which is the subject matter of the contract, अब देखिए, अब क्या बात चल रही है, मान लीजिए vendor या lesser, जिसने बेचा है, जिसका imperfect title है, वो specific performance माँगने जा रहा court के पास, suit किसने file किया, इस case में, D वाले case में, जिसने बेचा है, अभी तक अपन बात तो उस person की कर रहे हैं, जिसने घर खरीदा है, उसके right की बात कर रहे हैं, अब right की उसी के बात हो रहे हैं, लेकिन suit किसने file किया, vendor ने, माल लेजिए vendor ने एक घर बेज़ दिया, जिसनों उसका खुद title नहीं था, और अब वो agreement कर लिया उसे, और अब वो चाता है कि इस agreement का specific performance हो, वो buyer को compil कर रहा है कि तुम खरीदो, ऐसे case में भी buyer का ये अधिकार है, कि अगर उसने कुछ earnest money, कुछ advance payment अगर vendor को दिया है, तो इसी suit में वो ये relief मान सकता है, उसके लिए अलग से जाने की जरूरत नहीं है, अगर vendor ने specific relief का suit file किया है, तो जो buyer है, वो अपना एक और अधिकार यहां exercise कर सकता है, उसी suit में कि अगर उसने, भाई दे को specific performance तो मिलेगा नहीं, obvious सी बात है vendor को, क्योंकि उसका खुद का title सही नहीं है, वो खुद entitled ली नहीं था बेचने के लिए, तो उसको specific performance तो को उट देगा, लेकिन ऐसे suit में जो defendant बना है, buyer दो defendant है, लेकिन वो अपना claim मांग सकता है, उसने अगर कोई advance पैसा ऐसा दिया है vendor को, तो इसी suit में वो advance deposit वापिस मांग सकता है, यह कहता है section D, इसके बाद subsection 2 देखिए, the provision of subsection 1 shall also apply so far as maybe to contracts for the sale of higher or movable property, तो जो अब भी पूरी section 13 में अपन ने बात करी है, subsection 2 इस बात को declare करता है कि यह movable पे भी apply होगा, तो section 13 दोनों पे apply होता है movable as well as immovable property, that section 13, इसके बाद आईए ज़रा 14 पे, अब 14 specifically deal करेगा specific performance का, specifically enforceable contracts के बारे में, तो देखिए उसके उपर एक subbedding लिखी है, contracts which cannot be specifically enforced, वो कौन से contract है, जो जिनका specific performance नहीं मिलेगा, this provision is very very important, सीधे सीधे section का भी question आता है, और उन contracts के बारे में भी पूछा जाता है, जिनका specific performance नहीं मिलेगा, so section 14 का जिक्र हमने section 10 में भी किया था, क्योंकि section 10 जहाँ आप specific performance मांग सकते हैं, और court bound है, court की duty है कि specific performance देना ही है, that provision is also subject to section 14, section 14 के हिसाब से approved होना चाहिए, तब ही court bound होगा, अगर section 14 में वो fall कर रहा है case, ऐसे case में court bound नहीं है specific performance देने के लिए, तो चलिए 14 की वो condition देखते हैं, वो contracts कौन से हैं basically यह बताया है 14 है, कौन से वो contract हैं जो specifically enforced नहीं हो सकते, so the following contracts cannot be specifically enforced, namely, A में लिखा है where a party to the contract has obtained, substituted performance of contract in accordance with the provisions of section 20, जहां पे भी party ने substituted performance ले ली है under section 20, वहां पे court specific performance नहीं देगा, अब मैं आपको brief कर दूँ ज़रा section 20, आप बेरिट में निकाल लेजे, read out मैं पूरा नहीं कर रहा हूं, लंबा चोड़ा provision है, मैं आपको उसका crux पूरा बता दे रहा हूं, आप एक बार बाद में उसको read कर लेजेगा, क्योंकि 20 से भी question आते हैं, और ये जो section 20 है, ये पूरा का पूरा amend हुआ है, 2018 के amendment से, और ये आ गया है अभी जो present section 20 है, substituted performance of contract, इसका मैं आपको crux बता देता हूं, क्या होता है substituted performance में, जैसे मान लेजे, करने का, जैसे मान लेजे, मैंने एक व्यक्ति के साथ contract किया, कि वो मेरी building में आके whitewash करेगा, या करवाएगा, उसको contract दिया था, whitewash कराने का, वो व्यक्ति whitewash नहीं करा पाता, अपना obligation fulfill नहीं करता है, ऐसे cases में section 20 मुझे option देता है, substituted performance, substituted performance का option मतलब, मैं या तो खुद अपनी agency से वो काम करवा लूँ, या कोई दूसरे third party से वो obligation fulfill करवा लूँ, क्योंकि जिसके साथ मैंने contract किया था, वो fulfill नहीं कर रहा है, तो मैं किसी third person से, किसी दूसरे से करवा लूँ, या खुद के effort से कर लूँ, और उसके बदले, जितना मेरा खर्चा हुआ उस performance को करने में, वो सारा किस से claim करूँगा, जिसके साथ मैंने contract किया था, क्योंकि भाई, liable तो वो ही था ना, ये काम करने के लिए, तो इसको कहते हैं, substituted performance, इसकी कुछ prerequisites हैं, सेक्शन 20 अब एक बार आब रीड करेंगे, समझ जाएंगे, notice notice देना होता है, वो सब प्री के question है important, लेकिन उनमें कोई technicalities नहीं है, simple procedure है, that's it, substituted performance का मतलब समझ गए, जिसको obligation फुल्फिल करना था, उसने नहीं किया, तो या तो मैंने खुद कर लिया, खुद अपने किसी से करवा लिया, या किसी third agency से मैंने वो obligation फुल्फिल करा लिया, और उसमें जो मेरा खर्चा हुआ, वो मैं किस से claim करूँआ, उस वक्ती से जिसके साथ मैंने contract किया था, यह है substituted performance of contract, इसके कुछ conditions हैं, बहुत important हैं, इसलिए section 20 आप readout जरूर कर लेना बाद में जाके, लेकिन जैसा मैंने कहा, कोई technicalities नहीं है इसके अलावा, तो अगर आपने substituted performance करवा लिया है, बहुत अब्वेस सी बात है, section 14 का clause एक है रहा है, कि अगर मैंने substituted performance करा लिया, तो अब specific performance कराने का मतलब भी नहीं है, मैं अब disentitle हो किया, ऐसे contract को अब specifically performance कराने की जरूरत नहीं है, कि मैंने third agency से वो काम करा लिया, तो जो defendant था, जिसको मैंने obligation दिया था, उससे दोबारा कराने की जरूरत नहीं है, तो ऐसे contracts specifically enforced नहीं होंगे, जहां substituted performance obtained कर ली गई है, इसके बाद भी देखिए, अगर मान लेजिए कोई continuous duty है, जो regular basis पे होनी है, और court उसको supervise नहीं कर सकता, बाइट ऐसे कोई एक चीज है, कि यहां whitewash करनी है, एक बार का काम है, तो court उसके लिए direction देगा, और insure करेगा कि वो हो, लेकिन गोई continuous duty है, मैंने किसी वेक्ति के साथ contract किया है, कि वो रोज आके घर में सफाई करेगा, या महले की रोज सफाई करने का contract ने की agency को दी, आब वो regular continuous duty है, रोज सुबह आके साफ करना है, अब ये court बैठके तो insure नहीं करेगा इस तरीके की continuous duty, तो ऐसे cases में specific performance नहीं दिया जाता, देखिए, damage, compensation वो सब मिल लाएगा, अपन बात कर रहे हैं कि कौन से वो contracts हैं, जिनमें specific performance नहीं मिलेगा, तो specific performance ये specifically enforce नहीं कराए जाएंगे, क्योंकि court इतना free नहीं बैठा है, कि वो ensure करें कि वो continuous duty fulfill हो, एक बार का काम है तो court करवा सकता है, continuous duty को fulfill वो नहीं करा सकता, see देखिए, a court which is so dependent on the personal qualifications of the parties, that the court cannot enforce specific performance of its material terms, see बहुत important है, जहां भी जो obligation है, वो किसी वेक्ती की personal qualifications पे based है, जैसे गाना गाना, डान्स करना, पढ़ाना, यह सब personal qualification पे based obligation है, इनका specific performance court नहीं दिलाएगा, अगर मैंने आपके साथ contract किया है, कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और आप मुझे पैसे देंगे, मैं बाद मों उस contract का अगर breach करता हूँ, तो आप court से मेरे again specific performance उप्टेन नहीं कर सकते, court मुझे compel करेगा ही नहीं कि आप पढ़ाऊ, हाँ compensation ज़रूर आप ले सकते हैं, कोई दूसरी remedy आप ले सकते हैं, लेकिन यह contract specifically enforced नहीं होगा, कारण क्या है, बहुत simple, क्योंकि अभी जो specific relief act, या CPC की class जो मैंने ली है, या CPC, CRPC जो अभी प्रीमियर होने वाला है, वो सब मैंने एक्छा से पढ़ाया है, तभी मेरा best मैं दे पा रहा हूँ, अगर मुझे compel किया जाएगा वो काम करने के लिए, और court के पास इसका कोई measure नहीं होगा, जो मैं specific relief act पढ़ा रहा हूँ, पहले दस बार आप पढ़ चुक्या होँगे, CPC जो मैंने आपको पढ़ाया, आप दस बार और भी पढ़ चुक्या होँगे, किसी और ने पढ़ाया, उन्होंने भी पढ़ाया, ये painting मैं भी बना सकता हूँ, इसा थोड़ी मैं painting नहीं कर सकता हूँ, लेकिन एक painter जो painting बनाएगा, और मैं जो painting बनाऊँगा, दोनों में difference है, इसलिए ऐसे obligation जो personal, क्योंकि अगर मुझे आप कम्पिल करेंगे, तो भी मैं पढ़ा दूँगा, लेकिन फिर ऐसा नहीं पढ़ाँगा, और पढ़ा मैं तब भी दूँगा, obligation फुल्फिल हो जाएगा, लेकिन उसमें वो quality नहीं आई, इसलिए personal qualification या skill पर बेस, जितने contract होते हैं, जो obligations होते हैं, उनका specific performance quote कभी नहीं देता है, और I hope you got the logic as well, क्यों नहीं होता ऐसा, तो कि artistic काम जो है, या personal qualification पर बेस जो है, वो compel करके आप नहीं करा सकते, इसके बाद आखरी है, a contract which is in its nature determinable, determinable मतलब cancelable, जो अपने आप में, आगर माली जी हो contract ऐसा है, जिसे cancel किया जा सकता है, एक party cancel कर सकती है, तो उसका specific performance, determinable मतलब जो cancel out हो सकता है, जैसे माली जी avoidable contract है, तो ऐसे जो अपने आप में determinable है, खतम होने वाले contracts है, उनका specific performance obviously court नहीं देगा, क्योंकि party के पास option उसे cancel करनेगा, तो फिर क्यों specific performance मिलेगी, तो यह चार conditions है, A, B, C, D, बहुत important है, प्री में आपको इन clauses से भी, इनके concept से भी question आते हैं, कि कौन से वो contract है, जो बिलकुल clear प्री का question होता है, which of the following contract may be specifically enforced, या फिर which of the following may not be enforced, दोनों बातें आपको समझ में आनी चाहिए, तब ही आप answer कर पाएंगे, और section number तो बहुत जादा important है ही, इसके बाद देखिए 14A, ये भी amendment से आया है, बहुत important है, power of court to engage expert, इसको मैं read out पूरा नहीं कर रहा हूं, क्योंकि कोई technicality नहीं है, बस ये दिया गया है कि कोई ऐसा, अगर माली जीए court के सामने, ऐसा matter आता है, कोई ऐसा contract है, जिसकी performance ensure कराने के लिए, court को किसी expert की जरूरत है, तो वो उस expert को engage करेंगे, और उसको पैसा मिलेगा, remunerated होगा, party जो करवा रही है काम, वो उसको remunerated generally करती है, पैसा उससे वसूला जाएगा, बस ये ध्यान रखिएगा, कि 14A section number, कि expert को engage करने का, अधिकार court के पास 14A में है, और उस expert के power क्या है, वो सब यहाँ, subsection 1 से लेके 4 तक में mention किया है, कि वो fees के लिए entitled होगा, वो किसी भी व्यक्ति को बुला सकता है, या उनसे document वगेरा produce करा सकता है, ये सारे power है, बस एक बार read करिएगा, कोई ऐसी technical concept नहीं है, basic basic requirements है, you will understand that, लेकिन provision important है, section number से question आता है, इसके बाद आईए अगले subhead पे, persons for or against whom contracts may be specifically enforced, ऐसे लोग जिनके against specific performance हो सकता है, persons for or against whom contracts may be specifically enforced, वो लोग जिनके लिए specific performance दिया जा सकता है, और जिनके against specific performance दिया जा सकता है, कहने का मतलब कौन हैं वो लोग जो specific performance claim कर सकते हैं, या फिर कौन हैं वो लोग जिनके against specific performance दिया जा सकता है, तो obviously बात है party के against तो दिया ही जाएगा, लेकिन कुछ circumstances ऐसी होती हैं, जिसमें party के अलावा भी किसी दूसरे person के अगेंस भी आप specific performance मांग सकते हो वो कौन सी conditions है ज़रा एक बार नजर डालते हैं उन conditions पे तो यहां लिखा है who में obtained specific performance except as otherwise provided by this chapter the specific performance of a contract may be obtained by कौन obtain कर सकता है सबसे पहले any party there too दोनों में से कोई भी party specific performance मांग सकती है obligation का contract हुआ है और B के बीच में दोनों में से कोई भी obligation का specific performance मांग सकता है जो party obligation perform नहीं कर रही है उसके against दूसरी party specific performance मांग लेगी यह तो बड़ी understood सी बात है लेकिन इसके जो बाकी के clauses है वो उन conditions को इस section 15 के माध्यम से मैं आपको multiple जो चीजें यहां लिखी हैं वो समझा दे रहा हूं क्योंकि य देखा है तो एक बार में समझाते रहा हूं उसके बाद वो वाले provisions आप खुद रीड करके समझ जाएंगे देखिए सबसे पहले तो party भी जिसने contract किया उसके against आप enforce करा ही पाएंगे फिर बी में देखिए the representative and interest or the principle of any party there to representative and interest मतलाब उनके legal representative भाई जनरली legal representative entitled होता है obligation fulfill करने के लिए भी या हक मांगने के लिए भी तो deceased person है कोई person in interest है उसका वो भी मांग सकता है तो expressly उस बात को declare किया गया है B में कि कोई ऐसा वेक्ती जो representative and interest हो या principal agent ने कुछ किया है उसके बहाफ पर principal मांग सकता है या principal को compel किया जा सकता है on behalf of the agent specific performance करन के लिए contract भले agent ने किया हो लेकिन contract जब agent करता है तो किसके बहाफ पर principal के बहाफ पर तो principal से मांगा जा सकता है C देखिए where the contract is a settlement on marriage or a compromise of doubtful rights between members of the same family any person beneficially entitled there under तो देखिए भाई कौन मांग सकता है इसकी अपन बात कर रहे हैं जो पहली line में मैंने पढ़ा था 15 में specific performance of a contract may be obtained by तो ऐसा विकती भी मांग सकता है जो beneficiary हो family settlement के contracts में इसको आप समझ लीजिए जरा क्योंकि भाई 15 से question भी आएगा और इसके clauses एक बार आपने समझ लीजिए तो जैसा मैंने कहा 19 automatically आप समझ जाएंगे कि किनके against specific performance मा नहीं जा सकती है तो देखिए आप शायद आपने priority of contract का concept Indian contract act में पढ़ा है priority of contract का मतलब होता है सिर्फ party ही suit file कर सकती है in respect of a contract लेकिन priority of contract के भी कुछ exception आपने पढ़े होंगे और उन exception में ही family settlement भी आता है एक case था बहुत important जिसके facts ये example मैं आपको बता दूँ कि एक बार एक contract होता है A और B के बीच में और contract ये होता है कि भईया अगर A अपनी daughter D की शादी B के son S से करवा देगा तो B जो है वो इसको एक monthly maintenance provide करेगा monthly maintenance B जो है daughter को देगा अगर contracting party कौन है contracting party इधर पे A है और B है contract इन दोनों के बीच में हुआ है कि शादी करवाएंगे ए अपनी daughter की शादी B के son S से कराएगा बदले में B ने agree किया है कि मैं monthly maintenance दूँगा daughter को contract होने के बाद A की मृत्ती हो जाती है A मर जाता है और B जो है ये खर्चा देने से मना कर देता है daughter को ऐसे case में Indian contract may be as an exception to the rule of privity of contract आपने पढ़ा होगा कि being the beneficiary इस contract की beneficiary कौन थी maintenance मिलना किसको था इसको daughter को तो she was the beneficiary of this settlement of marriage और family settlement की beneficiary थी ये daughter so ये daughter suit file भी कर सकती है और specific performance भी मांग सकती है इस बात का declaration है C में कि जो beneficiary है out of a marriage settlement वो benefit भले पार्टी ना कर पाए लेकिन beneficiary भी specific भले ही daughter party नहीं है लेकिन being the beneficiary वो बिलकुल claim कर लेगी specific performance इसके बाद देखिए D where the contract has been entered into by a tenant for life in due exercise of a power the reminder men अब देखिए C में D में और sorry D E और F में आप देखेंगे कुछ terms reminder men reversioner इनका में एक brief example आपको दे दूँ जिससे आपको आगे कभी confusion नहीं होगा जैसे जो कि इसमें clearly दिया है न जो reminder men की जो बात चल रही है tenancy for life उसके थु मैं आपको समझा देता हूं कि किन लोगों की बात चल रही है tenant for life का मतलब है जिंदगी भर के लिए किरायदार जैसे मान लीजिए भाई कि A का एक घर है यह मैंने आपसे कहा ना इसारे पढ़ने के लिए थोड़ा बहुत आपको सब्स्टांटिव लॉग का ग्यान होना चाहिए जिसे फैमिली लॉग में यह सब टर्म यूज होते है रिमाइंडर में और रिवर्जन यह सारे चीज़े उन सब्स्टांटिव अभ्य spaghetti कि जब तक भी जिंदा रहए गा तब तक किराय पे वह यही रहेगा तब तक वह किरायदार रहेगा अब ऐसे केस में है तो वह टिनंट टो क्या bk mrneke बाद एक बात बताईए क्या bk mornayके बाद यसके यह खर इसके लर को मिलेगा legal representative को मिलेगा क्या dancer is no because he's the he was a tenant यह तो इंटाइटिल नहीं होगा ना बाई बिकाज वजब तक जिन्दा तब तक तू रहा इस घर में लेकिन मरने के बाद इस घर की जो पशेशन है वो इसके लर के पास तो नहीं जाएगी जाएगी किसके बास इसके लर के पास इसके लीगल रप्रेजेंटेटर या अगर इसने पहले से कोई specific व्यक्ति identify कर दिया, specify कर दिया कि तू जब तक जिन्दा है तू tenant for life है और इसके बाद जो यह property जाएगी जो इसकी possession के लिए हगदार होगा वो होगा X तो यह जो X है ना या इसका जो लीगल रप्रेजेंटेटिव है ना यह विक्ति है वो reminder man, tenant for life in due exercise of a power the reminder man, ऐसे case में जो reminder man है जिसके पास ultimately property जानी है वो भी claim कर सकता specific performance, logic same है जो beneficiary वाले में था क्योंकि भाई ultimate beneficiary वो है इसलिए उसको अधिकार दिया है specific performance लेने का अगर इस property से related कोई भी contract होता है इस property से related तो X के पास भी अधिकार है specific performance लेने का because he is the ultimate beneficiary और ऐसा ही होता है रिवर्जनर भी कि सब कुछ होने के बाद आखरी में property किसके पास आना है जैसे आपने TPA में पढ़ा होगा transfer to unborn वहाँ पे life interest create किया जाता है यह आपने पढ़ा है life interest का मतलब भया तू जब तक जिन्दा है तब तक तू इस property की देखरेक करेगा ultimately यह property तो उस unborn के पास जान लेकिन ultimate beneficiary कौन है minor तो he is also entitled to obtain specific performance यह basically conclusion है D E और F तीनों में क्योंकि वो अलग-अलग substantive law के टर्म से इसलिए अलग-अलग लिखा गया है हर चीज़ को include करने के लिए meaning या concept सब में यह है कि जो ultimate beneficiary है end वाला वो specific performance कर सकता है इसके बाद F A देखिए यह amendment से add हुआ है बहुत important है when a limited liability partnership has entered into a contract and subsequently becomes amalgamated with another limited liability partnership the new limited liability partnership which arises out of the amalgamation लेखिये भाई एक limited liability partnership दूसरी limited liability partnership में बदल गई जैसे मान लीजिये A और B ने मिलके एक LLP खोली limited liability partnership बनाई इस partnership का नाम था XYZ limited LLP बनाई इन्होंने किस नाम से XYZ LLP है इनकी ये दो partners है ये जो LLP है XYZ ये जाके बाद में मर्ज हो जाती है एक दूसरी LLP से that is ABC एक LLP क्या है ABC ये amalgamate हो जाती है मान लीजिये पहले इस XYZ LLP ने एक contract कर लिया किसी के साथ किस के साथ कर लिया इन्होंने contract let's say कर लिया P के साथ XYZ LLP ने P के साथ एक contract किया contract करने के बाद ये amalgamate हो गई मिल गई किस के साथ ABC के साथ आजकल आपने देखा है एक coaching institute बड़े tech company मिल जाता है that is amalgamation वह हो रहा है इदर LLP का कि ये एक entity थी वो जाके मर्ज हो गई दूसरे में तो इसने जो contract किये हैं उनका specific performance अब ये वाली LLP मांग सकती है बहुत obvious और logical बात है और ये है ना इसमें मेरे ख्याल से कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपके समझ नहीं आ रही है क्योंकि भाई या contract XYZ ने किया है अब वो इस company का ये इस एलल पी का बिसिकली इस इस एलल पी का पार्ट है तो अब contract को specific performance कराने का अधिकार इनके पास आगया that's what it says इसके बात देखिये जी वन अ अ कंपनी इस entered into a contract and subsequently becomes amalgamated with another company same company पर भी apply होगा XYZ एक कंपनी ती इसने contract किया जाके मिल गई ABC company के साथ अब ABC के पास अधिकार आजाएगा इस contract को specifically enforce कराने का एच when the promoter of a company have before its incorporation entered into a contract for the purposes of the company and such contract is warranted by the terms of the incorporation the company देखिये क्या होता है promoter start करते हैं आपको company अगर थोड़ा concept पता है promoter company start करते हैं company बनने के पहले कुछ activities करते हैं है ना जिसे धिरु भाई अम्बानी promoter थे reliance के तो start करने के पहले की जो procedure होता है एक व्यक्ति कर रहा है उसको उसने कुछ contracts करे being a promoter उसके बाद वो company बन गई जब company form हो गई तो promoter ने जितने contract करे हैं उन सबका specific performance अब वो company ले सकती है basic बात ही है कि सब कुछ उनके behalf पर हो रहा था चाया वो LLP हो चाया company हो चाया वो beneficiary हो इसलिए उनको अधिकार दिया है specific performance obtain करने का under section 15 I hope सारे के सारे clause A से लेके H तक आपके समझ में आ गए हैं ठीक तो यह है आपका section 15 जो बात करता है कि कौन specific performance obtain कर सकता है तो it is not just the party party के अलावा reminder man, reversioner, एक company दूसरे में मिल गई तो जहां जाके वो मिली है वो company एक LLP दूसरे LLP में मिल गई जहां जाके मिली वो LLP यह सारे लोग specific performance कर सकते हैं इसके बाद section 16 है जो बात करता है personal bars to relief की देखिए personal bars to relief का मतलब कौन वो लोग है जिनको बार किया गया है कि आप specific relief नहीं ले पाएंगे सो देखिए specific performance of a contract cannot be enforced in favor of a person कौन specific performance नहीं मांग सकता सबसे पहले में लिखा है who has obtained substituted performance of contract intersection 20 ऐसा विक्ति जिसने substituted performance obtained कर लिया है अभी मैंने आपको बता है जब आपने substituted performance obtained कर लिया तो आप आके specific performance नहीं मांग सकते भी मैं लिखा है who has become incapable of performing or violates any essential term of the contract that on his part remains to be unperformed or acts in fraud of the contract or willfully acts at variance with or in subversion of the relation intended to be established by the contract कोई ऐसा वेक्ति जो खुद अपना obligation fulfill नहीं कर पा रहा आपने contract किया है अगर किसी वेक्ति के साथ एक obligation उसने लिया एक obligation आपने लिया आप अपना obligation खुद perform करने के लिए capable नहीं है नहीं कर पा रहा है तो आप जाके specific performance नहीं मांग सकते है बहुत simple सी logical बात है इसके बात सी है who fails to prove that he has performed or has always been ready and willing to perform the essential term of the contract which are to be performed by him other than terms the performance of which has been prevented or waived by the defendant ऐसा विक्ति जो कोट में ये प्रूफ ना कर पाए कि मैं perform करने के लिए तैयार हूं या मैं perform करने की capacity में हूँ जो ये विक्ति प्रूफ ना कर पाए court में वो भी entitled नहीं है specific performance obtain करने का देखि ये भी कह रहा है ऐसा विक्ति जो incapable हो गया है जो कर ही नहीं सकता incompetent हो गया है obligation fulfill करने के लिए और C बात कर रहा है ऐसे विक्ति कि जो court में ये proof नहीं कर पा रहा है कि I'm ready या मैं कर सकता हूं या मैं कर लूँगा अगर आप court में प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं कि अब देखिए क्लॉस C की बात चल रही है कि आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा कि आपको पैसे देना है उस contract में तो आपको देना ही पड़ेगा पहले आपको बस ये show करना पड़ेगा कि हसाब में देने को तैयार हूंगा आपको अपनी रेडिनेस श्रो करनी है उसके लिए जरूरी नहीं कि आप पैसे देहीं दे दूसरी पार्टी को या court में जमा करेंगे तो ही हम मानेंगे आपको अपनी रेडिनेस प्रूफ करनी है और इनकॉंपेटेंसी प्रूफ करनी है पैसा देना इदर पर जरूरी नहीं है इसके बाद देखिए सक्शन 17 बात करता है इसके बाद देखिए सक्शन 17 बात करता है जिसने कंट्र्यक्ट करने का या property किराय पे देने का लेकिन उसका खुद का टाइटल ही नहीं है आप कुछे जाने के फिर भी एक कर लेते हैं समझ आप लीजी at least a contract to sell or let any immovable property cannot be specifically in favor of a vendor or lesser ऐसे vendor यह lesser के favor में कभी specific performance नहीं मिलेगा जो कि who knowing not to have any title to the property has contract to sell or let the property जो जानता था इस बात को कि मेरा कोई title नहीं है फिर भी तुमने बेच दी है तो मैं पता था तुम एंटाइटल नहीं उस प्रॉपर्टी के लिए भी तुमने किराय पर दे दी किसी को आतरंगी लोग उतने इस टाइप के प्रॉपर्टी डीलर है उन्हें पता ही नहीं किसकी प्रॉपर्टी किराय पर रख देते हैं मंत तो ऐसा व्यक्ति आगर उसने अगरिमेंट कर लिया है तो वो स्प्रॉपर्फर्मेंस नहीं मांग पाएगा क्योंकि वो खुद प्रॉपर्टी के लिए इंटाइटल नहीं है यह बात जानता था जानते हुए उसने अगरिमेंट किया बी कहता है इसमिस नहीं जानता हैं मेरे वो खुद डिया जब प्रॉपर्टी अच्चुलि टानता है यह तो agreement है, agreement to sell अलग होता है, और sell अलग होता है, agreement मतलब की मैं बेचूंगा, जब actually performance आना था, जब actually मुझे हखर hand over करना था, तब पता चलता है कि मेरा थो title, तब तो रेजिस्ट्री करने गाए, तो चार लोग और खड़े होगा, objection रेज्ट कर दिया हुने, कि ये बंदे का तो घर ही नहीं बेच के सरा है, ऐसे situation में जब performance हो रही है, उस समय पे अगर मैं इस position में नहीं हूँ, कि मैं एक reasonable doubt के बिना एक perfect title सामने वाले को, purchaser को दे पाऊँ, अगर मैं इस position में नहीं हूँ, तो मैं contract को specific perform नहीं करा पाऊँगा, मैं specific performance नहीं मांग पाऊँगा, दो cases में, जब पहले से ही मेरे को पता था, कि मैं entitle नहीं हूँ, दूसरा case जहां पहले से नहीं पता था, लेकिन जब perform करना है, तब मैं इस capacity में नहीं हूँ, कि मैं free title transfer कर पाऊँ, तो obvious सी बात है, क्योंकि मैं खुद at fault हूँ, मैं specific performance नहीं मांग सकता, specific relief equity पे बेस्ट है, और देखिए, subsection 2, 17 का कहता है, कि यह सारा provision movable पे भी applicable होगा, जैसे अपनने उपर immovable की बात की, movable पे भी applicable होगा, 18 देखिए, non enforcement except with variation, अब यहाँ पे जो 18 है, उपर का part पढ़ते हैं, फिर मैं आपको एक overview दे देता हूँ, where a plaintiff seeks specific performance of a contract in writing to which the defendant accepts a variation, देखिए भाई, एक plaintiff है, P, P जाता है court के पास, क्या करने जा रहा है, specific performance मागने जा रहा है, किस चीज़ की, एक contract, क्यारा साब, मेरा एक contract है, किस के साथ है contract, D के साथ, defendant, D के साथ मेरा contract है, और D अपना obligation fulfill नहीं कर रहा है, इसलिए आप मुझे specific performance दिलाईए, क्योंकि वो तो अपना obligation fulfill नहीं कर रहा है तो आप मुझे specific performance दिलाईए, जब यह suit file करता है specific performance का, D यहाँ पे, जो defendant है, वो एक variation setup करता है, क्या setup करता है, variation, variation का मतलब, वो कहरा साथ, कि contract में जो चीज़ लिखी हुई है, वो actual बात नहीं थी, मान लेजे एक return contract, कि जो term यह बता रहा है, यह जो term लिखा है, वो actual बात नहीं थी, actual बात तो कुछ और ही थी, और जब कुछ और बात थी, तो ठीक है, मैं ready तो हूँ, defendant के रहा है, मैं specific performance दूँगा, लेकिन साथ, जो actual contract है, उसका दूँगा न, actual कुछ और है, मैंने आपको पहले भी का था, ज कोई करना है, जो actual intention है, तो यह similar situation है, 18, D का कहना है, कि साथ, जो लिखा हुआ, वो सच नहीं है, सच कुछ और है, बात तो यह होई थी, तो ऐसे case में court की responsibility है, कि वो P को specific performance देंगे तो, लेकिन with that variation, अगर defendant ने proof तो करना पड़ेगा, यह तो विलकुल understood बात है, कि defendant को proof करना प बात हुई थी, ऐसे case में, plaintiff को जो specific performance मिलेगा, वो इस variation के साथ ही मिलेगा, यह कहता है, section 18, अब देखिये provision, where a plaintiff's specific performance of a contract in writing, contract कैसा है, in writing, जो मैं आपको बताया, to which the defendant sets up, सब सब variation, defendant क्या कर रहा है, variation setup कर रहा है, वो उसमें कुछ changes बता रहा है, the plaintiff cannot obtain the performance sort, except with the variation, so set up, plaintiff को specific performance तब तक नहीं मिलेगी, जब तक वो variation को मानना ले, in the following cases, namely, यह condition से उसकी a, whereby fraud, mistake of fact, or misrepresentation, the written contract of which performance is sought, is in its term or effect different from what the parties agreed to, or does not contain all the terms agreed to between the parties on the basis of which the defendant entered into contract, अगर defendant ये प्रूफ कर देता है, कि साब इसने बोला कुछ और था, और sign किसी और चीज़ पर करवा ली, और ये कैसे किया है, misrepresentation से किया है, fraud से किया है, under mistake किया है, तो defendant के पास अधिकार है कि और, जैसे मालीज, आपके और मेरे बीच में contract हुआ, कि मैं आपको जुडिशर पढ़ा हुआ, और contract जो written है, उसमें लिखा है कि fees लूँगा, मैं आपसे 80,000 रुपे, और जबकि बात ये हुई थी, हाँ, मेरे और आपकी, कि मैं 50,000 में पढ़ा हुआ आपको, लेकिन document में by fraud मैंने 80 लिखा, आपको कुछ भी गड़े दिया, कि यार ये तो इसके लिखा, उसके लिए और आपके sign करा लिए, execute कर लिया, अगर आप court के, और फिर मैं जाता हूँ specific performance मांगने, तो court के सामने, अगर आप ये proof कर देते हैं, being the defendant की साब, ये actual intention reflect नहीं हो रहा instrument में, इन्होंने by fraud या by mistake, मुझसे दूसरी चीज़ पर agree कराया, बड़ actual बात ये हुई थी, अगर आप ये proof कर देते हैं, variation, तो specific performance मुझे मिलेगा, बट कैसे मिलेगा, along with the variation, उस variation के हिसाब से, भी देखिए, where the object of the parties was to produce a certain legal result, which the contract as framed is not calculated to produce, या तो fraud से obtain किया है, या माल लेजिए, कोई fraud fraud exercise नहीं किया था, लेकिन हमारा जो एक legal result हम produce करना चा रहे थे, इससे वो result produce नही हो रहा है, इससे कुछ और ही हो रहा है, जैसे माल लीजिए, A और B के बीच contract हुआ, और जो intention था A और B के बीच, वो ये था कि A अपना घर, B को किराए पे दे रहा है, and it is a tenancy for life, अभी जो पनने पहले पढ़ागी, जिन्दकी भर भाईया, तु किराए पे रहेगा इस बर म लेकिन जो document draft हुआ, ना A की गलती ना B की, लेकिन जो document draft हुआ, उसमें ये reflect हो रहा है उस written instrument में, कि ये घर B को transfer हो रहा है, जबकि intention उनका क्या था, tenant for life बनाने का, लेकिन document में क्या reflect हो रहा है, कि ये घर transfer हो गया, ऐसे case में भी defendant जो है, वो variation देगा, कि साब भी ये variation है, और उस variation के साथ से specific performance होगा, माल लेजिए, जो tenant था, tenant for life, वो कहता है, नहीं साब specific, sorry, जो plaintiff है, वो है tenant for life, और वो कहता है, कि साब आप तो specific performance करा, ये लिखा हुआ है, कि ये घर अब मेरा हो गया, तो यहाँ पे जो defendant है, जिसका घर था A, वो ये variation setup करेगा, कि साब बात transfer करन की नहीं हुई थी, हमारा intention tenant for life बनाने का था, ये हमारा real intention था, तो अब जो specific performance मिलेगा, वो with this variation मिलेगा, इसके बाद देखिए, see where the parties have subsequently to the execution of the contract, varied its term, पहले कुछ और written contract में उन्होंने कुछ और किया है, लेकिन subsequent agreement उन्होंने किया, जिसमें उन्होंने कुछ और term agree कर लिए, change क कर दिये, लेकिन वो written instrument तो अभी भी है, और उसमें तो वो ही लिखा है, जो पहले का लिखा है, बाद में उन्होंने agree कुछ और कर लिया है, तो ऐसे case में भी अगर एक विक्ति उस पुराने वाले पहले जो उन्होंने contract किया है, उस document के basis पे specific performance मांगने जाएगा, और other party अग जो document execute हुआ है, उसमें तो ये लेका है, लेकिन बाद में हमने इस बात के agree किया था, ये बात proof करेगा with evidence वो, कि हमने agree करा था, terms हमने change करे थे, तो आप change term के साब से specific performance मिलेगी, but the question is कि proof करना पड़ेगा, अच्छा इस से related provision ना Indian Evidence Act में भी है, कि एक return contract है, और बाद में अग प्रूफ कर पाएंगे, कब नहीं कर पाएंगे, ये इंडियन Evidence Act में अलग से दिया है, section 91, 92 ये सब पढ़ेंगे, आप तो समझ मैंगा evidence का भी पूरा complete, एक वीडियो में पूरा evidence का भी इसी crash course में प्रीमियर होगा, सुबह 8 बज़े, वो देख लेना तो ये थोड़ा और स पढ़ाँगा, बाद में हमने verbally separate agreement करा, उसमें मैंने ये कह दिया कि चलो ठीक है, तुम में 20,000 का discount देंगे, 60 दे देना तुम, लेकिन document में तो 80 लिखा है, और मैं जा कि specific performance मांग रहा हूं, 80,000 का तो being the defendant, आप वो variation setup करेंगे, प्रूफ करेंगे, तो फिर court मुझे specific performance देगा, but along with the variation, ठीक, तो ये है आपका section 18, इसके बाद 19 देखिए, relief against parties and persons claiming under them by subsequent title, ये उसी की तरह है, जो अभी 15 पढ़ा, देखिए, except as otherwise provided by this chapter, specific performance of a contract, may be enforced against, और 15 में क्या था, कौन enforce करा सकता है, 19 बात करता है, किसके against enforce हो सकता है, पूरा बाकी सब कुछ same है, party के against, reminder men के against, reversioner के against, सब वो ही है, LLP जो merge होके दूसरी बन गई, ये company जो merge होके दूसरी बन गई, सब से, चिक, तो इसको एक बार आप redoubt करेगा, same है, 15 की तरह, कोई नई बात नहीं है, इस के बाद, substituted performance अपनने already कर लिया है, फिर है 20A, ये भी कोई technical provision नहीं है, फिर भी मैं आपको इसका ब्रीफ बता देता हूँ, readout आप कर लेना, 20A है special provisions for contract relating to infrastructure project, अब देखिए, 2018 के amendment के बाद, क्या हुआ है कि जो infra से related, infrastructure से related, जो projects है, उनको थोड़ा सा specific विटेज दिया गया है, उनको थोड़ा सा privilege दिया गया, उनके against injunctions नहीं लगेंगे, जो infrastructure projects है, कौन से project infrastructure माने जाएंगे, ये SRA के end में schedule में list दी है, वो सब के सब इस category में आएंगे और उनके against injunctions नहीं मिलेगा, that's what 20A says, 20 देखिए जरा, no injunctions shall be granted by a court in a suit under this act, involving a contract relating to an infrastructure project specified in the schedule where granting injunctions would cause impediment or delay in the progress or completion of such infrastructure project, कोई भी infrastructure project में अगर injunctions, court को लगता है कि injunctions देने से, ये infrastructure project delay हो जाएगा, इसमें समय लग जाएगा, क्योंकि लोग injunctions लगाते थे और projects delay होते थे, तो एक immunity provide करी है, infra projects को उन cases में injunctions नहीं मिलेगा, क्योंकि देश का विकास बहुत जरूरी है, आप सब जानते हैं, 2014 के बाद से निरंत अर्धिस का विकास हो रहा है, और इसी सिलसले में 2018 में ये specific relief act, 2018 के amendment से, इस provisions को amend किया गया, जहाँ पहले discretion था, court का specific performance, उसे अब mandatory बनाया गया, और infra projects को exclude कर दिया है, उस पे injunctions नहीं मिल होगा तो, बाकि two or three, इसका subsection two, three, read करियेगा, normal सा procedure है, कि जो changes हुए है, फिर वो parliament के सामने रख दिये जाएंगे, जब parliament के सामने रखे जाएंगे, अगर parliament approve करेगी, तो वो continue होंगे, नहीं तो उसी समय खतम हो जाएंगे, लेकिन जब खतम होंगे, उस बीच में अगर कोई प्रोजेक्ट में जो changes हो गया है, जो काम हो गया है, वो फिर दुबारा change नहीं होगा, कहने का मतलब एक immunity प्रोवाइड हो गई इंफरा प्रोजेक्ट को, कि आज आप को injunction अगर मिलना है, लेकिन ये बात schedule, कोई भी एक project, उसको अगर schedule में डालना है, तो ये काम कैसे होगा Parliament जो अभी list है, वो तो already है, किसी नए project को अगर उस schedule की list में डालना है, तो government notification के थूँ, किसी नए project को भी उस list में डाल देगी, उसके बाद वो Parliament के सामने lay down होके pass होगा, लेकिन जब तक वो pass होगा, उसके बीच में अगर वो infrastructure project शुरू हो गया, उसमें कुछ काम हो गया है, तो उसको reverse नहीं करा सकते, तब तक वो immunity का part रहेगा, वो subsection 2, 3 में है, दो बहुत important नहीं है, एक बार read कर लेना, 20 भी बहुत important है, prelims के लिए, section number तो 20, A भी important है, B, C, 3ो, B से पूछे जाने की संभावना बहुत जादा होती है, special court, अब क्योंकि infrastructure projects को हमने अलग immunity दिये, तो के लिए special court भी बनाया जाएंगे, the state government in consultation with the chief justice of the high court, shall designate by notification published in the official gazette, one or more civil court as special court, किसी भी civil court को special court का designation देगा, कौन देगा, state government ये, सब important question है, कौन से section में है special court, किन courts को किसी भी civil court को दे सकते हैं, कौन देगा designation, state government in consultation with chief justice of high court, designate कर सकते हैं, special court within the local limits of the area, to exercise jurisdiction and to try a suit under this act in respect of contracts related to infra project, infra project से related matter deal करने के लिए special court का दर्जा, किसी भी civil court को state government दे सकती है, 20C बहुत important है, expedious disposal of suit, SS suits का disposal time bound manner में होगा, infra project से related जो suits है, उनका disposal time bound manner में होना है, इसके लिए लिखा है, notwithstanding anything contained in the code of civil procedure, a suit filed under the provisions of this act shall be disposed off, by the court within a period of, underline कर लिजे, ये सवाल भी आता है, प्री में, 12 महीने के अंदर dispose of करना है, within a period of 12 months from the date of service of some and to the defendant, suit ही dispose of करना है, पूरा का पूरा, चाह सीपीसी में कुछ भी लिखा, उससे मतलब नहीं है, जो यहां suit file हो रहे हैं, वो 12 महीने के अंदर dispose of हो जाने चाहिए, time bound manner में होना, expedious manner में होना है, ठीक, और आगे provision कहता है, provided that the said period may be extended for a further period, not exceeding 6 months in aggregate, और 12 मेने में अगर नहीं हो पारा, तो 6 मेने और extend कर सकते हैं, बस, maximum 18 मेने, ये भी question आते हैं, maximum 18, generally पहली बार में 12, extend करना चाहिए, तो extend करके 6 मेने और, total मिला के 18, इस से ज़्यादा नहीं, and that is very important, इसके बाद देखिए, section 21, section 21, अब देखो ये तो हो गई specific performance की बाते हैं, section 21 का head note पढ़िए, power to award compensation in certain cases, अब बात चल रही है कि compensation का क्या है भाई, अभी तो अपन बात कर रहे थे, specific performance की, contract को specifically कब enforce कराया जा सकता है, कब enforce नहीं कराया जा सकता है specifically, अभी तक अपन इस बारे में चर्चा कर रहे थे, अब बात करेंगे कि compensation का क्या है, damage क्या है, माली जी specific performance मांगा किसी ने नहीं मिला, तो क्या compensation दे सकते हैं, specific performance, देखें, तीन-चार condition होंगे, जहाँ पर एक court ने specific performance देने इस बना कर दिया, क्या उस case में compensation दे सकते हैं, दूसरी बात, specific performance दी है, लेकिन court को लगता है compensation भी मिलना चाहिए, तो क्या specific performance के साथ, damage भी दिये जा सकते हैं, यह सवालों के जबाब 21 में हैं, 21 देखिए, in a suit for a specific performance of a contract, the plaintiff may also claim compensation for its breach in addition to such performance, क्या लिखा है, in addition, इसका मतलब, अगर आप contract का specific performance मांग रहे हैं, साथ-साथ आप compensation भी मांग सकते हैं, कि specific performance भी चाहिए, compensation भी चाहिए, आगे देखिए, subsection 2, if in any such suit the court decides that specific performance ought not to be granted, लेकिन court decide करता है कि भी a specific performance तो नहीं मिलेगा, मान लिजे किसी category में fall करता है, section 14 में लिखा है, कौन से वो contract से जिनका specific performance नहीं हो सकता, तो मान लिजे court का यह opinion ने उस particular किसमें कि भी a specific performance तो नहीं मिलेगा, SMA, but that there is a contract between the parties which was broken by the defendant and that the plaintiff is entitled to compensation for that breach, it shall award him such compensation, court को लगता है, specific performance तो नहीं मिल पाएगा इस case में, लेकिन contract हुआ था दुनों के बीच, और जो defendant है, उसने contract का breach भी किया है, तो compensation ऐसे case में court देदेगा, भले specific performance नहीं दे रहा है, compensation फिर भी दिया जा सकता है, इस से related conceptual questions बनते हैं pre में, कि अगर specific performance court नहीं दे रहा है, तो क्या compensation भी नहीं देगा या दे सकता है, so the answer is yes, दे सकता है, third देखिए, if in any such suit the court decides that specific performance ought to be granted, court को लगता है कि specific performance तो मिल नहीं हीं चाहिए, but that it is not sufficient to satisfy the justice of the case, specific performance court को लग रहा है, दे नहीं है, दे सकते हैं, लेकिन साथ में court को ये भी लग रहा है कि specific performance complete justice नहीं करेगा, compensation भी ज़रूरी है, तो ऐसे case में court compensation भी दे सकता है, along with specific performance, and that some compensation for breach of the contract should also be made to the plaintiff, it shall award him such compensation accordingly, तो दोनों भी मिल सकता है, चिक, four देखिए, इन determining the amount of any compensation awarded compensation का amount कैसे determine करेंगे, तो लिखा है, Indian contract act के 73 के हिसाब से करेंगे, Indian contract act में 73 बताता है कि compensation कैसे calculate करना है, damage कैसे calculate करना है, उसी तरीके से यहाँ भी calculate किया जाएगा, फिर लिखा है, no compensation shall be awarded under this section, unless the plaintiff has claimed such compensation is in his plaint, ये भी important question हो सकता है prelims में, कि compensation अगर plaint में plaintiff ने claim नहीं किया, उसने सिरफ specific performance मांगी थी, क्या तब भी उसको compensation मिलेगा, ता answer is no, pleadings में mention होना चाहिए, प्लेंट में लिखा होना चाहिए specific performance और compensation, तब ही मिलेगा, compensation mention नहीं है, तो नहीं मिलेगा, लेकिन आगे इसी में proviso दिया है, कि original plaint में भले ही उसने ना लिखा हो compensation, बाद में pleadings amend करके वो add कर सकता है, ठीक ये option plaintiff को दिया है, इसके बाद 22 देखिए power to grant relief for possession partition refund of earnest money, इसको मैं आपको ब्रीफ कर दूँ, बात ये है कि जहां आप specific performance मांग रहे हैं, possession के लिए अगर आप relief मांग रहे हैं, property की possession मांग रहे हैं, तो साथ मैं आप partition भी मांग सकते हैं, refund of earnest money भी मांग सकते हैं, partition का मतलब जैसे मान लीजिए, आपने किसी immovable property की possession के लिए suit file किया, और जो आपको possession मिलना है, it is subject to partition, कि वो दो part में divide होगा, एक किसी और का होगा, एक portion आपका, तो आप specific performance के साथ ही court में से ये भी मांग सकते हैं, कि साब specific performance के तहता possession तो देजिए, और साथ में partition भी करते हैं ये आप साथ में मांग सकते हैं, देखिए, notwithstanding anything to the contrary contained in the code of civil procedure, any person suing for the specific performance of a contract for the transfer of immovable property may in an appropriate case ask for, पहला है possession और partition and separate possession of the property in addition to such performance, तो partition भी मांग सकता है, separate possession भी मांग सकता है, जैसे आपने substantive laws में पढ़ा होगा ना, कोई ऐसा घर है जो जिसका partition नहीं हुआ था, इस घर में मान लीजिए, दो portion है, एक ये वाला, एक ये वाला, और अभी partition नहीं हुआ था, ए और भी दोनों भाई इस घर के लिए entitled है, ए चाहता है कि मैं अपना portion इस घर का बेज दूँ, उसने बेज भी दिया, agreement कर लिया उसने C के साथ, कि भाईया मेरा portion तु घरी ले इतने रुपे में, अब C ने agreement मिसके, through agreement के through C entitled तो हो गया घर के लिए, तो C जब specific performance मांगने जाएगा, किसाब इन दोनों भाईयों में से, दो भाई थे, A और B, लेकिन अभी portion divide नहीं था इनका, दोनों साथ में enjoy कर रहा है थे jointly property, A ने अपना share पचास सार रुपे में C को बेज दिया, अब C जब जाएगा specific performance कराने, किसाब में को position दिलाई है, साथ में party specific portion भी बता दीजिए, कौन सा मेरा होगा, ये भी आप कर सकते है, specific performance के साथ ही add, ये relief भी, भी कहता है any other relief to which he may be entitled, including the refund of an earnest money deposit paid, ये मतलब earnest money होता है, advance amount, अगर आप specific performance चाह रहे हैं, कुछ advance amount वगेरा है, जिसके लिए आप entitled है, refund के लिए तो वो भी आप महां मांग सकते हैं, subsection 2 कहता है, no relief under clause A or B of subsection 1, shall be granted by the court, unless it has been specifically claimed, जब तक specifically plant में लिखेंगे ने, ये relief आपको नहीं मिलेंगे, और same proviso, कि भाई amend कर सकते हैं, plant आप इस purpose के लिए, last is the power of the court to grant relief under clause B of subsection 1, shall be without prejudice to its powers, to award compensation under 21, 21 में जो compensation देने का अधिकार है, ये separate power होंगे, दोनों separate होंगे, compensation वो तब भी दे सकते हैं, भले partition ना दे, specific performance ना दे, compensation दे सकते हैं, इसके बाद 23, liquid, ये ना बहुत ज़्यादा important provisions नहीं है, जो अभी मैंने पढ़ा ना, 22, 23, 23, कभी कभी प्री में section number पूछ लिये जाते हैं, just कि आपको याद रहे, उसका basic concept आपको explain कर रहा हूं, 23 है liquidation of damages, not a bar to specific performance, देखिए, liquidated damages क्या होते हैं समझते हैं ना, दो party जब contract करती हैं, कई बार वो उस contract में agreement में ये लिख लेते हैं, कि हम दोनों में से जिसने भी contract का breach किया, वो दूसरी party को इतना amount as compensation देगा, पहली decide कर लिया, कि जिसने भी contract का breach किया, वो 20,000 रुपे compensation देगा, section 23 इस बात को बताता है, कि just because contract में आपने एक liquidated amount mention किया है as damage, इसका मतलब ये नहीं होगा, कि breach के case में opposite party specific performance नहीं मांग सकती, क्योंकि आपने एक liquidated damage mention कर दिया, इसका मतलब ये नहीं कि आप entitled है contract breach करने के लिए, और बदले में आपको सिर्फ compensation ही देना पड़ेगा, A और B के बीच में contract हुआ है घर बेचने और खरीदने का, और उन्होंने लिख दिया कि दोनों में से किसी ने भी contract का breach किया, तो पचासदर रुपे compensation देना होगा, ये मानली जे घर देने से मना करता है, तो just because कि amount mention था compensation का as damage, भी आप specific performance नहीं ले सकता, ऐसा नहीं होगा, भले liquidated damage mention है, उसके बाद भी specific performance मिलेगा, ये कहता है, 23. So, देखिए, a contract otherwise proper to be specifically enforced, may be enforced, though a sum be named in it as the amount to be paid in case of its breach and the party in default is willing to pay the same. If the court having regard to the terms of the contract in other attending circumstances satisfied that the sum was named only for the purpose of securing performance of the contract and not for the purpose of giving to the party any default and option of paying money in lieu of specific performance, liquidated damage mention करने का sense ये नहीं है कि आप breach करने के लिए entitled हो गए, specific performance तब भी मिलेगी, that's it, इसके बाद 24 है, bar of suit for compensation for breach after dismissal of suit for specific performance, देखिए भाई, ये कहता है कि अगर आपने एक suit file किया, 24 कहता है, अगर आपने एक suit file किया है court में specific performance का और वो suit dismiss हो गए, dismiss होगे मतलब आपको specific performance grant नहीं हुए, क्योंकि आप का जो case है, उसमें condition फुल्फिल नहीं हो रही होगी specific performance की, तो specific performance तो आपको नहीं मिल रहा है, लेकिन आप साथ में damage claim कर सकते हैं, ये आपको 21 में option है, अगर आपने damage claim नहीं किया है, even after amendment of pleading as well, तो आप एक separate suit file नहीं कर पाएंगे damage मांगने का, अगर आपने एक suit file किया है breach of contract में specific relief मांगने का, तो उसी में compensation claim कर लिजे, तब मिलेगा compensation, otherwise separate एक fresh suit आप compensation के लिए नहीं कर पाएंगे, किसी और relief के लिए मांगना है, वो कर सकते, वो दूसरे relief कौन से हैं, अभी आगे बताऊँगा, जो अपन दूसरे reliefs पढ़ेंगे न, cancellation और rectification, लेकिन अगर आपने specific relief का suit file किया है, और compensation उसी suit में नहीं मांगा, तो separate suit up file नहीं करेंगे, ये 24 कहता है, और ऐसे ही CPC का, जो order to rule 2 है, कि सारे relief एकी बार में मांग लिजे, multiple suit file नहीं होंगे, ये बिलकुल उसी की तरह provision है, 24 भी, छीक, इसके बाद देखिए, last 25 enforcement of awards and directions to execute settlement, बहुत important नहीं है, application of proceeding sections to certain awards and testamentary directions to execute settlement, 25 बस ये कहता है, कि ये जो provision specific performance के, अपन contract के respect में पढ़ रहे हैं, ये provision awards पे भी applicable होंगे, जो arbitration के होते हैं, ऐसे awards जिनको arbitration act कवर नहीं करता, उन awards पे भी same ये provision applicable होंगे, बस इस बात का declaration है, बहुत जादा important ये नहीं है, ठीक, अच्छा, दीपांचू का एक डाउट है, कि क्या, as per section 23-2, specific performance के साथ, liquidated damage भी मिलेंगे, बाइट देखो, damage का अधिकार तो आपके पास anyways है, और जो 23 है, वो बहुत clearly, इसलिए ये बात कहता है, कि जो आपका compensation का अधिकार है, इसका 23 का subsection 2 देख लो दीपांचू, विन enforcing specific performance under this section, इसका अंसर तुमारे question का subsection 2 में है, जिसमें बहुत clearly लिखा है, विन enforcing specific performance under this section, the court shall not also decree payment of the sum, so named in the contract, तो liquidated damage के case में, अगर आपको specific performance मिल रहा है, तो जो specified sum है, वो नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका purpose बहुत clear होता है, उसका purpose व्यक्ति को breach करने से रोक नहीं होता है, और जब हम already specific performance उससे fulfill करवा रहे हैं, इसका मतलब हम अब उसको breach करने का option आगे नहीं दे रहे हैं, उससे anyways हम duty perform करवा ले रहे हैं, और जो liquidated sum होता है, उसका भी purpose यह होता है, एक binding, एक pressure की तरह काम करता है, कि तुम्हें obligation फुल्फिल करना, दुनों का purpose से में, हाँ, लेकिन otherwise section 21 में अगर court को लगता है, कि आर specific performance यह sufficient नहीं होगा, damage भी देना है, तो उस हिसाब से damage मिलेगा, बर liquidated damage नहीं, क्योंकि liquidated damage का भी वही purpose है, जो specific performance ensure करा ना, और वो हम करवा ही रहे हैं, anyways, so that's about section 24-25, I hope specific performance की दूसरी remedy, बड़े अच्छे से आपके समझ में आ गई है, तो दो चीजें हमने complete कर ली, possession of property और specific performance, जो सबसे बड़ा portion था, इस पूरे act का वो हमने complete कर लिया है, remedies हैं, जिनके बारे में हमने अभी already discuss कर लिया है, recovery of possession of property, फिर हमने specific performance of contract यह already complete कर लिया है, now we'll be starting with rectification of instrument, इसका brief मैं already आपको थोड़ा सा बता चुका हूँ की rectification of instrument क्यों होता है, जैसे मानली इंस्रूमेंट मतलब कोई भी written document, अब जो भी written document था, parties ने जिनोंने उसको बनाया है, जिनोंने उसको execute किया है, उनका जो real intention था, वो उसमें देखी नहीं रहा, बात कुछ और हुई थी, sense कुछ और था, लिखा कुछ और गया है, ऐसे में जो भी party उस बात को identify करती किया, इसमें तो लिखा कुछ और है, meaning कुछ और निकल रहा है, जबकि हमारा intention कुछ और था, तो उसमें corrections कराने के लिए आप court के पास जा सकते हैं, because that document, that instrument can be used against you, तो आपको लगता है कि जो बात actually थी, वो तो इसमें लिखी नहीं है, आप उसको figure out करते हैं, तो आप court के पास जा सकते हैं, for its rectification, आप जाके उसमें सुधार करवा सकते हैं, कि भाई, बात actually ये थी, और गलती से ये लिखा कुछ और गया है, इसलिए इसको सुधार दीजिए, ये एक relief है, जो specific relief act provide करता है, provision देखिए, 26 से पढ़ते हैं, और फिर मैं आपको इसकी और detailing साथ साथ बताते चलूँगा, तो chapter 3, rectification of instruments, अब इसमें देखिए, लिखा है, when instrument may be rectified, कब आप एक instrument को rectify करा सकते हैं, when through fraud or a mutual mistake of the parties, a contract or other instrument in writing, not being the article of association of a company, to which companies act 1956 applies, does not express their real intention, कोई भी written instrument बनाया है, दो लुब पार्टीज ने मिलके, और mistake या fraud के कारण, उस instrument में जो real intention था, वो appear नहीं हो रहा है, बात करना कुछ और चारे थे, लिखा को, या तो fraud के थुरू, कि जैसे माल लीजे, मुझे आपके साथ contract करना था in writing, कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, और आप मुझे fees देंगे, अब बात तो हुई थी कि 60,000 होगी fees course की, लेकिन मैंने fraud करके, उसमें 80,000 लिख लिया है, और वो document आपसे execute करा लिया है, बाइ fraud, या फिर दोनों party के पार्ट बे, mistake भी हो सकती है, ऐसे case में, अब जब आप इस ती स्को इडेंटिफाइ करेंगे, इसको आपको प्रूफ करना पड़ेगा, code में की बात 60 की हुई थी, आप सिरफ ये मांगने जाए, अभी enforcement, enforcement नहीं मांग रहें contract का, इसमें 26 में देखना तीन चीज़ है, भाई मान लीजिए ये एक return contract है, जिसमें चीज जो लिखी है, उससे real intention parties का appear नहीं हुआ, real intention था 60,000 में करने का, बट मैंने by fraud आप से 80,000 लिखवा के sign करवा लिया है, ऐसे case में दो तीन चीज़ है, एक तो ये कि अगर आपने figure out कर लिया, कि यार ये instrument में तो सर ने लिखवा लिया है 80,000, और बात तो हुईती 60 की, आप सीधे as a plaintiff court जा सकते हैं, एक suit file करने rectification का, आप सीधे ये suit file कर सकते हैं, कि जो हमारा real intention था, वो written instrument से appear नहीं हो रहा है, इसलिए हम जा रहे हैं, एक suit file करने under section 26, आप सीधे एक suit file कर सकते हैं, इसके अलावा इसमें ये भी हो सकता है, कि जैसे मानगेजिए, ये चीज हमने section 18 में already पड़ी है, जो section 18 हमने अभी पड़ा है, अपने session में, उसमें हमने ये देखा था, कि जब एक plaintiff specific performance मांगने जाता है, अपने contract की, और defendant उसमें कोई variation setup करना चाता है, या करता है, proof कर देता है, तो वो variation, वो rectification होगा, और फिर वो variation के साथ specific performance होगी, जैसे for example, जो मैंने आपको example दिया, कि भाई बात हुई थी, 60,000 की लिखा गया है 80,000, अब माल लेजे अगर मैं, instrument भी मैंने बनवाया by fraud, और मैं जाता हूँ court के पास, specific performance मांगने, कि साथ मैं तो पढ़ाने को तैयार हूँ, आप इनको बोलो, पढ़े और मेरे पैसे देंगे, मैं जा रहा हूँ specific performance मांगने court के पास, मैं plaintiff हूँ इस case में, आप defendant हैं, ऐसे में भी आप rectification plead कर सकते हैं, जब मैं आपके again specific performance मांगने जा रहा हूँ, रिटन इंस्ट्रूमेंट की, आप वहाँ पर इक defense setup कर सकते हैं, आप वहाँ पर ये plead कर सकते हैं, कि साथ ठीक है, ये जो कह रहा हैं, contract हुआ है, मेरा obligation है, लेकिन बात 60 की हुई थी, लिखा 80 है, आप अगर evidences देके, इस बात को प्रूफ करेंगे court के सामने, तो court पहले rectification करेगा, instrument का rectification भी करेगा, और specific performance grant तो करेगा, मेरे favor में, लेकिन with the variation करेगा, जो आपने proof किया है, defendant ने जो variation, ये जो fees का variation, अगर आपने proof कर दिया है, तो court मुझे specific performance grant तो करेगा, लेकिन with that variation, मैं entitled हूँगा 60,000 के लिए, ये हम already 18 में भी पढ़ चुके हैं, यहां भी लिखा है, तो देखिए, या तो आपने identify कर लिया, सीधे सीधे, कि भईया instrument rectify होना चाहिए, उसके लिए आप court जा सकते हैं, सीधे rectify कराने जा सकते हैं, अभी enforcement की बात नहीं आई, या फिर मान लीजिये, मैंने specific performance का suit file किया है, तो being a defendant, आप वो plead कर सकते हैं, उसी में, आप वो चीज़ प्लीड कर सकते हैं बिल्कुल, मान लीजिये, आप specific performance कराने गए, उस contract की, तो वहां पे भी, आप rectification अपना plead कर सकते हैं, मैं नहीं जा रहा हूँ specific performance कराने, लेकिन आप जा रहें, कि साब बात करी थी इनने, अब वो मिलेगा या नहीं मिलेगा, that is a different thing, वो अपन section 14 में पढ़ चुके हैं, कि personal qualification पे based जो contract होते हैं, उनमे specific performance नहीं मिलता, लेकिन मैं आपको सिर्फ example के लिए बता रहा हूँ, rectification के, कि अगर माल लीजे, आप जाते हैं court के पास specific performance मांगने, और साथ में आप ये भी plead करते हैं, कि साब जो ये लिखा है, real intention इससे appear नहीं हो रहा, 80 नहीं 60 की बात हुई थी, एक तो इसको start किया जाए, और दूसरा हमें specific performance भी चाहिए, इस contract का, तो ये आप plead कर सकते हैं, तो तीन तरीके से rectification हो सकता है, या तो सीधे rectification करा नहीं जाओ court के पास, या फिर मैंने specific performance मांगा है, आप being a defendant rectification plead कर सकते हैं, या फिर आप specific performance मांगने जाएं, और उसी के साथ आप rectification भी plead कर दें, इस तरीके से 26 में rectification हो सकता है instrument का, एक बात pre के लिए बहुत important है ध्यान रखना section के साथ साथ, ये जो 26 का provision है, rectification का जो provision है, ये applicable नहीं होता, और article of association, जो अभी मैंने provision पढ़ा आपके सामने, वहां clearly लिखा है, instrument in writing not being the article of association of a company, company के article of association पर ये apply नहीं होता, उसका rectification नहीं होगा, that is an exception to that, so that is also important, फिर देखिए, आगे लिखा है bear it में, and does not express the real intention, then क्या कर सकते हैं, पहला, इधर party or his representative in interest, may institute a suit to have the instrument rectified, दोनों मैं से कोई भी party, सिर्फ और सिर्फ instrument को rectify कराने का suit file कर सकते हैं, पहला जो मैंने भी आपको बताया, फिर लखा है, और B, the plaintiff may in any suit, in which any right arising under the instrument is an issue, plaintiff कोई right मांग रहा है, जिसे मान लिजे, मैंने breach कर दिया उस contract का, आपके साथ return contract किया पढ़ाने का, कि 60,000 में बात हुई ती पढ़ाऊँ है, instrument में मैंने 80,000 लिखवा लिया है, और उसके बाद मैं अपना obligation perform भी नहीं कर रहा हूँ, तो अगर आप court में enforce कराने जा रहे हैं मेरा contract, आप चाह रहे हैं मुझे bound करना, ठीक है specific performance नहीं मांग रहे हैं लेकिन enforcement मांग रहे हैं आप जाके court में contract का, कि ये contract मेरे उपर enforce किया जाए, वहाँ पे भी आप ये plead कर सकते हैं कि इसे rectify किया जाए उसी suit में, यही बात भी reflect कर रहा है, यह वही example जो मैंने आपको बताया है कि अगर मांग लीजे मैं गया हूं specific performance मांगने इस contract का, और आप उसमें defendant हैं तो आप ये plead कर सकते हैं कि साब बहु ठीक है, जो ये कह रहे हैं लेकिन बात 60,000 की हुईतियों लिखा असी है, इसको rectify कर दीजे, आप अपने defense में ये बात भी डाल सकते हैं, तो rectification इन तीनों तरीके से हो सकता है section 26 के अंदर, I hope this is clear, इसके बाद तेखिये subsection 2 इसका, if in any suit in which a contract or other instrument is sought to be rectified in the subsection 1, the court finds that the instrument through fraud or mistake does not express the real intention of the parties, the court may in its discretion direct rectification of the instrument, so as to express that intention, so far as this can be done without prejudice to rights acquired by third person in good faith and for value, देखिये बाई, subsection 2 भी इसका बहुत important है, क्योंकि हमने जैसे एक remedy पढ़ी है, specific performance, ये अलग-अलग remedies है, recovery of property, specific performance, specific performance के regarding जो हमने पढ़ा है section 10, वो mandatory provision है, court bound है specific performance देने के लिए, except a few exceptions, है ना, जो section 14, 16 और 11 का clause 2 हमने देखा था, इसी session में, अब specific performance में तो court bound है, लेकिन ये जो relief है, rectification of instrument, ये complete discretion होगा, subsection 2 में ये बात clearly mention है, कि rectification का relief देना, completely discretion है court का, bound नहीं है court rectify करने के लिए, अगर court को लगता है, कि हाँ जो written instrument है, उससे real intention parties का reflect नहीं हो रहा है, in that case only they'll go for the rectification, और साथ में rectify करते समय court, ये भी देखेगा, कि इससे किसी third party का interest तो affect नहीं हो रहा है, अगर किसी third party का interest affect हो रहा है, in that case the court may deny to give the relief of rectification, जैसे हमने वो instrument आपने sign तो किया है, 80,000 का भले ही आप कह रहे हैं, कि हमारा intention 60 का था, और मैंने उस पे करवा लिया है, 80,000 में, इसमें अगर किसी third party का interest involved है, और उसका अगर interest impact ये affect होगा, जैसे माल लीजिए, मैंने किसी वक्ती से 80,000 रुपे उधार ले रखे थे, मुझे उसे 80,000 देना था, हम दोनों ने जब contract किया, उसी contract में आपकी सहमती से हमने ये mention कर दिया, कि वो जो 80,000 फी से आप मुझे नहीं देंगे, उस third person को देंगे, उसका debt discharge करने के लिए, कुछ काम करने के लिए, अब यहाँ एक third party का interest involved हो गया है, ऐसे cases में अगर adversely impact हो रहा है, उस third person का right, ऐसे cases में, court may not give you the remedy of rectification, ठीक, इसके बाद देखिए third, a contract in writing may first be rectified, and then if the party claiming rectification has so prayed in his pleading, and the court thinks fit, may be specifically imposed, अगर किसी written contract के specific performance के लिए, party court गई है, और defendant वहाँ plead करता है, कि इसमें rectification होना चाहिए, या फिर being a plaintiff, मैं खुद गया हूँ, contract को specific enforce कराने के लिए, specific performance कराने के लिए, और मैं ये plead करता हूँ कि साहब, इसमें rectification होना चाहिए, इस instrument में, जो real intention था, वो आ नहीं रहा है, इसमें rectification होना जरूरी है, ऐसे cases में भी, पहले वो written instrument, rectify करवाया जाएगा, फिर specific performance दी जाएगी, ऐसी ही बात, 18 में लिखी थी, लेकिन 18 थोड़ा सा narrow है, वो सिर्फ defendant को अधिकार देता है, rectify कराने का instrument को, और जो section 26 है, please understand the difference between 18 and 26, 18 सिर्फ और सिर्फ defendant को अधिकार देता है, rectify कराने का, whereas 26 दोनों parties को अधिकार देता है, कि आप instrument को rectify करवा सकते हैं, ठीक तो जहाँ पे specific performance मिलना है, return contract का, उसमें पहले rectification कराया जाएगा, उसके बाद ही specific performance grant करी जाएगी, इसके बाद देखिए 4, subsection 4, no relief for the rectification of an instrument shall be granted to any party under this section, unless it has been specifically claimed, जब तक आपने rectification expressly claim नहीं किया है, तब तक rectification नहीं मिलेगा, अगर आपने सिर्फ written contract का enforcement माला है court से, तो court सिर्फ enforcement देगा, उस case में rectification वो खुद से नहीं देगा, आपकी pleading में, plaint में mention होना चाहिए, या written statement में अगर आप being a defendant claim कर रहे हैं, तो वहाँ ये चीज मेंशन होनी चाहिए, कि आप rectification की रहयका relief भी चाहते हैं, court से court तब ही वो relief देगा, और proviso, जो बाकी के provisions भी अपने पड़े, उनमें जो proviso ये similar proviso इदर है, कि अगर आपने original plaint में relief claim नहीं किया है, all about rectification of instrument, तो section 26, दोनों party को अधिकार देता है, rectification, मांग सकते हैं, court से, एक मात्र section इसमें deal करता है, and I hope that is clear, समझ में आ गया भाई, एक बार बता दो, ज़रा comment box में समझ में आ रहा है आपके, तो आगे की remedies की बात करूं मैं, क्योंकि जो next chapter है, chapter 4, that is, of contract, contract को cancel कराया जा सकता है, देखिये, बहुत simple सी सा relief है, ये, recession का मतलब होता है, cancellation, तो अब जो अपन पढ़ने जा रहे हैं, section 27, थोड़ा सा overview उसका समझ लीजिए, किस बारे में बात करता है, तो इसमें, चार provisions हैं, 27 से लेके 30 तक, recession की ही बात है, cancellation की ही बात है, तो ये जो recession या cancellation of instrument है, ये होता क्यों है, या किस cases में होगा, मैंने आपको पहले भी बताया है, जैसे माल लीजिए, आपके और मेरे बीच एक contract हुआ, और आपका कहना है कि मैंने वो contract undue influence में करवाया है, आपका जो consent उस contract पे आपने दिया है, वो under undue influence दिया है, because you are my student, I am your teacher, I have a, we have a fiduciary relation, so I am in a dominating position, अगर मैंने इस dominating position का misuse करके आपका consent agreement पे obtain किया है, then the contract is said to be caused by undue influence, और Indian contract act में आपने पढ़ा है, कि अगर consent undue influence से caused हो, in that case the contract is voidable at the option of the party whose consent is so obtained, जिसका भी consent undue, जिस party का consent undue influence के थूप्तें किया गया है, contract में उसके part पे contract voidable होता, voidable होते हैं किया मतलब, वो party चाहेगी तो contract enforce कराया जाएगा, वो party चाहेगी तो enforce नहीं कराया जाएगा, set aside कर दिया जाएगा, cancel कर दिया जाएगा, तो भाईया अगर आपको cancel कराना है, आप चाहते हैं, देखिए एक तो ये होगा, कि मान लीजिए आपके साथ मैंने contract तो कर लिया, मान लीजिए आपके पास एक 50,000 का phone है, मैंने अंडी influence exercise करके आपके साथ ये agreement कर लिया, कि ओ 50,000 का phone आप मुझे 5000 में बेचेंगे, तो अब या तो मैं चले जाओंगा court के पास, contract enforce कराने आपके उपर कि भाईया, ये हमारा agreement है, return agreement है, sign किया है party ने, और ये mobile phone दे नहीं रहे हैं, आप दिलवाई ये, अगर मैं जाके suit file करता हूँ, तो वहाँ पे भी आप defense claim कर सकते हैं अपना, ये तो avoidable contract है, इसको set aside कराया जाए, या फिर आप खुद से जाके remedy court के पास मांग सकते हैं, कि ये contract है, लेकिन ये avoidable है हमारे option पे, क्योंकि इसमें जो consent है, वो only influence है, और इसके लिए आप सीधे जाके cancellation of contract की, या instrument के cancellation, sorry, contract के cancellation का, आप relief court से मांग सकते हैं, तो आई ये provision पढ़ते हैं, तो थोड़ा सा और आपके समझ में आएगा, when recession may be it judged or refused, section 27 basically बता रहा है, कि अगर आप cancellation मांगने गए हैं court के पास, कब court वो cancellation allow करेगा, it judge करेगा, और कब वो cancel करने से refuse कर देगा, कौनसी वो conditions हैं, जिसमें court contract को cancel नहीं करेगा, ये दोनों conditions 27 में बताई गई हैं, important है, prelims में questions आते हैं, कब recession of contract होगा, कब नहीं होगा, any person interested in a contract miss you, to have it resented and such recession may be adjudged by the court in any of the following cases, namely, कोई भी party जो interested है, उस contract में वो उसको cancel करवा सकती है, first, a में लिखा है, where the contract is voidable और terminable by the plaintiff, जो suit file करना है, जो suit file करने गया है, उसके part पर terminable है, voidable है, वहीं जो मैंने बताया, कि अगर मैंने आपका consent and do influence आप्टेन किया, तो आप court के पास जा सकते हैं, भीगा plaintiff, कि जो contract है, हमारे option पर enforceable है, और हम चाहें तो इसको set aside करा सकते हैं, तो आप ये relief में देदें, कि इसे आप set aside कर दें, इस contract को, इसके लिए आप court के पास जा सकते हैं, भी जो इसमें लिखा है, where the contract is unlawful, for causes not apparent on its face, and the defendant is more to blame than the plaintiff, तो एक तो या तो आपके part पर वो voidable या terminable हो, या फिर मान लेजिए वो contract ऐसा हो, जिसमें prima facie, apparently तो कुछ unlawful नहीं लग रहा, क्योंकि अगर prima facie वो unlawful है, murder करने का agreement है, smuggling करने का agreement है, तब तो वो void है, लेकिन prima facie वो नहीं लग रहा है, लेकिन जब उसकी intricacies में जाते हैं, जब detail में जाते हैं उस contract के, उस contract से जो हम चीज़ें करने वाले हैं, उसका जो impact होगा, वो unlawful होगा, इस तरीके का कुछ unlawful अगर उस contract में है, ऐसे cases में भी आप court के पास जाके उसे set aside या cancel करा सकते हैं, तो कब cancel करा सकते हैं, दो चीज़े हैं, voidable हो या terminable हो, उसके बाद contract ऐसा हो, जिसकी intricacies detailing में कुछ ऐसी चीज़ हो, जिससे वो unlawful effect कॉज करेगा वो contract, और defendant की गलती है, इसमें unlawful चीज़ें जो हो रही है, इसमें defendant की गलती है, तो जो दूसरी party है, जो sober, वो जाके इसे cancel करवा सकती है, तो दो condition याद रखिएगा, cancellation करवाने के लिए, और इसके बाद, subsection 2 बता रहा है कि कभी ये cancel नहीं होगा, आप court के पास गये हैं, contract cancel कराने, और court refuse कर देगा, recession का relief देने से, तो subsection 2 में लिखा है, notwithstanding anything contained, in subsection 1, the court may refuse to resent the contract, a, where the plaintiff has expressly or impliedly ratified the contract, अगर आपने already ratification कर लिया है, contract का आपने उसमें सुधार कर लिया है, तो फिर उसको cancel नहीं किया जाएगा, क्योंकि भाई देखिए, आपके part पे voidable या terminable था, या फिर उसका impact ऐसा था, जो unlawful चीज क्रेट कर रहा था, अगर आपने उसे rectify कर लिया है, तो फिर cancel करने की ज़रुरत नहीं है, बहुत obvious reason है, that is the first, कि अगर आपने ratification कर लिया है, तो फिर cancellation नहीं होगा, P देखिए, we are owing to the change of circumstances, which has taken place, since the making of the contract, not being due to any act of the defendant himself, the parties cannot be substantially restored, to the position in which they stood, when the contract was made, देखिए, contract दो parties के बीच हुआ, अब वो भेले ही आपकी option पर voidable था, लेकिन, in lieu of that contract, अगर हम दोनों parties की position में changes हो गए, हमने कुछ ऐसी चीज़ें कर लिये हैं, हमने कुछ ऐसे act कर लिये हैं, कि अब अगर वो contract फुल्फिल नहीं कराया गया, तो party adversely affect होगी, उसका interest impact होगा, in lieu of that contract, अगर वो changes हो गए हैं, तो अब court हो सकता है, आपको recession की remedy ना दे, cancellation की remedy अब आपको नहीं मिले, जैसे कल मैंने specific relief fact का lecture चालू करते समय ही, आपको example दिया था, कि एक person एक builder से, एक residential society में flat book करता है, अब मान लीजिए, उसने builder से question के थूँ, consent obtain किया हो, या undie influence के थूँ, मान लीजिए, किसी भी कारण से, customer के part पे वो voidable है, या sorry, builder के part पे वो voidable है, builder चाहिए तो उसको enforce करा है, चाहिए तो cancel करा है, अगर ऐसा contract है, लेकिन वो जो customer है, उसने अपनी life में कुछ ऐसे changes कर लिया है, in lieu of that contract, जो मैं आपको कल बताया था, गलती customer की नहीं थी, और उसके बाद भी ये contract terminable है, मान लीजिए, किसी law की वज़े से, किसी अधर चीज़ की वज़े से, वो terminable है, लेकिन customer ने अपनी चीज़ों में change कर लिया, उसने बच्चों का admission उस जगे करवा दिया है, उसने parents का treatment, घर के पास वाले hospital में चालू करवा दिया, उसने अपनी position में changes कर लिया है, अब अगर contract फुल्फिल नहीं होगा, तो उसका interest adversely impact होगा, अगर ऐसी situation है, in that case the court may deny to give the remedy of recession of contract, ऐसे cases में court cancellation की remedy नहीं देगा, और वो deny कर सकता है, ठीक, तो सबसे पहला refuse करने का जो reason हो सकता है, वो ये कि आपने rectify करा लिया है contract, या फिर दूसरा parties की position में ऐसे changes हो गया है, कि अब अगर contract को enforce नहीं कराया गया, तो उनका interest effect होगा, और इसमें defendant की गलती है, चीक, चलिए, इसके बाद C, वेर third parties have during the subsistence of the contract, acquired rights in good faith without notice and for value, that is also very important, देखिए, पिछले वाले clause में अपनने क्या पड़ा, कि अब contract तो हो गया दो parties के बीच, एक party बाद में जा रही है, उसे cancel करवान है, court इस ground पर deny कर सकता है, cancellation की parties का interest adversely effect होगा, same, अगर contract होने के बाद, किसी third party ने right acquire कर लिया है, किसी third party का interest, उस चीज़ की वज़े से impact होगा, अगर अब वो contract enforce नहीं किया जाएगा, तो किसी third party का interest, अब impact होगा, ऐसे किस में भी court, recession या cancellation को मना कर सकता है, जैसे माली जे, A और B ने contract किया, कि A अपना घर B को sale करेगा, date we decide होई, सब कुछ हुआ, अब क्योंकि B के पास घर आने वाला था, तो उसने एक व्यक्ति को rent पे दे दिया वो घर, क्योंकि sale उसे हो रहा था, possession अभी मिल गई थी, sale deed complete नहीं हुई है, उसने किराए पे दे दिया एक tenant को, वो रहने लगा, उसके साथ lease का agreement हो गया, अब अगर A की request पे, ये जो contract है, cancel किया जाता है घर देने वाला, तो ऐसे में जो tenant आया है, जो किराएदार आया है भी का, उसका interest भी impact होगा, तो ऐसे cases में भी court, recession या cancellation of contract को, मना कर सकती है, या deny कर सकती है, इसके बाद देखिये, D, where only a part of the contract is sought to be resented, and such part is not severable, from the rest of the contract, ऐसे cases में भी court cancellation allow नहीं करेगा, जहाँ आप पूरे contract का, एक part cancel कराना चाह रहे हैं, और वो separable नहीं है, जैसे मान लीजिए, एक contract हुआ है, दो parties के बीच, और उसमें दो अलग-अलग तरीके के rights की बात चल रही है, जो separable नहीं है, जो पूरा contract है, उसको हम separate नहीं कर सकते, severe नहीं कर सकते, जैसे मान लीजिए, एक road बनाने का contract किया गया है, contractor के साथ, कि भाईया, तुझे point A से point B तक की सड़क बना नहीं है, अब वो cancel करवाना चाहता है, आधा, कि मैं point A से B तक की जगे, बीच रास्ते तक बना सकता हूँ, उसके आगे नहीं, अगर मान लीजिए contract हुआ है, दो घर बेचने का, तो एक घर के case में, उसको enforce कराया जा सकता है, दूसरे के लिए, उसको cancellation या set aside कराया जा सकता है, ऐसे cases में court cancellation लाओ करेगा, लेकिन जहां contract का obligation ऐसा है, which is not severable, जिसको अलग नहीं किया जा सकता, ऐसे cases में भी court, contract के recession को मना कर देगा, तो ये चार चीज़े हैं, जिसमें court, recession या cancellation का relief देने से मना कर सकता है, सबसे पहला, जहां आपने rectification करा लिया है, contract में तो फिर cancellation की ज़रूरत नहीं है, दूसरा, जो reason है, वो ये है कि, अगर मान लीजिए, parties का interest impact होगा, वहाँ पे भी court cancellation की remedy नहीं देगा, तीसरा भी इसी की तरह है, कि किसी third party ने right acquire कर लिये हैं, और अब अगर हम cancel करते हैं, तो उसका interest impact होगा, ऐसे case में भी cancellation या recession की remedy court allow नहीं करेगा, और last जो है, वहाँ आप एक part cancel कराना चाह रहे हैं, contract का and that part is not severable, separate करने के योग के वो चीज नहीं है, ऐसे case में चारों cases में refuse कर देगा, court recession की remedy देने से, इसके बाद देखिए, 28, recession in certain circumstances of contracts, for the sale or lease of immovable property, the specific performance of which has been decreed, थोड़ा सा overview समझ लीजेजे, इसका भी फिर अपन provision पे आते हैं, section 26 नहीं specifically बात कर रहा है, उन contracts की जो sale या lease के हैं immovable property, कोई जमीन, घर, इसको बेचने का contract है, या फिर किराय पे देने का, lease पे देने का contract है, दोनों में से कुछ किसी भी तरीके का अगर ये contract है, उससे related specific performance decree हो चुकी है already, थोड़ा सा situation समझ येगा, 28 किस बारे में है, तो आपको meaning अच्छे से समझ आएगा और याद भी रहेगा, जैसे मान लिजिए, A और B के बीच एक contract होता है, A ने contract किया है, B के साथ एक land sale करने का, piece of land है एक जमीन का तुकड़ा है, जो A, B को देगा, ये land B के पास जाएगा, और बदले में B देगा 2,00,00 रुपए, चिक, और इस land का specific, अब B ने क्या किया था, suit file किया है, court में जाके, किसाब A मुझे वो घर दे नहीं रहा है, आप specific performance कराईए, B court के पास जाके, क्या मांग लेता है, इस contract का specific performance, और court ने specific performance, grant भी कर दिया, क्योंकि इस contract में कुछ भी ऐसा नहीं था, जो उन conditions या circumstances में fall हो रहा हो, जहाँ specific performance नहीं मिल सकता, खल अपन ने पढ़ाता ना, 14 section की किन-किन, contract का specific performance नहीं मिल सकता, यह उसमें fall नहीं करता, तो court ने ना B के favor में मान लीजे, specific performance दे दिया, decree कर दिये, कि हाँ specific performance तुमें मिलेगा, अब हम बात कर रहे हैं, उस contract को cancel करने की, B के favor में decree आ गई है, specific performance की, कि B को ये land मिलेगा, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे है, कि court ऐसी decree करने के बाद, भी कब इस contract को cancel कर सकता है, तो आप ज़र अपना prudence या common sense लगा के भी सुचिए, कि जब court इस बात पर agree कर रहा है, कि ठीके तुमको land मिलेगा, क्या ऐसे करन हो सकते हैं, जिसकी वज़ाई से court इस contract को cancel कर दे, सबसे important एक करन यह हो सकता है, कि ये व्यक्ति, ये 2,00,000 रुपे देने को तैयार ना हो, भाई land तुमें specific performance हम करवा देंगे, जमीन तुमको मिलेगी, लेकिन जमीन कब मिलेगी, जब तुम जमीन के बदले के जो 2,00,000 रुपे हैं, वो देने को तैयार हो, अगर आप दोलाक रुपे देने को तयार नहीं है तो क्या specific performance की जो decree है वो execute कराई जाएगी आप जानते हैं CPC में decree अभी आई है execute नहीं हुई है तिलाया आपको land तब जाएगा जब ये दोलाक रुपे का payment करेंगे तो 28 ऐसे ही बातने करता है कि decree होने के बाद भी cancellation कैसे हो सकता है अब पढ़ते हैं इस provision को तो देखिए यहां लिखा है वेर नशूट वेर इन एनी सूट अडिक्री फॉर specific performance of a contract for the sale or lease of immovable property has been made already decree आ चुकी है और पर्चेसर और लेसी दस नौट पर्चेसर कौन है भी है लैंड का पर्चेसर और लेसी दस नौट विदिन दी पीरेड अलाउड बाइदी डिक्री डिक्री में ताइम भाई specific performance आपके फिवर में आगे कि ठीकि तुम्हें लैंड मिल उस समय में अगर बीने दो लाख रोपे नहीं किये तो फिर ये कॉंट्रैक्ट एंसल करा दिया जाएगा और पर्चेसर और लेसी दस नौट विदिन दी पीरेड अलाउड बाइदी डिक्री और सच फर्दर पीरेड अस दे कोट में लाउड पेदी पर्चेस मनी और अदर स इस समय अवधी दी गई तो फिर ये जो लाइड है ये बीको मिलना है लेकिन डिक्री में जो समय अवधी दी गई थी जो समय दिया था कोट ने कि वाया आपको भी तो दोला फुरुपे पे करने वो आप नहीं करते हैं उस समय में तो कोट इस कॉंट्राट को कैंसल कर सकता है जो डिफेंडेंड ए जो है यहां पे वो कोट से बोल सकता है कि साब ठीक है स्पिसफेक परफॉमेंस आपने टि कैंसल करवा सकता है चीक कॉंट्राक्ट कैंसल हो जाएगा इसे किस में इसके बाद देखिए इसका सबसेक्शन टू वेरा कॉंट्राक्ट इस रेजिंडेंड अंडर सबसेक्शन वन्द कोट शाल डिरेक्ट दी पर्चेशर और लेसी इफी अज उप्टेंड पशेशन अप वाद दिया जाएगा क्योंकि आप हम उस कांट्राट को केंसल कर रहे है और वो डिकरी भी एफेक्टिव नहीं रहेगी फिर उसको भी कैंसल किया जाएगा यह इंपाक्त बता रहे हैं बिसिकली कि अगर कांट्राक्ट कैंसल हो गया तो आप अगर पॉसेशन हसल कर ले थी तो वो भी आपको छोड़नी पड़ेगी. We have made direct payment to the vendor or lesser of all the rents and profits which have accrued in respect of the property from the date on which possession was to obtain by the purchaser or lessee until restoration of possession to the vendor or lesser and if the justice of the case so requires the refund of any sum paid by the vendee or lessee as earnest money. और साथ में ये भी कराया रहा सकता है कि अगर मानलीजे इसने कोई advance amount दिया था पूरे 2 लाख नहीं दिये थे लेकिन 50 तो दिये थे लेकिन पूरे 2 नहीं दे पाया समय चलते तो फिर हम contract cancel तो कर रहा है लेकिन इसके भी अगर 50,000 A के पास आएं तो वो भी restore करा दिया जाएगा देखिए भाई equity का simple principle है कि दोनों parties को उस position में ले आएंगे जिसमें वो पहले थे cancel कर रहा है तो उसका मतलब यह नहीं कि अगर B ने advance 50 दिये थे तो वो अभी यह खा जाएगा वो भी वापस मिलेंगे इसी के साथ अगर मान लीजे बी ने possession ले थी land की 6 मैने के लिए उसने possession रखी है लेकिन उसके बाद जाके वो contract cancel हो रहा है तो इस 6 मैने में A को जो भी profit या rents मिलता इस land का वो भी B से pay कराया जाएगा A को जब ऐसे contract को cancel कराया जाएगा यह पूरा सार है subsection 2 का I hope this is clear इसके बाद देखिए subsection 3 if the purchaser or lessee pays the purchase money or other sum which is ordered to pay under the decree within the period referred to in subsection 1 the code may on application made in the same suit award the purchaser or lessee such further relief as he may be entitled to including in appropriate cases all or any of the following देखिए subsection 3 मैं आपको brief कर देता हूँ बोल क्या रहा है अगर माल लीजिए अब भाई इसको तो 2 लाख रुपे देने थे अगर माल लीजिए जो समय fix किया गया है जिसके अंदर भी को 2 लाख रुपे देने से तो land उसको मिल जाता अगर ये पे कर देता है ये 2 लाख रुपे अगर भी पे कर देता है उस contract के चलते हैं उस contract के तहर्र तो भी यहाँ पे पे करने के साथ ही खुछ additional further relief एक तो वो specific performance तो मिली गया है further relief भी claim कर सकता है further मतलब possession तो साथ मुझे मिलेगी लेकिन उसमें separation करवाना है partition करवाना है इसके बारे में पहले भी पन्ने session में बात करिए है कि अगर माल लीजिए वो joint property थी दो भाई मिलके enjoy कर रहे थे तो अब जो नया तीसरा वेकिती आया है वो उसको तो अपना portion चाहिए ना separate तो partition भी यह plead कर सकता है इस तरीके के further separate possession के लिए भी यह plead कर सकता है that is subsection 3 that's it इसके बात subsection 4 कहता है no separate suit in respect of any relief which may be claimed under this section shall lie at the instant of a vendor और यहां जो भी चीज़ें जो चीज़ें आप section 28 में claim कर सकते हैं उसके लिए आप separate suit file नहीं करेंगे वो आपको यहीं claim करना है जो बेचने वाला था ए अगर माल लेजे हो यहीं claim कर सकता है cancellation of contract तो उसके लिए वो separate suit file नहीं करेगा same suit में करना है five cost के बारे में बात करता है कि यह जो पूरी proceeding होगी cancellation की इसकी जो cost पे करेगा वो विक्ती करेगा जिसको court direct करेगा court का description होगा इससे कितनी cost पसूल नहीं है so that is 28 I hope 28 is clear 28 बात कर रहा है कि एक party के favor में specific performance की decree हो गई है लेकिन फिर उस contract को cancel कराया जा रहा है कराने का ground क्या होगा पैसे नहीं दियो उसने सिंपल कि इसके बाद आजाई है ट्विंटी नाइन alternative prayer for recession in suit for specific performance कि ट्विंटी नाइन एक alternative prayer की बात करता है 29 कहता है कि अगर आप cancellation या या अगर आप specific performance का suit file कर रहे हैं तो as an alternative remedy आप cancellation of contract भी मांग सकते हैं देखिए भाई जब भी आप suit file कर रहे हैं specific performance का contract के तो हो सकता है court specific performance दे या ना दे तो अब उतना discretion नहीं है court का specific performance देने में it is a mandatory provision under section 10 की specific performance देना है लेकिन कुछ exceptions तो है section 14 section 16 ये तो है अगर मान लेजिए इन कारणों की वज़े से आपको लगता है कि हो सकता है मैं जो suit file कर रहा हूं specific performance लेने के लिए इसमें मुझे specific performance grant ना हो तो as an alternative remedy उसके specific performance के स्थान पे आप साथ में ये भी बोल सकते हैं अपनी प्लेंट में कि अगर specific performance कोड ग्रांट नहीं करता है इस contract की मुझे तो इस contract को cancel कर दिया जाए बशरते आप होने चाहिए cancellation के लिए जो अभी सब अपन ने पढ़ा ना कौन इंटाइटल होता कब होता वो होना चाहिए 29 मेर लिए declaration है कि आप specific performance मांगने गये है वहां as an alternate remedy आप cancellation भी मांग सकते हैं देखिए 29 में में लिखा है अगर आपने यह प्लीड किया है और कोड को भी सही लगता है तो कोड स्पेसिफिक परफॉर्मेंस अगर डिनाय करता है इन डाट किस आपको cancellation of contract की remedy दे सकता है बट इस discretion of the court section 30 काफी जादा important है लिए 28-29 प्री में बहुत जादा पूछे तो नहीं जाते हैं बट क्योंकि अब हम इतना ठीक ठाक तरीके से पढ़ रहे हैं कि आपको समझ में पूरी कहानी आजा इसलिए मैं उन provision का मीनिंग आपको जरूर बता दे रहा हूं बट जनरली पूछे नहीं जाते बट 30 वेरी इंपॉर्टन यह सीधे-सीधे पूछा जाता है जब भी कोट कैंसेल करेगा कोई कॉंट्राक्ट तो जिस पार्टी के फेवर में कैंसेलेशन हो रहा है उससे कोट एक्सपेट करता है कि वह भी कोटी करे कैंसेल तो हम कर रहे हैं कॉंट्राक्ट लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उस कॉंट्राक्ट के से अगर आपने कुछ बेनेफिट ले लिया है तो वह बेनेफिट तो आपको वापिस करना पड़ेगा जैसे माल लीजे मेरे पार्ट एक्सेस करके आपका consent obtained किया है तो ऐसे किस में क्या होगा अगर आप कोट के सामने यह प्रूफ कर देंगे कि मैंएट युइंफ्वेंस करके आपका consent लिया है तो कुझ आपके फिबर में कैंसल कर देग एस इंस्ट्रूमेंट को लेकिन अगर मान ली जे år्य है कि मैंने यह कि वो तो equity हो रही है लेकिन मेरे साथ अन्याई नहीं हो सकता ना मैंने दो हजार रुपय अगर advance आपको दे दी है तो वो आपको मुझा restore करने पढ़ेंगे यह कहता है section 30 on adjudging the recession of a contract the code may require that the party to whom such relief is granted to restore so far as may be any benefit which he may have received from the other party and to make any compensation to him which justice may require ठीक तो जो भी आपने benefit लिया है वो आपको restore करना पढ़ेगा दूसरी पार्टी को अगर cancel आप करवा रहे हैं contract ठीक I hope that is clear so that was about recession of contract cancellation of contract अब जो अगली remedy है chapter 5 में that is cancellation of instrument there are difference समझ लीजेगा देखिए भाई एक हमने पढ़ा अभी रेक्टिफिकेशन सुधार करते हैं आप इंस्ट्रूमेंट में पात हुई थी साथ हजार में पढ़ाने की लेकिन अस्ती हजार लिखा गया था तो उसको आप सुधरवा रहे हैं that is rectification contract cancel करने का मतलब अब हम अपना obligation फुल्फिल नहीं करेंगे contract आपने बहुत sequence में भी दी हैं ये आपने court के पास जाके उस contract को तो cancel करवा लिया है कि ये contract enforce नहीं होगा आपके against क्योंकि undue influence exercise किया था मैंने तो वो contract तो आपने cancel करा लिया है but that written statement that written contract is still with me मेरे पास है वो original जिस पर आपने sign करेंगे अब इसका further future में इस्तेमाल वो जो instrument है देखिए contract मतलब दोनों का obligation और उसको fulfill करना लेकिन वो contract जब लिखित है documented है that is an instrument तो आप contract तो cancel हो गया है कि ठीक है भाई या obligation आप अपना fulfill नहीं करेंगे आपको जरुवत नहीं है मुझे phone देने की लेकिन वो जो instrument है वो जो return contract का जो document है वो तो अभी भी exist कर रहा है और अगर उसका कोई misuse in future हो सकता है तो ऐसे case में आप court से ये relief भी मांग सकते हैं कि उस instrument को cancelled declare कर दिया जाए contract तो voidable था तो set aside करा दिया कि आपको obligation fulfill करना नहीं पड़ेगा लेकिन instrument अगर कोई ऐसा है जिसका misuse आके हो सकता है तो उस instrument को भी आप cancel करा सकते हैं that is also a remedy available under section 31 तो चलिए अब बात करते हैं आपने कांसलेशन आफ इंस्ट्रूमेंट की यह जो रेमेडिय है तो कि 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 सेक्षिन थर्टी वन इंस्ट्रूमेंट को कैंसल कर वा रहे हैं आप क्योंट में एक तो था रेक्टिफिकेशन चेंजिस कर रहे थे यहां आप कैंसल करा रहे हैं देखिए वेन कैंसलेशन में भी ओडर कभ कैंसलेशन आदर होगा इंस्ट्रूमेंट का एनी परसें अगेंस्ट हूम रिडन इंस्ट्रूमेंट इस वाइड और वोइड़ है कि उस इंस्ट्रूमेंट की वज़े से आपको इंजरी कॉल्स करी जा सकती है ऐसे केस में आप इंस्ट्रूमेंट का कैंसलेशन मांग सकते हैं में स्यूटू हाविट एडजर्ज वॉइड और वॉइड़ेबल आंड कोड में इन इस डिस्क्रेशन यह वाले जो डिस्क्रेशन अगर कोड चाहे तो उस डॉक्यमेंट को गर सकता है इसी के साथ सब्चेक्शन टू यह कहता है कि अगर वो रजिस्टर्ड है रजिस्ट्रेशन आक्ट से गवर्न हो रहा है तो इस कैंसलेशन के ओडर की एक कॉपी रजिस्ट्रार्स ऑफिस में भी भेज दी जाएगी जैसे माली जिस्टर्ड कॉंट्राइट था उसको रजिस्टर भी कराया था तो उस रजिस्टर के पास भी जाएगी इस ओडर की इस डिक्रेगी कि भाया थे इन्स्रुमेंट हॉस वीण डेक्लेड कांसल तो वह अपने एक इंस्ट्रुमेंट को पार्शली कैंसिल कर सकते हैं यह है इंस्ट्रुमेंट अब इसमें माल लीजें अलग-लग टर्म्स लिखें हैं एक-दो-तीन-चार-पांच तो इसमें से कुछ पार्ट भी आप कैंसल करा सकते हैं बशर्ते सेपरेबल होना चाहिए देख यह थर्टी से अलग-अलग तरीके के राइट कंफर किये जा रहे हैं लाइबिलिटी इसकी बात चल रही है और अगर वह सपरेबल है ऐसे कि इसमें पार्ट भी कैंसे पूरा इंस्रूमेंट कैंसल ना करके एक पार्ट जैसे मान लीजिए एक डीड बनाई गए उसमें एक फ्लाट कंवे क कि अगए एक विट्टी को फ्लाट दिया गया उसमें एक पीस ऑफ लेंड भी दिया गया उसमें गाली भी लग अलग-अलग तरीके के राइट दिये गए अब माल लीजिए लएंड के रिस्पेक्ट में कैंसलेबल है वो कैंसल हो रहा है इंस्रूमेंट तो इस है वो अभी भी वालेट रहेगा सिर्फ उसका एक पार्ट कैंसल किया जा सकता है ठीक यह कहता है 32 प्री के लिए बहुत important question है section number पूछा जाता है कि पार्ट में कोई instrument cancel हो सकता है इसका provision किदर दिया है और यह भी कि पार्ट में कैंसल हो सकता है या नहीं तो ध्यान रखिएगा पार्ट में भी एक instrument कैंसल हो सकता उसका एक पार्ट भी कैंसल हो सकता है और यह प्रोविजन दिया है section 32 में 32 में इसके बाद आ जाए 33 पावर तो रिक्वार बेनेफिट तो बी रिस्टोड और कंपेंसेशन तो भी मेड बेन इंस्ट्रूमेंट इस कैंसल और सक्सेस्वली रिजस्टेट आस बींग वॉइड देखें वाई यह बिल्कुल 30 की तरह है बहुत सिंपल है मैं आपको ब्रीफ बता देता हूं सिर्फ रीड करना रहेगा उसके बाद एक आपको यहांबे भी कोटी करनें की बाद चल रही है अगर मालीज इंस्ट्रूमेंट कैंसल हो रहा है और आउट ऑफ दाट इंस्ट्रूमेंट अगर किसी पार्टी ने कुछ बेनेफिट ले लिया है दूसरे से तो वह बेनेफिट उसे री स्टोर करना पड़ेगा या माइनर ने कोई बेनेफिट अप्टेन कर लिया है तो क्या वह लाइबल है उस बेनेफिट को वापिस करने के लिए मौरी बीवी वाला केस था जिस तरीके से उसका अंसर इस प्रोविजन में है देखिए इंपॉर्टन है यह काफी 33 प्रिलिम्स के लिए on adjudging the cancellation of an instrument the court may require the party to whom such relief is granted to restore so far as may be any benefit which he may have received from the other party and to make any compensation to him which justice may require तो भाई अगर आपने कोई benefit acquire किया है उस instrument से जिससे आप cancel करा रहे हैं तो आपको benefit restore करना पड़ेगा या फिर पार्टी को compensate करना पड़ेगा दूसरी पार्टी को उसके बाद इसका subsection 2 देखिए where a defendant successfully resist any suit on the ground अगर पहले तो आपने being a plaintiff कि आपने जाके court में suit file किया है cancellation का आपके favor में cancel हो गया suit तो आप compensate करेंगे one is that subsection 2 कहता है कि आपके against suit file हुआ था और वहां plead करके आपने instrument को cancel करवा लिया है तो आपकी भी responsibilities है where a defendant successfully resist any suit on the ground that the instruments ought to be enforced against him in the suit is voidable the code made the defendant has received any benefit under the instrument from the other party require him to restore so far as may be such benefit to that party or to make compensation for it तो आपको भी अगर आपने कोई benefit ले लिया है being the defendant तो आपको भी वो benefit restore करना पड़ेगा जैसे मान लीजिए वोई mobile वाली कहानी मैंने आपके against suit file किया specific performance का किसाब इनने contract किया था मेरे साथ कि अपना पचासदर का phone मुझे 5000 में देंगे वो दिलवाई है मैं जाता हूं code के पास ये relief मांगने आप वहाँ पर plead करते हैं किसाब contract तो cancel voidable है मेरे part पे इसलिए जो written instrument है इसको भी cancel कर दिया जाए तो अगर आप उस instrument को cancel करा रहे है इस ground पे कि वो voidable है आपके option पे ऐसे में मैं ये code ये करेगा कि अगर मैंने आपको 2000 रुपए advance दिये हैं अगर इंकॉंपिटेंट होने की वजह से आप ये प्लीड करते हैं कि this contract is void तो आपकी भी responsibility है कि अगर आपने कोई benefit लिया है तो आपको उसे restore कराना है but the difference is compensate नहीं कराएंगे अभी जो अपनने clauses पड़े सब section 1 पड़ा या फिर सब section 2 का clause A पड़ा इसमें आप देखिए last line में लिखा है such benefit to that party और to make compensation for it या तो वो restore करिये और अगर वो dispose of हो गया खतम हो गया तो compensate करिये लेकिन incompetent विक्ती से compensate नहीं कराते है या तो restore कराएंगे या उसकी estate से उसके पास उसके नाम पे जो property है उससे नुक्सान की भरभाई कराई जाए जाए that is the only difference भी देखिए that the agreement sought to be enforced against him in the suit is void by reason of his not having been competent to contract under section 11 of the Indian contract act the court may if the defendant has received any benefit under the agreement from the other party require him to restore so far as may be such benefit to that party to the extent to which he or his estate has benefited thereby उसको जितना benefit हुआ है उसकी property में जितना increment हुआ है उस benefit की वज़े से वो वापिस कर वाएंगे जैसे मानले जिए एक माइनर के सांथ agreement हुआ किसी वक्ती का और माइनर ने कुछ benefit obtained किया है out of that contract लेकिन बाद में माइनर प्लीड कर देता है कि यह तो वॉइड है और हम अपना obligation fulfill नहीं करेंगे लेकिन माइनर ने कुछ benefit ले लिया है उसकी property में कुछ increase हुआ है because of that benefit in that case माइनर से भी वो चीज़ वापस restore कराई जाएगी दूसरी party को that's what it says and this is very important सीधे सीधे ना clause का सवाल भी इदर problems में पूछ लिया जा सकता है आपसे so that's another relief cancellation of instrument इसके बाद बात करते हैं अगले relief की जो की है declaratory decree and that is very important मैं आपको पहले भी बताया है declaratory decree के purpose से भी means में सवाल आता है किस declaratory decree का purpose क्या है तो यह second last relief है आपके SRA के अंदर specific relief act के अंदर तो देखिए declaratory decree होता क्या है थोड़ा सा पहले एक बार provision पढ़ते हैं फिर मैं आपको उसका overview बताता हूं कि क्या है क्यों हो रहा है यह सारी चीज़े तो देखिए chapter 6 is declaratory decree section 34 केता है description of court as to declaration of status और right किस बात का declaration है status का declaration है या फिर right का declaration दो तरीके के declaration की बात है status या राइट देखिए तो यह जो declaration होगा यह या तो किसी legal character का declaration होगा या फिर यह declaration होगा किसी right का विच इस रिलेटेड टू प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी से रिलेटेड किसी राइट का declaration या फिर किसी legal character का declaration देखिए प्रॉपर्वेशन पढ़ते है फिरम बतातों आपको यह होता क्या है section 34 says discretion of court as to declaration of status or right any person entitled to any legal character और to any right as to any property किस चीज़ के लिए entitled होने चाहिए किसी legal character के लिए या प्रॉपर्टी से रिलेटेड किसी right के लिए may institute a suit against any person denying or interested to deny his title to such character or right कोई ऐसा वेक्ति जो एक legal character के लिए entitled है या किसी right के लिए entitled है property से related वो एक suit file कर सकता है ऐसे वेक्ति के against जो या तो deny कर रहा है उसके right को या deny कर सकता है in future उसके against आप पहले से एक declaration ले सकते हैं अपने favor में आगे लिखाया है his title to such character or right and the court may और यह discretionary right है court का and the court may in its discretion make therein a declaration that he is so entitled and the plaintiff need not in such suit ask for any further relief आप सिरफ declaration भी मांग सकते हैं यह कहता है एक suit में देख यह होता क्या है क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है legal character से मतलब relationship आपकी किसी के साथ यह legal character है आप इस मठ के मठादीश appoint होने के लिए entitled है that is a legal character कोई trust है आप उसके head बनने के लिए entitled है आप अपना right claim कर रहे है उसका declaration आप court से चाहरें court declare कर दे कि इस मठ के मठादीश हम ही बनेंगे that is legal character कोई woman court से यह चाहरे है कि वो declare कर दे that she is lawfully wedded to a person कि उसकी wife है lawful तो कि भाया पहले वो यह प्रूफ करेगी कि lawful wife है उसके बादी वो maintenance claim कर सकती है conjugal rights claim कर सकती है yes or no तो बिना further relief claim कि यह conjugal right या फिर maintenance claim कि आप पहले declaration ले सकते हैं ऐसे वक्ति के against जो deny कर रहा है माल लिजे एक woman जो एक person के against कर रही है कि वो उसका lawfully wedded husband लेकिन husband उसको deny कर रहा है कि रहा भाई यह हमारी बीवी नहीं है हमने lawfully शादी नहीं करी इससे तो wife ऐसे case में court से इस legal character के regarding a declaration की decree ले सकती है कि court declare कर दे that I am lawfully wedded to this person तो यह जो वेक्ति है husband he is denying the legal character and wife is pleading the same ऐसे case में declaratory decree का suit file हो जाएगा और अगर court को लगता है court का discretion है court decree दे सकता है ऐसे same as with right related to property आप claim कर रहे हैं कि इस particular farmhouse के owner आप है आपको लगता है कि या तो कोई already deny कर रहा है already कोई possession लेके बैठा है और farmhouse खाली नहीं कर रहा है या फिर माल लेजिए वो कबजा करने की कोशच कर रहा है अभी एक तो यह है कि already deny कर रहा है या फिर in future कर सकता है तो ऐसे व्यक्ति को जब आपको जाचना है कि वो in future deny कर सकता है या assert कर सकता है अपना कोई right up के against ऐसे case में भी आप declaratory decree ले सकते हैं लेकिन ये mere speculation नहीं होना चाहिए जैसे इसको एक example से अपन समझते हैं जैसे माल लेजिए सड़क पे एक आदमी जा रहा है एक छोटा सा बच्चा चार-पास साल का उसके पास आता उसका हाथ पगड़क कहता है पापा सकता है या यह यह legal character मुझसे मांग सकता है मेरे अगेंस कि मैं उसका father हूँ क्योंकि इसने सड़क पे हाथ पकड़के मुझसे बोला पापा घर ले चलो so this is merely speculation क्योंकि as such evidences नहीं है यहां उस चीज़ को proof करने के this is merely an speculation लेकिन एक illustration से समझी है कि कहां इस व्यक्ती के पास ऐसा अधिकार आएगा माल लेजिए यह जो व्यक्ती है let's say H H शादी करता है एक woman से W जो की already widow है और इसका एक बच्चा भी है she has a child as well child see इस widow से यह व्यक्ती शादी करता है यह व्यक्ती इस बच्चे को adopt नहीं कर रहा है या यह अपने यह husband इस child को अपना child recognize करना नहीं चाहता and he has that option ठीक कि वो चाहे तो deny वो शादी कर रहा है इस widow से लेकिन वो बच्चे को खुद का नहीं मानना चाह रहा है लेकिन इसने क्या क्या घर में रहना अलाव कर दिया कि चलो अब इससे शादी हुई है वाइफ है तो बच्चे को बोले है तो रह सकता है लेकिन वो अपना लीगल रेप्रेजेंटेटेव उसको बनाना नहीं चाहता है अपना चाइल्ड बनाना नहीं चाहता लेकिन यह जो वो में मान लेजे यह बच्चे का एड़मिशन कराने जाती है एक स्कूल में और वहाँ एड़मिशन फॉर्म में फादर्स नेम का जो कॉलम होता है उसमें एच का नाम लिख देती है तो अब इस तरीके के एड़मिशन कर सकता है अपना राइट अगेंस दी हजबंड ऐसे केस में एच में मूव तू दे कोट for having a declaratory decree under section 34 क्योंकि अब यहाँ प्रॉपर authentic evidences का creation हो रहा है सड़क चलते बच्चे ने हाथ पकड़के बोला वहाँ उसको हम यह नहीं कहेंगे that he is interested to deny the legal character है ना वहाँ पे वो interested नहीं माना जाएगा बड़ यहाँ माना जा सकता है because यहाँ पे proper evidences हो रहे हैं उस बात के so इस बात को समझेगा एक ऐसा वेक्ति जो deny कर रहा है already या in future कर सकता है ऐसे वेक्ति के against आप एक declaratory decree पहले से ले सकते हैं अब इस declaratory decree को लेने का purpose क्या है क्यों आपन यह declaration करवाने तो भाई देखिए stability in relation पहले ही वो नहीं तो फिर वो कोई बच्चा मेरी property में हिस्सा मांग सकता है इस से अच्छा आप court के पास जाके एक declaratory decree ले आओ against that child कि भाई मैं इसका father नहीं हूँ मैं इसका lawfully father नहीं हो और यह मेरा legal representative नहीं बनेगा यह declaration आप court से लिए है तो आप निश्चिन तो बजाएंगे basically यह purpose है declaratory decree का अगर माल ल land है जो है तो आपका लेकिन आपको अंदेशा है कि दूसरा विक्ति उस पर कबजा कर रहा है वो lawfully claim कर सकता है तो क्या होगा उस property को ना तो आप उस तरीके से enjoy करेंगे ना उसमें कुछ improvements कर पाएंगे माल लीजे land है उसका आप farmhouse बनाना चाहते हैं लेकिन आपी वो disputed है व उसने suit file कर दिया और कबजा कर लिया या फिर law के हसाब से suit file करके उसने हम से ले ली तो हम जो पैसा खर्च करेंगे उस land पर वह भी वरवाद हो जाएगा तो यह unstability खतम करने के लिए declaratory decree basically है इसका purpose basically है इस unstability को खतम करना ऐसे मैं आप जाके court से एक आप भले possession मत मांगो आप एक declaratory decree ले आईए वहाँ जाके कि साथ this land belongs to me आप यह declare करते जाए ताकि मैं इस जिन्त हो जाओं फिर मिरको उस पर विल्डिंग तानना में विल्डिंग ताननू farmhouse बनाना है farmhouse बना दूँ I hope you are getting this so that is the purpose behind declaratory decree ताकि आपको stability मिल जाए उस relation में या उस right से related चलिए एक चीज और जो इदर important 34 में वह आप देख पा रहे हूंगे 34 का जो main provision उसकी last line में लिखा है and the plaintiff need not in such suit ask for any further relief जरूरत नहीं है कोई और further relief आप सिरफ declaration मांग सकते हैं कि आप उनर इस घर के possession मांगने की जरूरत नहीं है आप सिरफ यह मांग सकते हैं एक woman सिरफ यह declaration मांग सकती है कि यह वक्ती मेरा husband maintenance अभी मांगने की जरूरत नहीं लेकिन इसका जो प्रवाईजो है वो contradictory बात करता है प्रवाईजो देखी आगे provided that no court shall make any such declaration where the plaintiff being able to seek further relief than a mere declaration of title permits to do so लेकिन प्रवाईजो कह रहा है कि court declaratory decree तब तक नहीं देगा जब तक उससे आगे होने वाले further reliefs वक्ती claim ना कर ले main provision कह रहा है कि आप बिना further relief मांगे सिरफ declaration मांग सकते हैं और प्रविजन प्रवाईजो कह रहा है कि court देगा नहीं लेकिन आपको आप मांग सकते हैं लेकिन court देगा नहीं सिरफ declaration साथ में और आगे कि जो reliefs हैं possession या फिर wife maintenance conjugal right further relief भी आप मांगे तब ही आपको declaration यह basically है multiplicity of suit को prevent करने के लिए और इसमें दोनों का interest protect होता है देखिए जो main provision है वो party को अधिकार देता है कि आप अभी सिरफ declaratory decree मांगिए उससे क्या होगा आपकी court fees कम लगेगी आप जितने ज्यादा relief मांगते हैं उत्ता ज्यादा court fee देनी पड़ती पैसा देना पड़ता है आप पहले सरफ लेकिन अगर आपने माल लीजिए declaratory decree की court fee करके suit file कर दिया और आपको लगता है अपने favor में आ रहा है जीत रहा है अपन वहाँ प्लेंट अपनी अमेंड करके अपनी प्लीडिंग्स अमेंड करके further relief claim कर लीजे ताकि जब court declaration दे उस समय उसके पास आपकी तरफ से already further relief claim हो चुका हो ऐसे केस में वह लेकिन court declaratory decree और further relief आपको दे देगा ताकि फिर आप multiple suit लेकर आए तो देखिए main provision party को अधिकार दे रहा है कि आप बिना further relief claim करे भी suit institute कर सकते हैं लेकिन court declaratory की decree तभी देगा जब further relief की उसमें होगा तो वो आप during the proceeding amend करके करेंगे किसलिए है ताकि party पे extra burden ना आए initially लेकिन court क की responsibility है कि further relief भी देना है ताकि multiplicity of suit ना हो एक बार आप declare कराएंगे दूसरी बार आप position लेने जाएंगे तो multiplicity of suit हो कि और ये procedure loss का सबसे basic purpose होता है कि multiplicity of suit ना हो court का समय वेर्थ ना हो अगर आपने CPC पढ़ा है तो आप इस बात को बहुत अच्छे से समझ रहोंगे तो दाट्स 34 declaratory डिक्री लीगल कारेक्टर मांग सकते हैं या प्रॉपर्टी से रिलेटेड राइट का declaration आप यहां मांग सकते हैं अगर मान लीजे आपने उस लैंड की जो अपन बात कर रहे थे भी डिक्लेरेटरी डिक्री में किसी वेक्ति जिसका आपको अंदेशा है कि यह कबजा करने की फिराक में उसके अगेंस्ट अगर आपने डिक्लेडरी डिक्रे लिगली है तो वो सिर्फ उसके अगेंस्ट है जनता जनारदन के अगेंस नहीं है, बाद में कोई और अगर suit file करता है उस land को claim करने का, तो वहाँ आप वो decree नहीं दिखा पाएंगे, कि हमने तो already decree ली हुई है, क्योंकि वो जो decree थी, वो इस बात की थी, कि उस व्यक्ति से better title आपका है, जैसे माल लीजे, आप A है, एक land है, जो आपके हिसाब से आपको belong करता है, और आपको अंदेशा है, कि एक व्यक्ति है B, यह हो सकता है, claim करे अपना right इस पे, तो यहाँ आपने B के against एक suit file किया, A जाता है court, और किसके against suit file करता है, court जाके B के against suit file करता और इसके against decree ले आता है, तो court ने इस decree के थुरू, आपको यह बताया है, कि B से better title आपका है, इसलिए B इस land को नहीं हतिया पाएगा, यह declaration है, यह नहीं है कि आप absolute owner होगा है, अब मालने जी एक नया विक्ति C, अगर suit file करना चाता है, और वो कहता है, कि वो entitled is land के लिए, तो यह suit file करेगा, court जाके, और यह जो आपने already एक declaratory decree B के against ले रखी, यह इस suit में किसी काम की नहीं होगी, क्योंकि आपको यहाँ यह proof करना है, कि आपका जो title है, जिस हग से आप इस land को अपना बोल रहे हैं, वो इस वेक्ति से better है, छी, इसलिए यह जो decree होती है, ध्यान रखना, प्री का question होता है, declaratory decree is in personem, party के against होती है, in rem नहीं होती, चली, I hope that is clear, इसके बाद आते हैं, अर्चनाक कहना है, सर पीडिएफ हिंदी में available करें, पीडिएफ तो ही नहीं, मैं तो सब बेरेक्ट से पढ़ रहा हूँ, मतलब ऐसी कोई चीज में नहीं पढ़ रहा हूँ, जो आपके बेरेक्ट, आपके अगा पास अगर डिगलॉट बेरेक्ट है ना, तो you can follow, जो मैं बोल रहा हूँ, मैं बेरेक्ट की लांगवेजी पढ़ के सुना रहा हूँ, मिर पस कोई PDF नहीं है बटा, असलिए लो बेरेक्ट में है, ये सब टेलेग्राम की PDF बेडिएफ तो सब रखी रह जाती है, असलिए ग्यान इस बेरेक्ट में है, बस आप डिगलॉट बेरेक्ट रखी है, ऐसारे का साथ में, आप हर बात समझ पाएंगे जो मैं कह रहा हूँ, आप उससे पढ़ते जाहिए, मैं हिंदी पढ़ नहीं पाऊंगा, क्योंकि मैंने लो अंगरेजी में किया है, तो मुझे इसके बाद अगर आप अपने डिगलॉट बेरेक्ट से हिंदी वाला पोर्शन भी पढ़ेंगे ना, आपकी समझ में आएगा वो, चलिए इसके बाद आते हैं, अपन पार्ट थ्री पे, दाट इस प्रेवेंटिव रिलीफ, जो मैंने आपको कहा, प्रेवेंटिव रिलीफ मतलब कोई चीज होने वाली है, उसको होने से रोकना, प्रेवेंटिव मतलब क्या होता है, होने से रोकना, प्रेवेंटिव रिलीफ, तो देखिए भाई, या तो हो रही है, या होने वाली है, उसको आप प्रेवेंटिव करना चाहते हैं, प्रेवेंटिव रिलीफ के लिए कौन सी रेमेडी रिलीफ अवेलेबल है यहां इंजंग्शन डाट इस दी लास्ट रिलीफ जिसके बारे में हमें ऐसारे में बात करनी है इंजंग्शन देखिए बाई इंजंग्शन का कॉंसेप्ट आप सबने सीपीसी में भी ठड़ा है कि अभी प्रिमियर हुआ था सीपीसी को पूरा एक दिन में उसमें भी इंजंग्शन की बात करता है सीपीसी लेकिन हमारा जो ऐसारे है गलाट जो है यह जिस पिपरेरी नहीं है यह जो हमारा SRS है एलग लग तीन तरीके के इंजसों की बात करता है पहले मैं आपको तीनों ब्रीफ कर देता हूं कि उसके बाद अपन प्रोविजन पर आएंगे तो इंजंग्शन जो असल nei मैं वह तीन तरीके के हैं एक तो आपका temporary injunction है जो CPC में भी था, दूसरा आपका perpetual injunction है और तीसरा है आपका mandatory injunction, ठीक तो ये तीन तरीके के हैं, सबसे पहला आपका temporary injunction, एक होता है आपका perpetual injunction, और तीसरा होता है आपका mandatory, mandatory injunction, देखिए भाई, temporary injunction पहले brief कर दूँ, क्या होता है, कैसे use होता है, देखिए, temporary और perpetual, दोनों इस respect में use होते हैं, कि आप किसी व्यक्ति को कुछ करने से रोक रहे हैं, इस sense में use होते हैं temporary और perpetual, mandatory अलग है, उसकी बात अभी करता हूँ, temporary injunction का purpose है, temporary injunction जो मिलता है, वो during the proceeding मिलता है, decree के form में नहीं मिलता temporary, temporary during the proceeding, क्यों मिलता है, कैसे मिलता है, समझ लेगा, जैसे मान लीजे, मैंने आपके against, एक suit file किया है, defamation का, कि भाई, आपने मेरे against, जैसे मान लीजे, आपने मेरे against, एक social media पर post डाल दिया, कि insert को कुछ पढ़ाना नहीं आता है, बहुत खराप पढ़ाते हैं ये, और पता नहीं कि उनने अपने एक YouTube चैनल बना रखा, इस तरीके से एक defamatory post आपने मेरे against कर दिया है, अब मैं जाके जब court में ये suit file करूँगा कि साब, इस student ने मेरे against defamatory suit file किया, आप मुझे compensation damages दिलाई है, तो वहाँ सबसे अपसूट तो चलेगा, it will take time, पहले मैं एक relief मान सकता हूँ कि साब आप एक काम करिया कि जो इसने post लिखा है, इस post को आगे circulate fullness पहले रोख दीजिए, status q maintain करिये, क्या कहते हैं से status q, status q मतलब as it is, जिस position में हैं वैसा ही रहे, changes आगे ना हो, मैं court से सबसे पहले कहूंगा कि साब ठीक है, अभी आप proceeding करेंगे, तब पता चलेगा वो defamatory है कि नी, क्योंकि अगर आप dot आपने पढ़ा है, defamation के लिए कुछ essentials हैं जो proof करने पढ़ेंगे, अगर मैं कह रहा हूं कि आपने मेरे against defamatory post डाला है, तो सबसे पहले तो मुझे ये proof करना पढ़ेगा कि वो post defamatory है, repetition को harm कर रहा, दूसरा, वो false है, अगर सही है, true है, तो defamation नहीं है, अगर मुझे ये proof करना पढ़ेगा कि false है, उसका publication हुआ, ये सब मुझे proof करना पढ़ेगा, तब जाके मेरे favor में decision आएगा quote का, कि हाँ भईया, मेरे against defamatory है, लेकिन जब तक वो कारेकराम होगा, तब तक ये, जो post आप compensation लोगा, क्योंकि मुझे भी नहीं पता हुगा, कि कितने लोगों तक वो post पहुँच गया, इसलिए अभी जब मैं suit file करूँगा, defamation का, सबसे पहले मैं quote से plead करूँगा, एक temporary injunction, temporary injunction मतलब, मैं quote से आगरे करूँगा, कि जिस बच्चे ने post डाला है, उसका sharing option बंद करा लिजे कि वो post share ना हो पाए, आगे कोई उसको share ना करे, सबसे पहले मेरे को आप ये remedy करे, मान लिजे किताब में आपने मेरे against publication किया है defamation का, तो मैं quote से कहूँगा, कि साब इस company को आप prevent करिये, कि इस किताब की और copies ना छापे, सबसे पहले आप इसको ये रोकिये, ये temporary relief मे आगे उससे और नुकसान ना हो, ऐसी property के respect में हो सकता है, अगर मान लिजे मैं किसी property का suit file कर रहा हूँ, और मुझे ये, मान लिजे आप के पास possession है, किसी property की, और मैं उस property को claim कर रहा हूँ, और मुझे अंदेशा है कि जब तक ये suit decide होगा, तक तक तो आप property alienate कर दोगे, ब कोई changes ना करे उस property में, आप पहले ये रोख दीजे, मुझे अगर specific performance कराना है, मान लिजे मेरे आपके बीच contract हुआ कि आप अपना mobile phone मुझे बेचेंगे, मुझे पता चला है कि आप अपना phone किसी और को बेचने वाले हैं, rate of performance के पहले, तो भाया specific performance तो मैं तब लूँँगा जब वो mobile phone आपके पास होगा, अगर मुझे अंदेशा है कि वो phone आप कहीं और ही टिकाने वाले हैं, तो court से में पहले का हूँँगा साब उसको रोखिए, तो basically subject matter को prevent करने के लिए, preserve करने के लिए temporary injunction होता है, during the proceeding किसी भी stage पे मांगा जा सकता है, ये final नहीं होता और ये merit प पे decide होनेगा मतलब, भाई अभी ये proof नहीं हुआ है कि वो statement defamatory है या नहीं जो आपने मेरे against publish किया है, वो तो suit खतम होने पे होगा, तो ये जो injunction है, ये इस ground पे नहीं दिया जाता temporary injunction कि case में merit है, या नहीं मैं ये proof कर पाऊंगा, या नहीं defamatory है या इस पे नहीं, इस बा होगा और उसको आगे share होने से रोक दिया जाए, तो तुम्हारा कितना interest effect होगा, इस balance को देखते हुए court temporary injunction grant करेगा, और जो मैंने आपको example दिया, obviously इस case में court, अभी merit नहीं पता, कि वो actual defamatory है, या नहीं defamation है, या नहीं सब नहीं पता, अभी हमें सिर्फ इतना पता है कि भाई ये statement दिया है, और अगर ये आगे तक रहा और बाद में जाके ये decide हुआ कि हाँ ये defamatory है, तो मेरे को इस तरीके का loss होगा, जिसको repair कर पाना संभव नहीं होगा, तो temporary injunction during the proceeding दिया जाता है, पहली चीज़, दूसरी चीज़, ये जो temporary injunction है, ये merit पे नहीं दिया जात और ये permanent नहीं होता है, अभी injunction लगा दिया, बाद में मानली जे suit का decision आया, और court में ये proof हो गया, कि वो statement defamatory नहीं है, मानली जे ये proof हो गया, कि वो statement true है, सच है वो बाद, तो defamation नहीं है, तो फिर आगे आप, फिर आप share करते रही है, अभी हमने रोग लगवाती है, ये share क जो होता है, perpetual का मतलब हमेशा के लिए, that is perpetual, तो हमेशा के लिए injunction जो लगवाया जाता है, ये कैसे लगवाया जाता है, ये decree के थो, जो final decree आती है, उसमें आता है perpetual injunction, जैसे मानली जे मैंने जो आपको post वाला example दिया, जब ये suit, अभी तो मैंने temporary injunction मांगा है, जब ये suit finally decide ह होगा, उसका judgment अगर मेरे favor में आगया कि हाँ, ये statement defamatory है मेरे against, तो फिर मैं court से क्या कहूंगा, कि साब आप कभी भी ये post share नहीं होगा social media पे, कोई भी वेक्ति या आप उस चीज़ को किसी और के साथ अब आगे कभी भी share नहीं करेंगे, that is perpetual, permanent, कि अब आप नहीं कर सकते share अगर वो किताब चापी है किसी नहीं, जिसमें मेरे against बाते लिखी हुई है, तो temporary में तो ये है कि जब तक further order नहीं आ रहा, court का या suit decide नहीं हो रहा, तब तक आप copies print नहीं करेंगे, लेकिन अगर end में decree मेरे favor में आई है, तो वहाँ decree के through perpetual injunction impose होगा, और उसके तहत कहा जाए कि अब कभी भी किताब की कोई copy published नहीं होगी, कोई copy of publish आगे करी ही नहीं जाएगी, that is perpetual injunction जो permanent nature का होता है, और decree के through दिया जाता है, इसी से associated है mandatory भी, mandatory injunction भी इसी से associated injunction है, कहने का मतलब mandatory के लिए prerequisite है, परपीचल, obligation breach हुआ हो आपका, तभी mandatory भी मिलेगा, देखिए इसमें क्या होता है, परपीचल क्या है, majorly किसी विकति को आप prevent कर रहे हैं कुछ करने से, रोक रहे हैं, stay कर रहे हैं, prevent कर रहे हैं या stay कर रहे हैं, विकति को रोक रहे हैं कुछ करने से कि आप publish नहीं होगा statement, अब copies published नहीं होंगी किताब की, कई बार ऐसा होता है, कि यह जो आप preventive action ले रहे हैं, सिरफ रोकने का, to stop someone, यह हमेशा case में justice ना करें, ऐसा भी हो सकता है, justice may require कि कुछ positive act भी करवाया जाए, तब complete justice होगा इस case में, सिरफ रोक देने से काम नहीं बनेगा, कुछ affirmative act भी करवाना जरूरी है, अगर ऐसी situation, and that is completely discretionary, अगर court को लगता है, कि कुछ affirmative action भी करवाना है, पार्टी से तब complete justice होगा इस case में, वहाँ issue होता है, mandatory, क्योंकि यह क्या है, affirmative action, affirmative मतलब कुछ positive act, बताता हूँ मैं आपको, with example sees को, जैसे माल लीजे, वही है कि किताब, मेरे against किताब पब्लिश करी है, आपने, अब हमने temporary induction के तो यह किया, कि जब तक suit decide नहीं हो रहा, तब तक puppies और प्रिंट नहीं होगा, पर future induction से यह हो गया, जब यह decide हो गया, कि वो defirmatory है, पर future induction से यह हो जाएगा, कि आप इसकी और copies published, लेकिन जो already published हो चुकी है, उनका क्या, तो court हो सकता है, उस publisher को, complete justice क्योंकि इस case में तभी होगा, जब court publisher को यह order करे, कि जितनी copies already published आपने करी, उनको destroy करिये, that is an affirmative, एक तो यह, कि आगे यह नहीं करना है, यहाँ order यह होगा, कि आपको यह करना है, that is affirmative action, कि भाईया, जितनी copy आपने publish करिये, सब जलाओ, ताकि वो किसी के हाथ ना लगे आगे, that is mandatory injunction, आपने जो post जाला है, share करने से तो रोक दिया, लेकिन जब आपको यह order देगा, quote, at the end, decree के form में, कि भाईया, आगे तो circulate नहीं करना है, और जो post जाला है, उसको हटाईए, delete करिये, that is mandatory injunction, इसको अपन कहते हैं, mandatory injunction, I hope that is clear, perpetual और mandatory, समझ मैं आपको दोनों के बीच का difference, perpetual में basically आप रोक रहे हैं, permanently कुछ करने से, mandatory में कई बार होता है, justice complete नहीं होगा, ऐसे case में, तो आप उससे affirmative action भी करा रहे हैं, that's mandatory injunction, and I hope that is clear, तो थोड़ा सा में provision पढ़के, इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा और बहतर तरीके से बता देता हूँ, अब देखिए ज़रा 36, preventive relief how granted, preventive relief is granted at the discretion of the code, by injunction, temporary और per future, preventive relief कैसे दिया जाएगा, injunction के थूँ और तीन तरीके के, sorry, यहाँ पे दू तरीके के injunction की बात करिए, temporary और perpetual, temporary और perpetual को define कहां किया है, 37 में pre का बहुत important सवाल है, ध्यान रखिएगा, temporary and perpetual injunctions, temporary injunctions are such as, are to continue until a specified time, तो temporary injunctions क्या होते हैं, एक specified time तक continue होंगे, और until the further order of the court, या फिर जब तक further order नहीं देगा code, तब तक temporary injunctions, अगले दो मेने के लिए हो सकता है, 10 दिन के लिए हो सकता है, 2 दिन के लिए हो सकता है, जब तक further order ना है, तब तक के लिए temporary injunctions हो सकता है, और until the further order of the court, and they may be granted at any stage of a suit, किसी भी stage पे grant किया जा सकता है, perpetual जो है, वो सिरफ decree से होगा, लेकिन temporary किसी भी stage पे हो सकता है, and are regulated by the CPC, regulate किसे होते हैं CPC से, क्योंकि CPC में भी temporary injunctions की बात करी गई है, subsection 237 का, देखिए, 37 में आप प्री से दोनों तरीखे के सवाल पूछे जाएंगे, temporary injunctions किस subsection में है, और perpetual injunctions किस subsection में define किया है, दोनों आपको पता होने चाहिए, subsection 2 देखिए, अब perpetual injunctions can only be granted by the decree, made at the hearing, and upon merits of the suit, ये दोनों बाते मैंने आपको बताएं, decree के form में दिया जाएगा, grant होगा, और suit की merit पे decide होगा, the defendant is thereby perpetually enjoined from the assertion of a right, or from the commission of an act, which would be contrary to the rights of the plaintiff, permanently रोक दिया जाएगा, आपको एक काम करने से, that is perpetual injunctions, इसके बाद, chapter 8 जो है, वो specifically deal कर रहा है, perpetual injunctions को कि कौनसी वो situations है, क्या चीजें हैं, उसके बारे में पता रहा है, तो चलिए 38 provision पढ़ते हैं, 38 कहता है, perpetual injunctions when granted, subject to the other provisions contained in, or referred to by this chapter, a perpetual injunctions may be granted to the plaintiff, to prevent the breach of an obligation existing in his favor, देखिये, किसी भी obligation के breach करने से, रोकने के लिए एक वेक्ति के against, perpetual injunctions आ सकता है, obligation का breach मतलब, example जे समझे, जैसे माले जिए, एक patient किसी doctor के पास जाता है, अपना treatment कराने के लिए, और वहाँ जब वो जाता है, तो कोई communicable disease, या कुछ इस तरीके की disease, जो commonly social parlance में, जिसे अच्छा नहीं समझा जाता है, ऐसी disease diagnose होती है, पता चलता है, कि इस तरीके की disease है, और report है, उस doctor के पास उस disease की, अगर मान लिजिए वो doctor, अगर मान लिजिए वो doctor धंकी देता है patient को, कि मैं public को बता दूँगा, या यह जो तुमारी report है, वो मैं public कर दूँगा, अगर मान लिजिए इस तरीके की कोई धंकी देता है doctor, तो वो अपने obligation का breach कर रहा है, because doctor is under a legal obligation, कि वो patient की जो reports है, वो सब information है, वो confidential होती है, वो reveal नहीं कर सकता, आपको लगता है कि वो reveal करेगा, ऐसे कि इसमें आप court से perpetual injunction मांग सकते हैं, उस obligation के breach को रोकने के लिए, आप एक order pass करवा सकते हैं, किस के against, उस doctor के against, उसको आप हमेशा के लिए रुख सकते हैं, कभी भी तुम हमारी personal information reveal नहीं करोगे, that can be a perpetual injunction, subsection 2 देखिए, अब देखिए, अगर आप किसी को contract का breach करने से, कोई obligation जो contract के तहत लिया गया है, दो parties के बीच contract हुआ, आपको अंदेशा है कि, सामने वाली party अपना obligation फुल्फिल नहीं करेगी, उसको रोकने के लिए आप perpetual injunction ले सकते हैं, लेकिन उसके जो principle है, वो कहां से गवान होगे, chapter 2, specific performance, उसी को अपने specific performance है, ऐसे कि इसमें injunction लेने की ज़रूरत नहीं, आप specific performance लेंगे ना उतर, क्या आप उससे obligation फुल्फिल कराएंगे, तो उसके लिए हमारे पास already एक chapter है, उसी का जिक्र बस subsection 2 कर रहा है, इसके बाद subsection 3 देखिए, मैंने कल भी आपको trust के बारे में, पहला session जो आपने specifically factor किया है, उसमें भी trust के बारे में बताया था, एक वेक्ति टेक केर करने के लिए assign किया जाता है, ultimate beneficiary, कोई और है, तो जिस वेक्ति को care करने के लिए assign किया गया है, अगर अंदेशा है कि वो ही claim करने लगेगा अपना right over the property, ऐसे केस में जो beneficiary है वो for future injunction obtain कर सकता है against the trustee, भी देखिए, वेर देर एक्जिस्स्टेंट फोर ascertaining the actual damage caused or likely to be caused by the invasion, अगर मान लेजिए ऐसी कोई चीज है जहां actual damage ascertain ही नहीं हो पाएगा, कि अगर उसने वो act कर दिया, property को damage पहुचा दिया, तो actual damage ascertain ही नहीं कर पाएगे, जैसे कल भी मैंने आपको specific performance में इसका example दिया था, कोई antique चीज है, कोई antique चीज है, मेरे पास 100 साल पुरानी एक कार है, अब मुझे अंदेशा है कि ये वक्ति उसको तोड़ रहा है या उसके अपना right claim कर रहा है, और अगर ये चीज उसके पास पहुच गए, तो मैं damage ले ही नहीं पाऊंगा, क्योंकि ascertain करना मुश्किल है कि उसकी कीमत क्या होगी आज की rate में, ऐसे cases में भी मैं perceptual injunction ले सकता हूं कि ये वक्ति इस गाड़े के आसपास नहीं देखेगा, या इसको use नहीं करेगा, या इसको इसके उपर अपना right assert नहीं करेगा, ऐसा injunction में ले सकता हूं क्योंकि उस case में damage ascertain करना, calculate करना संभव नहीं होता, इसके बाद C है where the invasion is such that the compensation and money would not afford adequate relief, C है कि जहाँ पैसे में अगर compensate कराया जाएगा तो वो adequate relief नहीं होगा, इसका भी example मैंने आपको इस specific relief के session में दिया है, कोई चीज emotional value की है मेरे लिए, जिसकी पैसे से भरपाई नहीं की जा सकती, जैसे मैंने आपको example दिया था, कि आपके grandfather की एक watch है आपके पास, अब उससे एक emotional value attached है, उसको कोई damage पहुचा देगा, तो उसकी भरपाई पैसे से नहीं हो पाईगी, तो ऐसे cases में आप उसको damage पहुचाने से रुकुवाने के लिए, perpetual injunction obtain कर सकते हैं, यह सिर्फ illustrative तरीके से बताया गया है, कि किन किन situation में आप एक perpetual injunction ले सकते हैं, देखिए, where the injunction is necessary to prevent a multiplicity of judicial proceedings, माल लीजिए, multiplicity of judicial proceeding को रोकने के लिए, अगर injunction की ज़रुवत है, वहाँ भी perpetual injunction हो सकता है, कैसे होगा, जैसे माल लीजिए, for an example, एक village है, इस village का एक particular land है यह, और A का कहना है, उस village में रहने वाले व्यक्ति, A का कहना है कि this land belongs to him, यह जो portion है, this belongs to him, बाकि इस गाओं में जित्ते लोग रहते हैं, B, C, D, E, F, यह जो लोग रहते हैं इस गाओं में, उनका कहना है कि यह public land है, यह किसी private person का नहीं है, यह public land है, सब इस पे आजा सकते हैं, but A is asserting his right on that, अब इसके लिए B भी suit file कर रहा है, इस declaration के लिए, C भी suit file कर रहा है, D भी कर रहा है, कि यह public way है, तो इससे क्या हो रहा है, multiplicity of proceeding हो रही है, ऐसे case में, A, एक perpetual injunction मांग सकता है, कि साब इन सब को रोकिए, एक suit file करिए, court क्या direct करेगा, perpetual injunction के थूँ, कि यह multiple suits file मत करिए, इसकी जगे पे, एक representative suit का concept है, CPC में, सब के भी हाफ पे, एक suit file हो जाएगा, वो करिए, तो multiplicity of suit को रोकने के लिए भी, perpetual injunction grant किया जा सकता है, that's 38, I hope that is clear, समझ में आ गया भी यह, illustrations हैं कि कहां कहां, perpetual injunction grant हो सकता है, इसके बाद देखिए, 39 mandatory injunction, meaning मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, mandatory injunction का, जहां आप affirmative action कराते हैं, क्योंकि, जो आप रोकने वाला act कर रहे हैं, वो हमेशा justice नहीं कर रहा, और पूरे SRA का purpose ही ही है, so देखिए, mandatory injunction, when to prevent the breach of an obligation, it is necessary to compel, it is necessary to compel, the performance of certain acts, which the court is capable of enforcing, the court may in its discretion, grant an injunction to prevent the breach, complaint of, and also to compel performance of the requisite act, उस act को perform करने का order भी, mandatory injunction के थूर दिया दा सकता है, जो मैंने आपको एक्जांपल बताया, कि post को आगे share नहीं करना है, ये तो order देगा ही, साथ में ये भी बोल देगा, कि post delete करिए, किताब जला दीजिए, करता है, कि जितनी हो गई है पबलिश, उनको destroy करिए, ये act, चेक, so that's mandatory injunction, इसके बाद आजाईए section 40, damages in lieu of, और in addition to injunction, ब्रीफ कर दे रहा हूं, जब आप injunction का suit file कर रहे हैं, injunction के साथ-साथ, आप damage भी claim कर सकते हैं, या in alternation, कि ठीक है, injunction नहीं तो damage, दोनों तरीके से आप, in addition, और in lieu of, या तो injunction मिल जाए, या damage मिल जाए, ये भी आप plead कर सकते हैं, आप ये भी plead कर सकते हैं, कि आप perpetual injunction भी दीजिए, कि अभी ये post कभी share ना हूं, और अभी दक जो मेरा नुकसान हुआ, उसका damage भी मुझे दीजिए, ये दोनों चीज़ें भी claim करी जा सकती है, बस इतना लिखा है section 40 में, बहुत important है, लेकिन section 40, section number, पूछा जाता है सीदे सीदे, कि क्या injunction के suit में, आप damage भी claim कर सकते हैं, the answer is yes, and the provision for the same is section 40, देखिए 40 में लिखा है, बहुत जादा इंपॉर्टन प्रोविशन है 41, कहां injunction ग्रांट नहीं किया जाएगा, that is 41, injunction when refused, कब injunction देने से मना करेगा code, यह सारे ground important है, brief में सबका मतलब आपको बता देता हूँ, an injunction cannot be granted, यह में लिखा है, to restrain any person from prosecuting a judicial proceeding, pending at the institution of the suit in which the injunction is sought, unless such restraint is necessary to prevent a multiplicity of proceeding, रेखिए, सबसे पहले यह कहा गया है, कि कहां कहा injunction आप, नहीं मांग सकते, section 41 इस चीज़ की बात कर रहा है, सबसे पहले section 41 यह कहता है, कि judicial proceeding को prevent करने के लिए, आप injunction नहीं मांग सकते, आप यह इस चीज़ का suit file नहीं कर सकते, कि यह वेक्ति case file नहीं करेगा, legal proceeding वेक्ति का अधिकार है, उसे injunction के थुरू रोका नहीं जा सकता, अगर आप अपने injunction में यह मांग रहे हैं, कि इस वेक्ति को suit file करने से रोक दीज़े, तो यह नहीं होगा, यह सिर्फ कब होगा, जब multiplicity रोकने के लिए जरूरी है, जो अभी मैंने आपको example दिया, multiplicity of proceeding को रोक सकते हैं, लेकिन अगर उस वेक्ति के पास अधिकार है, एक suit file करने का, आप उसको वो भी करने से रोक रहे हैं, तब injunction grant नहीं होगा, that's A, B देखिए, to restrain any person from instituting or prosecuting any proceeding in a court, not subordinate to that from which the injunction is sought, injunction अगर legal proceeding को रोकने का दिया भी जा रहा है, माली जो multiplicity रोकने के लिए भी है, तो वो हमेशा subordinate court को दे सकते हैं, एक court अपने से higher court को injunction issue नहीं कर सकता, proceeding करने का, एक lower court ये injunction order पास नहीं करेगा, कि वो अपने higher court को proceeding करने से रोक दे injunction के थुरू, ये injunction allowed नहीं है, यहाँ पे injunction refuse हो जाएगा और बहुत obvious सी बात है, subordinate court कभी नहीं दे सकता, higher court को, C, to restrain any person from applying to any legislative body, किसी व्यक्ति को आप legislative body के पास apply करने से भी नहीं रोक सकते, जैसे मान लेजे किसी area में बहुत गंदगी हो रही है, ये सफाई नहीं हो रही वहाँ daily basis पे, अब वहाँ की जो जनता है, decide करती है कि भाई हम तो विधान सभा जाएंगे, और वहाँ पे application देंगे, विधान सभा में जाके, किसाब हमारे नहीं तो सफाई नहीं होती, तो विधान सभा इसा legislative body, वहाँ जाके आप अपने right के लिए fight करना चारहें, अपने application देना चारहें, इसके regarding भी court कोई injunction नहीं देगा, इस चीज़ को किसी वक्ति को legislative body के पास जाके apply करने से, रोका नहीं जा सकता injunction के थूरू, अगर injunction में आपके demand कर रहे हैं, तो injunction आपका refuse हो जाएगा, इसके बाद deed a.k. to restrain any person from instituting और prosecuting any proceeding in a criminal matter, criminal proceeding पे भी injunction applicable नहीं है, आप किसी वक्ति को criminal proceeding करने से नहीं रोक सकते injunction के थूरू कि आप case file नहीं करोगे, ये भी नहीं होगा, e. to prevent the breach of a contract, the performance of which would not be specifically enforced, आप किसी वक्ति को contract का breach करने से भी नहीं रोक सकते true injunction, ऐसे contract जिन में specific performance grant नहीं की जा सकती, भाई देखिए, अभी हमने 38 में भी पढ़ा, कि contract का obligation अगर आपको fulfill कराना है, तो उसके लिए आप perpetual injunction या mandatory injunction मांगने की बज़ाए, आप क्या करेंगे, chapter 2 SRA का वहाँ से specific performance, आप obligation ही fulfill कराना है, या obligation का breach करने से रोकना है, जैसे मान लिए, मैंने obligation लिया है पढ़ाने का, आपके साथ, under a contract, तो आप जाके specific performance मांगे, आप injunction थोड़ी मांगे, same way में ये कहरा है, कि अगर वो obligation ऐसा है, जिसके लिए specific performance grant नहीं हो सकती, तो वहाँ injunction allowed नहीं होगा, जैसे पढ़ाने का obligation, मैंने आपको पहले ही बताया है, जो personal qualification पे based obligation है, उसका specific performance quote नहीं देता, तो यहाँ आप मुझे अपने इस obligation का breach करने से रोकने के लिए injunction भी नहीं ले सकते, आप मुझे रोक नहीं सकते, मैं माल लीजे मिने contract भी किया है कि मैं आपको पढ़ाऊंगा और मैं पढ़ाने से मना करता हूँ, तो आप उसके लिए injunction अप्टेन नहीं कर सकते मेरे against damage ले सकते हैं, injunction अप्टेन नहीं कर सकते हैं, F. To prevent on the ground of nuisance, an act of which it is not reasonably clear that it will be a nuisance, कहने का मितलब, कोई ऐसा act हो रहा है, जिससे यह अंदेशा है कि आपके against nuisance होगा, बट अभी actually हो नहीं रहा है, speculation पर आप injunction नहीं ले सकते हैं, जैसे माल लीजे इस प्रमाइस में मैं classes conduct करता हूँ, इसके बगल में जो प्रमाइस है, अगर मैं देखता हूँ, वो किसी बंदे ने खरीदा है, जिसके माल लीजे marriage halls, party halls हैं, और मैंने देखा कि उसने समाल लावा के रख दिया है, और मुझे यह अंदेशा है कि भाईया, इधर पर marriage hall बनाएगा, बड़े-बड़े टीचे लगाएगा, और दिनमर शोर करेगा, नूसंस मचाएगा, मेरे प्रमाइस के अगेंस, तो ऐसे cases में मैं अभी induction अप्टेन नहीं कर सकता, जब तक कुछ substantive मिरे अगेंस्ट होना, speculation के basis पे में इंजंक्शन नहीं ले सकता, इसके बाद चिरी देखिए, to prevent a continuing breach in which the plaintiff has acquinsed, acquinsed मतलब सहमती, consent दे देना, आपके against कोई continuous nuisance create कर रहा था, और आपकी implied सहमती है उसमें, तो later stage पे आप जाके उसके against injunction अप्टेन नहीं कर सकते, जैसे मैं इस प्रमाइस में पढ़ा रहा हूँ, बगलबले प्रमाइस में संगीत की class चल रही है मानलीजिये, काफी टाइम से चल रहे है, मैंने कभी उस बात को oppose नहीं किया, इसका मतलब implied consent है, अब किसी एक दिन छह मैंने साल भर बाद मिर कोज समझ आता है, यार नहीं इसको बंद करा हूँ, अब अगर मैं injunction मांगने जाऊंगा तो court में refuse, क्योंकि continuous nuisance था वो मेरे against, और मेरी उसमें implied सहमती court consider कर सकता है, इसके बाद देखिए, when equally efficacious relief can certainly be obtained by any other usual mode of proceeding except in case of breach of trust, मान लेजे, कोई और remedy आपके पास available है injunction के अलावा, तो आपको वो मांगना है, जैसे मान लेजे, एक woman को लग रहा है कि एक husband, उसका husband, किसी और woman से शादी करने वाला है, या उसके साथ रह रह रहा है, तो वो prevent कराना चाहती है, तो यहाँ उसके पास already law में एक remedy available है, जिसको हम कहते है, restitution of conjugal right, वो restitution of conjugal right की remedy मांग सकती है, कि वो husband उसके साथ आके रहे, उसके लिए उसको ये injunction मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगे, कि आप उसको रोकिये, दूसरी woman के साथ रहने से, आप वहां conjugal right की remedy मांगिये, कि वो husband आपके साथ आके रहे, that is a better remedy, जहाँ कोई और better remedy अवेलेबल है law में, आपको वो मांगना है, कोड ऐसे cases में injunction grant नहीं करता, ह ये हैं infra projects के बारे में, हमने पहले भी section 20A में पड़ा है infra projects, अगर कोई injunction ऐसा है, जो किसी infrastructure project के timely completion में hindrance बनेगा, उसको रोकेगा, ऐसे case में भी कोड injunction grant नहीं करेगा, इसके बाद आई है when the conduct of the plaintiff or his agent has been such as dis entitle him to assistance of the court, कहने का मतलब आपके खुद के हाथ गन्ने है, आपने खुद कुछ fraud fraud कर रखा है, और उसी में आप injunction मांग रहे हैं दूसरी party के अगें, तो कल भी अपन ने देखा थे भाई, ऐसारे पूरा का पूरा ना equity पे waste है, और ये court आपके सांथ equity तभी करेगा जब आप सही है, अगर आपके पार्ट पे fault है, तो आपके favor में injunction कभी नहीं जाएगा, जे देखिए इसके बाद, इंजंचन की जो remedy है, वो in personim है, आप personally impact हो रहे हैं किसी चीज़ से, उसके against injunction मांग सकते हैं, किसी दूसरे के behalf पे आप injunction की remedy claim नहीं कर सकते, आपका खुद का अधिकार अगर hamper हो रहा है, in that case only आप injunction मांग सकते हैं, किसी और के right के infringement के लिए, आप injunction की remedy मांग नहीं सकते, अगर आप ऐसा कर रहे हैं, तो injunction refuse कर देगा court, तो 41 में ये multiple conditions दी हुई है, जहाँ court injunction refuse कर सकता है, अगर समझ में आ गई है, तो मेरे ख्याल से फिर आपको याद भी रहेंगे, परीमे question बनते हैं अधर से, कहां court injunction grant करेगा, कहां नहीं करेगा, बहुत important है, इसके बाद last provision जो है, इस act का, that is 42, injunction to perform negative agreement, देखिए, इसको पहले brief में समझ लीजे, तो पढ़ने की शायद जरुरती ना पढ़े आपको, 42 कहता है, कि अगर मान लीजिए, कोई ऐसा agreement है, जिसमें एक positive covenant है, एक negative covenant है, और वो जो positive covenant है, वो specifically enforce नहीं हो सकता, तो जो negative covenant है, उसको आप enforce करा सकते हैं, अब ये covenant covenant अगर आपके उपर से निकल गया है, तो with example समझ लीजिए, मान लीजिए, मैं किसी एक coaching institute, या एक tech आज कल चल रहे हैं, tech platform के साथ, मैं एक agreement करता हूँ, कि मैं सिर्फ और सिर्फ इस platform पे ही, जो judiciary की तयारी कराऊँगा, सिर्फ इस platform पे ही पढ़ाऊँगा, तो ये देखिए, मैंने agreement में क्या किया, दो बातें agree की मैंने, मैंने जब agreement किया, किसी company के साथ, तो उस agreement में मैंने क्या किया, कि मैं इनके यहां पढ़ाऊँगा, teaching, एक, एक चीज मैंने यह agree की, that I will teach on your platform, दूसरी बात चो मैंने इसमें agree की है, वो ये, that I won't teach on any other platform, on any other platform, तो मैंने agreement क्या किया, एक company के साथ, कि मैं सिर्फ आपके यहां पढ़ाऊँगा, कहीं और नहीं पढ़ाऊँगा, that is the positive covenant, पढ़ाने का, affirmative act है, कुछ करने का, यह है कुछ ना करना, negative covenant बोलते हैं, कुछ ना करना, अब बान लीजिए, यह जो positive covenant है, जो act है agreement का, इसका specific performance grant, नहीं हो सकता, teaching का नहीं हो सकता, यह मैंने आपको पहले ही बता है, personal qualification पे-based है, अगर जिस company के साथ, मैंने agreement किया है पढ़ाने का, अगर मैं वहाँ पढ़ाने से मना कर देता हूँ, तो क्या company मुझे compel कर सकती है, पढ़ाने के लिए the answer is no, specific performance नहीं मिलेगा, damage मिल जाएगा, specific performance नहीं मिलेगा, अब क्योंकि, इस part का specific performance नहीं मिलेगा, इसका मतलब ये बिलकुल नहीं होगा, कि ये वाला part भी मेरे against and force नहीं हो सकता, कहने का मतलब ये है, ये negative covenant company मेरे against and force करवा सकती है, अगर मैंने agreement में, contract में ये लिखा था, कि मैं आपके यहाँ पढ़ाऊंगा, और दो साल से पहले किसी और के यहाँ नहीं पढ़ाऊंगा, तीन साल तक किसी और platform पे नहीं पढ़ाऊंगा, तो पढ़ाने के लिए तो आप compare नहीं कर सकते, क्योंकि इसका specific performance नहीं मिलता, लेकिन ना पढ़ाने वाला जो clause है, वो मेरे against and force कराया जा सकता है, मुझे रोका जा सकता है, अगले तीन साल किसी और platform पे पढ़ाने से, I hope that is clear, समझा रहा भी है, negative और positive पढ़ाने आपके, चलिया 42 पढ़ भी लेजी एक बार, notwithstanding anything contained in clause E of section 41, where a contract comprises an affirmative agreement to do a certain act, coupled with a negative agreement, express or implied, not to do a certain act, the circumstances that the court is unable to compel specific performance of the affirmative agreement, shall not preclude it from granting an injunction to perform the negative agreement, provided that the plaintiff has not failed to perform the contract so far as binding, तो अगर court positive part का specific performance नहीं दे पारा है, इसका मतलब ये बिलकुल नहीं होगा, कि ये वाला part मेरे against impose नहीं किया जाएगा, ये बिलकुल इंपोस किया जा सकता है, that's section 42 and that's how we have completed SRA, तो भईया ये specific relief पूरा complete हो गया, एक-एक provision आपको पढ़ाया है मैंने, एक-एक term के साथ and I hope and I wish कि ये आपके समझ आगया है, and it will help you in your examination, किसी भी स्टेट का exam दे आईए, प्री क्या means में भी आपको काफी मेरे ख्याल से इससे help मिल जाएगी, है ना, इन lectures से, क्योंकि हमने conceptually पढ़ाया, सिर्फ हमने उपर-उपर बात नहीं किये, एक-एक चीज को समझा है, तो खुद भी पढ़िये, बाकी लोगों को भी ये वीडियो भेजिये, और पढ़वाईए उन्हें, ठीक है, चलिये, thank you so much for joining, क्याएएएएएएएएएँ, तो ँसेन किये तो अभिझा व्रॉस, क्या अभी है, तों टो मैं ञेंश किया तो आएकाएएएएएएएएएएएएएएएएए Heaven